ये मैक्सिमम सेपरेशन है, इसे हम स्टैगर्ड कन्फर्मेशन कहते हैं। और ये जो एंगल बनता है, इस एंगल को हम कहते हैं डाईहेड्रल एंगल। जैसे हम सिंगल बॉन्ड में बात कर रहे थे, सिंगल बॉन्ड में वो रोटेशन हो रही थी जिसकी वजह से कन्फर्मेशंस बन रहे थे, लेकिन यहाँ पे कोई रोटेशन नहीं हो रही है। वन इक्विवेलेंट यूज़ नहीं करेंगे, अगर वन इक्विवेलेंट H2 use किया है तो फिर मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स बन जाएंगे, फिर alkene भी बनेगा, कुछ alkyne बच जाएगा और कुछ alkane बन जाएगा। जब हम acidic character of terminal alkyne की बात कर रहे हैं तो हम उसकी कंपैरिजन कर रहे हैं alkenes एंड alkanes के साथ। सिंपल सा रूल है कि जैसे इस जगह पे अगर सोचें तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन है एंड यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन वहाँ जाके जुड़ेगा जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है उस डबल बॉन्ड वाले कार्बन पे। Hello everyone, I am Shashi और आज हम one shot lecture alkanes, alkenes and alkynes chapter के लिए, Hydrocarbons के लिए बेसिकली कर रहे हैं। इसमें हम क्या क्या कंटेंट्स है ये देख लेते हैं। तो कंटेंट्स ये है, alkanes में हम जो बेसिक, सबसे पहले तो हम इस चैप्टर का थोड़ा alkanes टॉपिक का थोड़ा रिव्यू कर लेंगे और उसके बाद फिर उसके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो हम कुछ देख लेंगे। इसके साथ ही फिर alkenes में भी यही काम कर रहे हैं, नोमेनक्लेचर, प्रिपरेशंस, उनके केमिकल रिएक्शंस कैसे बनते हैं, फिर उनके रिएक्शंस क्या होते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज़, ये सब पे हम डिस्कशन कर लेंगे और साथ ही उनके previous year questions and similarly alkynes में भी यही हम थोड़ा पढ़ रहे हैं और फिर उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्या आए हुए हैं अभी दो तीन सालों में वो हम देख रहे हैं। सबसे पहले हम alkanes से शुरू कर रहे हैं। <clears throat> तो alkanes में बिल्कुल स्क्रैच से जा रहे हैं एकदम। अगेन तुम्हें करना क्या है, तुम्हें फिर से कॉपी लेकर बैठना है और जो भी यहाँ पे तुम्हें structures दिख रहे हैं, जहाँ पे तुम्हें नाम लिखना है, जहाँ पे भी कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने का आ रहा है, वो क्वेश्चन तुम्हें वीडियो पॉज करके सॉल्व करो या कंटिन्यूअसली तुम देख कर अगर सॉल्व कर रहे हो तो इट इज़ ओके। सीखने की ट्राई करना है, थोड़ा लिख लिखना है चीज़ों को, ऐसे ही बैठ के बस वीडियो नहीं देखना है हमें। तो नोमेनक्लेचर रूल्स, नोमेनक्लेचर सबसे पहले तो alkanes के अंदर नेमिंग में क्या रूल्स हैं, हमें लॉन्गेस्ट चेन सबसे पहले ढूंढना है। उसके बाद अगर हमें एक से ज़्यादा चेन ऐसे मिल जाते हैं जिसमें जो कि सेम कार्बन के हैं, तो फिर हमें सबसे ज़्यादा ब्रांचेस जिसमें है वो देखना पड़ेगा। तो सबसे पहला काम यही कर रहे हैं, identify the chain containing maximum number of carbon atoms and in case there are more than one such chains, look for the chain containing maximum branches. And then जो थर्ड पॉइंट है, जैसे अगर हम इस वाले एग्जाम्पल को चलो देख लेते हैं, तो यहाँ पे अभी जो लॉन्गेस्ट चेन है वो क्लियरली ये पता चल रहा है कि ये वाली जो चेन है ये लॉन्गेस्ट चेन है। इसी चेन का हमने बॉन्ड लाइन फार्मूला ड्रॉ करके रखा हुआ है ताकि आपको ये प्रॉब्लम नहीं रहे कि इन बॉन्ड लाइंस को कैसे एक्सप्रेस करते हैं, कैसे समझते हैं। तो ये एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है और ये जो पॉइंट्स है ये सब कार्बन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। होपफुली इन चीज़ों से आप कंफर्टेबल होंगे। एंड ये अगेन इधर एक कार्बन है तो ये कार्बन हमने उस पोजीशन पे ज्वाइन कर दिया, तो ये लॉन्गेस्ट चेन है या ये लॉन्गेस्ट चेन है। इसमें चेन आइडेंटिफाई करने के बाद हम नंबरिंग करते हैं इस चेन में, सारे कार्बन का एक पोजीशन असाइन करते हैं। तो वो नंबरिंग हम हमेशा one end to other end करेंगे। जैसे यहाँ पे जो नंबरिंग है, ये नंबरिंग जब हम करेंगे तो ये नंबरिंग किधर से करना है, इस एंड से या फिर इस एंड से, तो तुम्हें यह देखना पड़ेगा कि किधर से ब्रांचेस पास आ रहे हैं, है ना। जिस एंड से ब्रांचेस पास आएँगे उस एंड से हम नंबरिंग करेंगे। Number the chain from one end to other to get the lowest set of locant number. What is locant number? जो सब्सटीट्यूएंट की लोकेशन है, जो उनकी पोजीशन है, उसे हम लोकेंट नंबर कहते हैं। तो लोएस्ट लोकेंट नंबर रहना चाहिए। जैसे यहाँ पे इस तरफ से अगर हम नंबरिंग करते हैं तो हमें लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट्स मिलते हैं, या इसमें इस तरफ से अगर हम नंबरिंग करते हैं, सेम ही है ये दोनों, तो ये लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट्स मिलते हैं। दे आर थ्री मिथाइल। जब हम आईयूपीएसी नेम लिखते हैं तो सबसे पहले हम ब्रांच का नाम लिखते हैं, तो मिथाइल ब्रांच है यहाँ पे, एंड फिर हम वर्ड रूट लिखते हैं जो कि नंबर ऑफ कार्बन एटम्स के बारे में बताता है पेरेंट चेन में, तो हेक्स लिख दिया एंड एन ऐड कर देंगे, तो ये थ्री मिथाइल हेक्सेन है। ये कुछ आईयूपीएसी नेम्स हमें यहाँ पे लिखने हैं। जैसे इस फर्स्ट एग्जांपल को अगर देखें तो हमें लॉन्गेस्ट चेन ढूंढना है। ये है यहाँ पे लॉन्गेस्ट चेन, क्लियरली पता चल रहा है कि इस चेन में एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है। इसके बाद हमें नंबरिंग करनी है, या तो इस एंड से करेंगे या तो इस एंड से करेंगे, तो देखना पड़ेगा किस एंड से लोकेंट्स या सब्सटीट्यूएंट्स पास आ रहे हैं। तो इधर से थर्ड पोजीशन पे है सब्सटीट्यूएंट, इधर से भी थर्ड पोजीशन पे है, दोनों तरफ से ही सेम ग्रुप्स लगे हुए हैं, तो किस, किसी भी तरफ से नंबरिंग कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मानो कि अभी मैं इधर से नंबरिंग करता हूँ, ये वन टू थ्री फोर, ये वाला जो कार्बन है ये फाइव हो जाएगा एंड ये सिक्स्थ कार्बन है। थर्ड एंड फोर्थ कार्बन पे मिथाइल लगा हुआ है, तो हम इसका नाम लिखेंगे थ्री कॉमा फोर डाई मिथाइल। छः कार्बन है तो इसका नाम हो जाएगा डाई मिथाइल हेक्सेन। कोई गैप नहीं है कहीं पे, एक ही वर्ड है समझ लो ये पूरे का पूरा। सेकेंड क्वेश्चन पे अगर हम आते हैं, इसके स्ट्रक्चर का नाम अगर हम लिखें तो यहाँ पे ये लॉन्गेस्ट चेन एक दो तीन चार पाँच कार्बन की आ रही है, but at the same time अगर तुम देखोगे तो इधर भी एक दो तीन चार पाँच कार्बन की चेन है। तो यहाँ पे फिर तुम्हें वो सेकंड रूल से देखना पड़ेगा, जब एक से ज़्यादा चेन रहते हैं जिसमें कि same number of carbon atoms होते हैं, तो फिर हम जिसमें ज़्यादा ब्रांचेज होती हैं उसे सेलेक्ट करते हैं। जैसे अगर हम इस चेन को सेलेक्ट करें तो यहाँ पे एक ही ब्रांच, ये आइसोप्रोपाइल की ब्रांच दिख रही है, लेकिन अगर हम इस चेन को सेलेक्ट करते हैं तो हमें दो दो ब्रांचेज यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड इस एंड से नंबरिंग क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे ग्रुप जो ब्रांच है वो पहले आ रही है। एंड जब नाम लिखेंगे तो फिर अल्फाबेटिकली लिखते हैं, this is three ethyl two methyl pentane. दूसरा चेन अगर आप आइसोप्रोपाइल वाला इसको सेलेक्ट करते तो फिर वो नाम गलत हो जाता। सिमिलरली यहाँ पे अगर देखें तो <clears throat> ये जो लॉन्ग, ये जो कार्बन की चेन है ये लॉन्गेस्ट कार्बन की चेन है यहाँ पे, है ना। इस, इस वाले जंक्शन को देखो तो इधर दो कार्बन है बट इधर तीन कार्बन है। अब हम इधर से अगेन नंबरिंग कर रहे हैं क्योंकि इधर से जो पोजीशन है ब्रांच की वो पहले आ रही है, तो फोर फाइव सिक्स एंड ये सेवन, तो ये फोर इथाइल है एंड थ्री मिथाइल है, तो इसका नाम हो जाएगा फोर इथाइल थ्री मिथाइल हेप्टेन, सात कार्बन है तो हेप्टेन हो जाएगा ये। अगेन इसमें अगर हम देखें, फिर इस जंक्शन को देखो तो इधर तीन कार्बन है, इधर भी तीन कार्बन है, बट इधर एक ब्रांच भी है, एंड ये ब्रांच इधर से थर्ड पोजीशन पे आ रहा है, एंड इधर से जो ब्रांच है वो फोर्थ पोजीशन पे आ रहा है। इस एंड से हम नंबरिंग शुरू कर रहे हैं, फाइव सिक्स सेवन एंड एट। ये लॉन्गेस्ट चेन जिसमें कि ब्रांचेस भी सबसे ज़्यादा हैं, तो ये थ्री एंड फाइव पे मिथाइल प्रेजेंट है, फोर पे प्रोपाइल है, तो हम पहले थ्री कॉमा फाइव डाई मिथाइल लिख लेंगे। डाई मिथाइल में डाई को अल्फाबेटिकली काउंट नहीं किया जा रहा है, एम को देख रहे हैं हम। डाई मिथाइल फोर प्रोपाइल, आठ कार्बन है तो ऑक्टेन। तो ऐसे हमें लॉन्गेस्ट चेन आइडेंटिफाई करनी है। लॉन्गेस्ट चेन के बाद फिर हम मैक्सिमम ब्रांचेस देख रहे हैं। नंबरिंग हमेशा one end to other end कर रहे हैं। तो ये कुछ आईयूपीएसी नेम्स हैं इनके। इसके बाद हम आते हैं आइसोमर्स पे। Write all the isomers of C four H ten. C four H ten के हमें आइसोमर्स बनाना है। C four H ten alkane का फॉर्मूला है। अगर आप नोटिस करेंगे तो ये C N H two N plus two को फॉलो कर रहा है। सी फोर फोर का ट्वाइस किया एट प्लस टू, तो alkane का फॉर्मूला है ये सी फोर एच टेन। तो चार कार्बन बनाने हैं हमें, चार कार्बन की एक चेन बना लो। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद ऐसा कर सकते हैं कि तीन कार्बन की चेन बनाते हैं एंड एक कार्बन को हमने इधर रख दिया, तो ये दो आइसोमर्स सी फोर एच टेन के बन जाएंगे। सी फाइव एच ट्वेल्व जो है, इसमें सी फाइव एच ट्वेल्व में भी अगर आप ध्यान दें तो C N H two N plus two को फॉलो कर रहे हैं, alkane है अगेन। तो पांच कार्बन की चेन बनाएंगे पहले हम। अच्छा, इनके नाम भी तुम्हें, इनका नाम याद ही रख लेना है हमें। दिस इज, अगर कॉमन नेमिंग में देखें तो इसे हम नॉर्मल ब्यूटेन कहते हैं, और ये जो दूसरा वाला स्ट्रक्चर है इसे हम आइसोब्यूटेन कहते हैं। सी फाइव एच ट्वेल्व में एक तो पांच कार्बन की चेन बना लेते हैं बी वाले एग्जाम्पल में, फिर चार कार्बन की चेन बनाते हैं और एक कार्बन, अब ये दोनों पोजीशन सिमेट्रिकल है तो एक कार्बन को इधर भी लगाओ या इधर लगाओ, उससे फर्क नहीं पड़ता। एंड देन तीन कार्बन पे आते हैं तो इसके पास दो मिथाइल इधर लगा देते हैं। तो अगेन सी फाइव एच ट्वेल्व के लिए हमारे पास थ्री आइसोमर्स हैं, तो ये इसका नाम है नॉर्मल पेंटेन। वैसे सिंपली अगर आईयूपीएसी में लिखेंगे तो पेंटेन भी लिख सकते हैं। This is isopentane, this is neopentane. And वैसे ही सी सिक्स एच ट्वेल्व जो है वो भी एक alkane का फॉर्मूला है। तो अगेन छः कार्बन से तुम्हें शुरू करना है। सबसे पहले छः कार्बन की चेन बना लो, फिर पांच कार्बन की चेन बनाओ, एक कार्बन बचा है तो दो पोजीशन है, ये दोनों पोजीशन सिमेट्रिकल हैं, तो यहाँ पे लगा सकते हो या फिर इस बीच वाले पोजीशन पे लगा सकते हो। तो पांच कार्बन की चेन खत्म हो गई, फिर चार कार्बन पे आते हैं। तो चार कार्बन में अपने पास दो कार्बन बचे हुए हैं, दो कार्बन को एक साथ लगा सकते हो यहाँ पे मिथाइल, या फिर अलग अलग पोजीशंस पे लगा सकते हो। और तो कोई पॉसिबिलिटी, तीन कार्बन में कोई पॉसिबिलिटी नहीं रहेगी। तो नंबर ऑफ आइसोमर्स अगर देखें तो नंबर ऑफ आइसोमर्स, इसके आइसोमर्स हैं, टू आइसोमर्स हैं इसके, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर्स की बात कर रहे हैं हम।
स्ट्रक्चरल आइसोमर्स की बात कर रहे हैं। <clears throat> यहाँ पे थ्री स्ट्रक्चरल आइसोमर्स हैं एंड सी सिक्स एच फोर्टीन में फाइव स्ट्रक्चरल आइसोमर्स हैं। कोई भी स्ट्रक्चर वैसे इसमें स्टीरियो आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा, तो अगर आप टोटल आइसोमर्स भी कहते हो तो भी चलेगा। अगर टोटल आइसोमर्स बोला जाता है ए बी एंड सी में, तो ए में टोटल टू हैं, क्योंकि कोई स्टीरियो आइसोमेरिज्म शो नहीं कर रहा है यहाँ पे, कोई कायरल सेंटर नहीं है, कोई ऐसा कार्बन नहीं है यहाँ पे जिसके पास चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हों। नेक्स्ट हम आते हैं प्रिपरेशन ऑफ alkanes पे। तो alkanes में सबसे पहला जो प्रिपरेशन है, this is from unsaturated hydrocarbon. Unsaturated hydrocarbon मतलब हम alkenes एंड alkynes की बात कर रहे हैं, फ्रॉम alkenes एंड alkynes. जैसे सिंपल सा एग्जांपल लिया हुआ है हमने, इथाइन है, तो इस इथाइन के साथ हमने H2 ऐड किया, तो इथाइन सॉरी इथेन है, इथेन में इथीन में अगर हम H2 ऐड करेंगे तो ये इथेन बन जाएगा। alkene है, this is ethene, H2 add किया हमने तो ये इथेन बन जाएगा। अब ये जो रिएक्शन है, इस रिएक्शन में सिंपल H2 के साथ ये रिएक्शन वैसे गैसियस फेज में होती नहीं है, लेकिन हमें अगर हम कैटलिस्ट ऐड करें तब जाके ये रिएक्शन बेटर रेट पे हो पाती है, वरना रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा स्लो रहती है। तो कैटलिस्ट क्या क्या यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं, प्लैटिनम ऐड कर सकते हैं, पैलेडियम या फिर निकल, ये तीन कैटलिस्ट मोस्टली यूज किया जाता है। तो ये प्लैटिनम, पैलेडियम और निकल क्या करते हैं, ये H2 गैस को एड्जॉर्ब कर लेते हैं अपने सरफेस पे। तो हाइड्रोजन गैस जैसे आप देख सकते हो इस डायग्राम में, ये मेटल की सरफेस है और इस मेटल की सरफेस पे हाइड्रोजन गैस जो है वो एड्जॉर्ब हो चुका है, एंड साथ ही alkene भी इसकी सरफेस पे एड्जॉर्ब हो जाता है, इसके साथ बॉन्ड बना लेता है, ऐसा समझ सकते हो। फिर क्या हो रहा है इसमें, अब ये जो हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन इस alkene के साथ जुड़ गया, तो देख सकते हो ये एक तरफ से फ्री हो चुका है, एंड फिर इस तरफ से भी एक हाइड्रोजन इसके साथ जुड़ गया है, तो दोनों हाइड्रोजन इधर जुड़ गए, तो इस जगह पे एक हाइड्रोजन जुड़ गया और इस जगह पे हाइड्रोजन जुड़ गया, तो वो जो डबल बॉन्ड था वो डबल बॉन्ड कन्वर्ट होकर सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इससे रिलेटेड। जैसे फर्स्ट पॉइंट को अगर हम देखें, addition of hydrogen in presence of catalyst is called catalytic hydrogenation और कैटालिटिक रिडक्शन। तो ये जो रिएक्शन थी, ये रिएक्शन जैसे रिएक्शंस जो हैं वो H2 के साथ हमें कैटलिस्ट ऐड करना पड़ रहा है, तो इसीलिए हम इन रिएक्शंस को कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन कहते हैं या कैटालिटिक रिडक्शन कह रहे हैं। The addition of hydrogen to an alkene और alkyne इज एक्सोथर्मिक। जो रिएक्शंस रहते हैं वो रिएक्शंस एक्सोथर्मिक होते हैं, मतलब हीट जो है वो रिलीज होगी यहाँ पे। Platinum and palladium catalyze the reaction at room temperature, but relatively higher temperature and pressure are required with nickel catalyst. तो ये हम ध्यान रख सकते हैं कि प्लैटिनम एंड पैलेडियम के साथ जो रिएक्शन है वो रूम टेम्परेचर पे हो जाती है, लेकिन निकल के साथ थोड़ी टेम्परेचर ज़्यादा रिक्वायर्ड रहती है। ये कुछ रिएक्शंस हैं, इनके प्रोडक्ट्स बनाने की ट्राई करते हैं।
क्या करना है हमें, डबल बॉन्ड की जगह पे हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन जुड़ जाएगा, तो ये जो डबल बॉन्ड है ये डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके लिए अगर आप डेल्टा एच देखो, डेल्टा एच नॉट देखो तो दिस विल बी नेगेटिव, क्योंकि ये कैसा रिएक्शन, ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। क्यों एक्सोथर्मिक है ये भी सोच सकते हो। पाई बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड में कन्वर्ट हो रहा है तो हीट रिलीज होगी, वीक बॉन्ड से स्ट्रॉन्ग बॉन्ड की तरफ जा रहा है, पाई से सिग्मा बन रहे हैं सारे। सिमिलरली यहाँ पे भी जो ये पाई बॉन्ड है, यहाँ पे हाइड्रोजन जुड़ जाएगा तो ये सिग्मा बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। अगेन डेल्टा एच नॉट जो है वो नेगेटिव होगा इस रिएक्शन के लिए। रिएक्शन सारे के सारे जो हाइड्रोजनेशन प्रोसेस है वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, तो डेल्टा एच नॉट नेगेटिव है। यहाँ पे कुछ और रिएक्शंस हैं, इनके भी प्रोडक्ट्स फॉर्मेशन देखते हैं। तो ये एल्कीन साइक्लो एल्कीन है, जब ये रिएक्शन होगा तो अगेन ये साइक्लो एल्केन में कन्वर्ट हो जाएगा। ये ध्यान रखना है कि रिंग है तो रिंग ही रहेगा, ऐसा नहीं है कि ये चेन में कन्वर्ट नहीं हो जाएगा। इसके बाद हम इस वाले, अगर आप चाहो तो वीडियो को स्टॉप करके पहले डायग्राम, मतलब जो, अ, स्ट्रक्चर्स हैं वो स्ट्रक्चर्स बना लो, फिर चेक कर लेना एक बार। <clears throat> अब जैसे हमने कहा कि एल्कीन एंड alkyne दोनों के साथ ही रिएक्शन हो जाएगी, तो यहाँ पे alkyne है तो alkyne में कंप्लीट रिएक्शन करने के लिए टू इक्विवेलेंट्स चाहिए होंगे हमें। तो टू इक्विवेलेंट जब यूज़ कर लेंगे तो ये हाइड्रोजन और हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ जाएगा, तो दो बार यहाँ पे जो हाइड्रोजन जुड़ रहा है सी एच थ्री बन जाएगा, ये यहाँ पे दो हाइड्रोजन जुड़ रहे हैं सी एच टू बन जाएगा, और ये सी एच थ्री बन गया, प्रोपेन बन गया। ये जितने डबल बॉन्ड्स हैं उन सारे डबल बॉन्ड्स को हम रिड्यूस कर देंगे, सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट कर देंगे, तो इससे भी पेंटेन बन जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो कि ट्रांस है या फिर सिस ब्यूट इन है, दोनों से सेम ही प्रोडक्ट्स बनेंगे, दोनों का जो फाइनल प्रोडक्ट है वो नॉर्मल ब्यूटेन है। तो सिंपल रिएक्शन है हाइड्रोजनेशन में, एल्कीन, एक से ज़्यादा एल्कीन है, ट्रिपल बॉन्ड है, सबके साथ हम रिडक्शन करके फाइनल प्रोडक्ट बना सकते हैं। नेक्स्ट हम रिएक्शन पे आते हैं, preparation of alkane from alkyl halides. Alkyl halide है अगर अपने पास, alkyl halides except fluorides, fluorides के बॉन्ड्स जो हैं वो थोड़े स्ट्रॉन्ग रहते हैं, तो फ्लोराइड्स को रिप्लेस करना थोड़ा डिफिकल्ट रहता है। On reduction with zinc and dilute hydrochloric acid give alkanes. तो जब हम जिंक एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन करवाते हैं, जिंक जब डाइल्यूट एच सी एल के साथ रिएक्शन करेगा, Zn सॉलिड है, और ये जब H प्लस एक्वस के साथ रिएक्शन करता है तो ये Zn टू प्लस एक्वस में कन्वर्ट हो जाता है, एंड ये जो H प्लस है ये H टू गैस में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये जो H टू गैस है, वैसे अगर हम थोड़ा और डिटेल रिएक्शन में लिखें तो ये थोड़ा फ्री रेडिकल्स रहते हैं, फ्री एटम्स पहले बनते हैं, तो वो जो फ्री एटम्स फॉर्म होते हैं हाइड्रोजन के, उनके अंदर रिड्यूसिंग नेचर काफ़ी ज़्यादा है। तो ये Z N H C L काफ़ी जगह पे हम देखेंगे कि ऑर्गेनिक chemistry में रिड्यूस करने के काम में आता है। यहाँ पे भी सी एल की जगह पे हाइड्रोजन लग जाएगा, तो ये जो H टू हमने लिखा है, this H two is produced from Z N and H plus.
तो इस Cl की जगह पे एक हाइड्रोजन लग गया, सी एच फोर बन गया एंड एच सी एल बन गया। यहाँ पे भी देख सकते हो C two H five chloroethane है, तो क्लोरोइथेन के साथ रिएक्शन कराया तो इथेन में कन्वर्ट हो गया, सी एल की जगह पे हाइड्रोजन लग गया। तो Z N H C L के साथ अगर हम रिएक्शन करवा रहे हैं, कुछ और एग्जाम्पल्स लिए हुए हैं, जैसे वन क्लोरोप्रोपेन है, जेड एन एच प्लस के साथ रिएक्शन कराया तो प्रोपेन बन गया। अगर ये टू क्लोरोप्रोपेन रहता तो भी रिएक्शन करवाते तो फिर ये प्रोपेन बन जाता। बस क्लोरीन को हटाया हमने, simply Z N H C L कुछ भी ऐसा रिएक्शन दिया हुआ है अगर हमें, साइक्लिक है तो भी चलेगा, बी आर है मानो यहाँ पे, जेड एन एच सी एल के साथ रिएक्शन करवाते हैं अगर हम, एच टू इनके साथ रिएक्शन करने से एच टू बन ही जाएगा, तो तुम्हें लिखने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, एंड ये कन्वर्ट हो जाएगा साइक्लोपेंटेन में। तो सिंपल से रिएक्शन है। इसी में एल्काइल हैलाइड के साथ ये दूसरी रिएक्शन है जिसे हम वुड्स रिएक्शन कहते हैं। तो वुड्स रिएक्शन में क्या है कि जो alkane की चेन है उस alkane की चेन को डबल करने का समझो कि हम काम कर रहे हैं। Alkyl halides on treatment with sodium metal and dry ethereal solution gives higher alkanes. अब ईथरल सॉल्यूशन हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ईथर, ईथर का जो सॉल्यूशन है उसमें सोडियम रिएक्शन नहीं करेगा, वाटर नहीं यूज कर सकते, ड्राई लिखा हुआ है, फ्री फ्रॉम मॉइस्चर है, क्योंकि अगर वाटर प्रेजेंट है तो सोडियम जो है बहुत ही विगरसली रिएक्शन करता है वाटर के साथ, तो हमारा जो सोडियम है वो वाटर के साथ ही रिएक्शन कर लेगा। तो हम यहाँ पे जब यूज़ करेंगे तो मॉइस्चर फ्री कंडीशन रहना चाहिए। Alkyl halides on treatment with sodium metal in dry ether, ethereal solution give, gives higher alkanes. This reaction is known as Wurtz reaction and is used for the preparation of higher alkanes containing even number of carbon atoms. तो <clears throat> जैसे कि रिएक्शन में देख सकते हो सी एस थ्री बी आर है, तो हमने क्या बताया कि कार्बन की चेन अगर हमें डबल करनी है, ये एक सी एस थ्री है, अगर हमें डबल करना है, दो कार्बन लगाना है, तो हम वुड्स रिएक्शन यूज कर सकते हैं। सोडियम के साथ जब रिएक्शन कराएँगे तो ये जो एन ए बी आर है, ये एन ए बी आर यहाँ से बाहर निकल जाएगा, two N A B R, and C S three C S three add हो चुका है, और ये इथाइल, ये था पहले ब्रोमोमीथेन, मीथेन की चेन थी, अब ये इथेन बन गया है ना, कार्बन की चेन डबल हो गई। दो कार्बन यूज किया हमने तो वो कन्वर्ट हो जाएगा चार कार्बन की चेन में, तीन कार्बन यूज करोगे तो वो कन्वर्ट हो जाएगा छह कार्बन की चेन में। फिर ये क्वेश्चन है, can pentane be made in high yield using Wurtz reaction. Pentane अगर हमें बनाना है, पाँच कार्बन बनाना है, तो अपने दिमाग में ऐसा आता है कि हम ऐसा करते हैं कि एक <clears throat> दो कार्बन की चेन ले लेते हैं और एक तीन कार्बन की चेन ले लेते हैं, तो इससे पेंटेन बन जाएगा। या फिर एक एक कार्बन की चेन ले लेते हैं और चार कार्बन की चेन ले लेते हैं, तो उससे भी पेंटेन बन जाएगा। बट प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि जब हम सोडियम के साथ ईथर सॉल्यूशन में इसकी रिएक्शन करवाते हैं तो ये इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो खुद के साथ भी रिएक्शन कर सकते हैं एंड इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो इसके साथ भी रिएक्शन कर सकते हैं। तो अगर ये दोनों क्रॉस रिएक्शन कर लेते हैं तब तो पेंटेन बन जाएगा, लेकिन इसके रिएक्शन, इसके मॉलिक्यूल्स इथाइल क्लोराइड्स के साथ ही अगर रिएक्शन हो जाएगी तो फिर ये ब्यूटेन बन जाएगा एंड ये तीन कार्बन एंड तीन कार्बन मिलकर हेक्सेन भी बन जाएगा। तो इससे पेंटेन तो मिलेगा ही, लेकिन उतना ही इक्वल चांसेस है कि वहाँ पे ब्यूटेन भी बन जाएगा एंड साथ ही हेक्सेन भी बन जाएगा। तो ये डिजायर्ड तो था नहीं, है ना, these are undesired products. हमें तो पेंटेन चाहिए था, लेकिन साथ ही ब्यूटेन एंड हेक्सेन भी बन रहा है और इसकी वजह से इस रिएक्शन की जो यील्ड है वो पुअर हो जाएगी। तो पेंटेन बन तो रहा है, लेकिन हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि हाई यील्ड में बनेगा या नहीं बनेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा कि नहीं बनेगा, नॉट इन हाई यील्ड। ऐसा नहीं पूछ रहे कि पेंटेन बनेगा या नहीं, पेंटेन तो बन रहा है, ये ध्यान रखना है कि इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि ऑड नंबर बन तो रहा है बट प्रॉब्लम क्या है, यील्ड बहुत कम है। थर्ड जो प्रिपरेशन है this is from carboxylic acids. Carboxylic acid से अगेन हम दो रिएक्शंस देखेंगे। पहला रिएक्शन है जिसे डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन कहते हैं। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब आपको समझ में आना चाहिए, जब डी वर्ड लिखा हुआ है, this D means elimination. Elimination of CO2 is called decarboxylation. Sodium salts of carboxylic acids on heating with soda lime. Soda lime क्या है? Mixture of sodium hydroxide, NaOH and calcium oxide give alkanes containing one carbon atom less than the carboxylic acid or salt. This process of elimination of carbon dioxide from a carboxylic acid is known as decarboxylation. Overall जो हमारा सबस्ट्रेट है उस सबस्ट्रेट को CO2 का लॉस हो जा रहा है। अगेन रिएक्शन को समझने के लिए, जैसे ये जो CO2 जो जुड़ा हुआ है, ये ग्रुप यहाँ से समझो इतना ग्रुप यहाँ से निकल जाता है, ये है Na2CO3। अगर इसके अंदर के कंपोनेंट्स देखो तो दो Na है और CO3 है। Na2CO3 यहाँ से बाहर निकल जाएगा एंड CH3 और हाइड्रोजन एक कंबाइंड है, CH4 बन जाएगा इसमें। सिमिलरली यहाँ से ये CO2 का पोर्शन बेसिकली बाहर निकल जाएगा, Na2CO3 बन जाएगा। चार कार्बन से शुरू कर रहे थे, ब्यूटेनोएट था ये, ब्यूटेनोएट आयन है, चार कार्बन से शुरू कर रहे हैं, बचेगा कितना, एक तो CO2 के फॉर्म में निकल गया Na2CO3 बन के, बचेगा तीन कार्बन। सिमिलरली यहाँ पे कोई भी ऐसे रिएक्शंस लिख सकते हो, जैसे मानो कि बेंजीन के साथ भी अगर हम रिएक्शन देखें, बेंजोएट आयन है और इसके साथ भी हमने NaOH और CaO हीटिंग कर दिया है, तो यहाँ से अगेन ये CO2 ग्रुप डिपार्ट कर जाएगा एंड ये बेंजीन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये सिंपल सी रिएक्शन है, जैसे कि एक कार्बन कम का alkane बना सकते हैं। देन सेकंड जो मेथड है वो है कोल्बेज इलेक्ट्रोलाइटिक मेथड। यहाँ पे an aqueous solution of sodium और potassium salt of carboxylic acid, again हम, अ, कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट ले रहे हैं, gives alkanes containing even number of carbon atoms at anode. तो जब रिएक्शन इलेक्ट्रोलाइसिस की होती है तो <clears throat> मैकेनिज्म जैसे R C O two minus है, इसका मैं सिंपल सा मैकेनिज्म एक एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि एनोड पे दिस रिएक्शन इलेक्ट्रोलाइसिस हो रही है तो एक एनोड एंड एक कैथोड होगा। तो एनोड पे क्या होता है, ये जो R C O two minus है ये जाता है एंड अपने इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है। दो कम, दो मॉलिक्यूल लेकर बढ़ रहे हैं, आगे देख लेंगे कि क्या ज़रूरत है। तो जब इसके पास अभी पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, जब ये एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है तो ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो जाता है। और ये जो फ्री रेडिकल है ये अनस्टेबल है, इस, इस यहाँ से सी ओ टू डिपार्ट कर जाता है, एक इलेक्ट्रॉन इसका एंड एक इलेक्ट्रॉन इसका, तो ये सी ओ टू बन के इससे बाहर निकल जाएगा एंड दो एल्काइल फ्री रेडिकल्स बन गए, साथ में दो सी ओ टू बन गए। एंड ये जो एल्काइल रेडिकल्स बचे, ये एल्काइल रेडिकल्स आपस में कंबाइन हो जाते हैं, आर एंड आर ये आपस में जुड़ जाएंगे। तो ये दो चीज़ें हमें क्या करना है, देखो बहुत ही सिंपल सा काम है। <clears throat> यहाँ पे भी ये टू आ जाएगा, तो यहाँ से ये सी ओ टू डिपार्ट किया हमने एंड जो आर ग्रुप बचा है उसको ट्वाइस कर दो तो ये alkane हमारा बन जाएगा एंड सी ओ टू भी बनता है यहाँ पे, बट ये दोनों एनोड पे बनते हैं। H two and O H minus जो है, एच टू ओ का रिडक्शन हो जाता है तो ये कैथोड पे बनते हैं। तो करना क्या है तुम्हें, देखो अगेन एक एग्जांपल से समझते हैं। सी ओ टू यहाँ से हटाया हमने एंड बाकी जो ग्रुप बचा है C S three and C S three, तो उसको डबल कर दिया तो वो गिवन alkane बन जाएगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं इसमें। फॉर एग्जाम्पल ऐसा कुछ अगर है, लेट से ये सोडियम ब्यूटेनोएट है या पोटेशियम ब्यूटेनोएट है, इसकी हमने इलेक्ट्रोलाइसिस कर दी, इसकी इलेक्ट्रोलाइसिस कर रहे हैं तो यहाँ से हम सी ओ टू बाहर निकाल देंगे, ये सी ओ टू बाहर निकलेगा, दो कंपाउंड मानो तो ये तीन कार्बन एंड तीन कार्बन कंबाइन हो जाएंगे एंड इससे जो फाइनल प्रोडक्ट है वो छः कार्बन की चेन बन जाएगी। कई बार लोग इसमें <clears throat> इस तरह के भी रिएक्शंस शो करते हैं, जैसे मानो कि ये है सक्सीनेट आयन है, तो अगेन सक्सीनेट आयन से C O two and C O two depart करेगा तो ये फ्री रेडिकल्स में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये C H two, C H two के फ्री रेडिकल्स बन जाएंगे। कैसे बन रहे हैं, यहाँ से सी ओ टू बाहर निकल रहा है एंड इधर से सी ओ टू बाहर निकल रहा है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ जाएगा एंड फाइनली ये कंबाइन होकर C H two double bond C H two ethene भी इससे बना सकते हैं। तो कुछ alkanes जनरली हम इसको alkane बनाने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन एक बार जेई ने ऐसा भी क्वेश्चन दिया हुआ था JEE Mains में, सक्सीनेट आयन की अगर हम इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में स्पेशली पूछा हुआ था, तो वो इथीन भी बन जाएगा इससे। इसके आगे हम आते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ alkanes पे। जब हम फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो दो चीज़ें हमसे पूछी जाती हैं मोस्टली, एक तो बॉइलिंग पॉइंट रहता है एंड दूसरा सोल्यूबिलिटी रहता है, एंड ये दोनों चीज़ें ही डिपेंड करती हैं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस पे। अब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस मोस्टली फोर टाइप्स के हैं। सबसे डिस्पर्जन फोर्सेस होते हैं, डाइपोल डाइपोल फोर्सेस होते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल फोर्सेस हैं। तो इन्हीं फोर्सेस से हम बॉइलिंग पॉइंट पे भी कम-, कमेंट करते हैं एंड सोल्यूबिलिटी पे भी कमेंट करते हैं। तो जब बॉइलिंग पॉइंट पे कमेंट करना है तो जैसे alkanes में क्या है कि जब लोअर से हायर alkane की तरफ हम मूव करते हैं तो साइज बढ़ती है, और जब साइज बढ़ती है, जैसे मीथेन है, इथेन है, प्रोपेन है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स बढ़ रहे हैं, साइज बढ़ रही है, और जब साइज बढ़ती है तो डिस्पर्जन फोर्सेस बढ़ जाते हैं, एंड जब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस बढ़ते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ता है। सीधा सीधी सी बात है कि अगर साइज इंक्रीज होगा, साइज इंक्रीज होता है अगर, तो इससे डिस्पर्जन फोर्सेस इंक्रीज होते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे dipole, dipole and such things के बारे में सोचना नहीं है। नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं ये मोस्टली। डिस्पर्जन फोर्सेस है, और जब डिस्पर्जन फोर्सेस इंक्रीज होगा तो इससे बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो जाएगा। ये सिंपल सा रूल है यहाँ पे। इन्हीं पॉइंट्स को हम एक बार रीड कर लेते हैं। Alkanes are almost non polar molecules, क्योंकि C C and C H bonds जो हैं they are non polar in nature. They possess weak van der Waals forces, जो कि डिस्पर्जन फोर्सेस हैं, एंड इन वीक फोर्सेस की वजह से जो लोअर मेंबर हैं C one to C four are gases, मतलब methane, ethane, propane and butane, they are gases at room temperature. C five to C seventeen are liquids and those containing eighteen carbon atoms और more are solid at two ninety eight kelvin. They are colourless and odourless. Alkanes colourless होते हैं, कोई स्मेल नहीं होता उनमें। Boiling point of different alkanes increases with increase in molecular mass, जैसा मैंने बताया मॉलिक्यूलर मास बढ़ रहा है, साइज बढ़ रही है, dispersion forces and boiling point बढ़ रहे हैं। And then last point is about solubility. Solubility का सीधा सीधा रूल है like dissolves like. Like dissolves like का मतलब है कि जिसके अंदर जैसे ऐसे ही समझो डेली लाइफ में अपना नेचर जैसा रहता है, अपन वैसे ही दूसरे जो भी सेम नेचर का रहता है वैसा आदमी ढूंढते हैं दोस्ती करने के लिए। वही काम यहाँ पे भी है। जैसा नेचर alkane का है, alkane नॉन पोलर है तो ये नॉन पोलर कंपाउंड में डिसॉल्व हो जाएगा, लेकिन water is a polar compound and alkanes will be insoluble in water. Chemical properties, अब chemical प्रॉपर्टीज और केमिकल रिएक्शंस, तो जो alkanes हैं, alkanes के पास मतलब सैचुरेटेड है एक तो, कोई इस, इसमें नॉन पोलर है सारे के सारे बॉन्ड्स, मतलब लीस्ट रिएक्टिव ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में से है alkanes. Alkanes are generally inert towards acids, bases, oxidising and reducing agents. मतलब alkane के साथ नहीं एसिड की रिएक्शन होगी ना बेस की रिएक्शन होगी। सीधा सीधा ऐसा समझ सकते हो कि अगर alkane है, कोई भी alkane है, मानो लेट से ब्यूटेन है, अगर तुम एसिड के साथ रिएक्शन करवाना चाहते हो एच सी एल के साथ, नो रिएक्शन। अगर तुम एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवाना चाहते हो बेस के साथ, नो रिएक्शन। अगर तुम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ रिएक्शन करवाना चाहते हो के एम एन ओ फोर के साथ लेट से, तो नो रिएक्शन हो जाएगी। हम नॉर्मल कंडीशंस की बात करना है ना, कंडीशंस नॉर्मल हैं। अगर हम रिड्यूसिंग एजेंट की बात कर रहे हैं लेट से L I L H four और N A B H four, then again no reaction. तो alkanes जो है, alkanes बहुत ही इनर्ट कंपाउंड है, एसिड के साथ, बेस के साथ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स के साथ, रिड्यूसिंग एजेंट्स के साथ रिएक्शन ही नहीं करते, बहुत ही कम रिएक्शंस हैं।
एक जो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है यहाँ पे वो है सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, या फिर हम कहते हैं free radical halogenation reaction. Halogenation इसे फ्री रेडिकल इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि जो मैकेनिज्म है यहाँ पे वो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होती है। देख सकते हो रिएक्शन में <clears throat> सी एच फोर रिएक्शन करता है हेलोजेंस के साथ in presence of sunlight, H nu या फिर सनलाइट लिख सकते हो इसको, और या फिर 573 मतलब कि 300 टू 500 डिग्री सेल्सियस अगर इसको हम हीट करते हैं, 300 टू 500 डिग्री सेल्सियस पे अगर हीटिंग करते हैं तो ये रिएक्शन फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से होती है। एंड हो क्या रहा है यहाँ पे, एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके क्लोरीन जुड़ गया, C H three C L बन गया है, एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके क्लोरीन जुड़ गया एंड देयरफॉर सब्सटीट्यूशन हो रहा है, हाइड्रोजन के जगह पे सी एल लग रहा है, सब्सटीट्यूशन हो रही है, इसलिए सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है। मैकेनिज्म देखते हैं इस रिएक्शन की। <coughs> जो फ्री रेडिकल रिएक्शंस होते हैं वो तीन स्टेप में होते हैं। सबसे पहला है इनिशिएशन स्टेप। सारे के सारे फ्री रेडिकल जो रिएक्शंस होंगे वो तीन स्टेप में ही रहेंगे। जैसे सबसे पहले इनिशिएशन, जिसमें कि हम फ्री रेडिकल्स क्रिएट करते हैं, इस रिएक्शन में free radicals are created. Propagation step है जहां पे चेन रिएक्शन होती है। सबसे पहले हम इनिशिएशन स्टेप पे आते हैं, तो Cl और Cl जो एच न्यू के प्रेजेंस में ब्रेक हो जाएगा, ये जो सिग्मा बॉन्ड है यहाँ पे इसका होमोलाइटिक क्लीवेज हो जाएगा, ये एक इलेक्ट्रॉन ये क्लोरीन लेकर गया, और क्योंकि सिंगल बॉन्ड है दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, होमोलाइटिक क्लीवेज के लिए आप इसके पहले वाला वन शॉट लेक्चर भी देख सकते हो जिसमें कि हमने रेजोनेंस और ये सब कवर किया था। तो इसमें Cl के रेडिकल्स बन जाएंगे। देन प्रोपोगेशन स्टेप है जहाँ पे कि चेन रिएक्शन हो रही है। एक्चुअल अब <clears throat> होता क्या है कि इनिशिएशन के अंदर हमें बहुत ही कम अमाउंट चाहिए, ऐसा नहीं है कि Cl2 सारा का सारा हमने Cl के रेडिकल में कन्वर्ट कर दिया, बहुत ही कम Cl2, थोड़े Cl2 जो है लेस देन 1% Cl2 चाहिए हमें Cl के रेडिकल्स में। फिर प्रोपोगेशन स्टेप है, तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है वो प्रोपोगेशन स्टेप ही होता है। अब देखो Cl के जो कुछ रेडिकल्स बने थे वो CH4 के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, एंड CH4 के साथ रिएक्शन करके इसने एक हाइड्रोजन यहाँ से एब्स्ट्रैक्ट कर लिया, तो ये HCl बन गया है, और अब ये रेडिकल CH3 पे आ गया। अब ये रेडिकल Cl2 के साथ रिएक्शन करता है और एक Cl वहां से गेन कर लेगा, तो ये CH3Cl बन जाएगा एंड एक Cl का रेडिकल बन गया। तो मैं ये एक्सप्लेन कर रहा था कि जो पहला स्टेप है वो बहुत ज़्यादा हाई यील्ड की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही मिनिमम कुछ ही Cl के रेडिकल्स चाहिए और ये रिएक्शन खुद ही हो जाएगी। फिर, फिर ये Cl का रेडिकल देख सकते हो वापस बन गया, ये फिर फर्स्ट स्टेप में किसी और CH4 के साथ रिएक्शन करेगा। ये ऐसे चेन रिएक्शन की तरह, जैसे Cl का रेडिकल है, ये CH4 के साथ रिएक्शन कर रहा है और इसने CH3 का रेडिकल बनाया, ये जो CH3 का रेडिकल है ये Cl2 के साथ रिएक्शन कर रहा है एंड Cl का रेडिकल बना दिया वापस से इसने।
सी एस थ्री का रेडिकल, सी एल ने हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन किया, एक एच सी एल बन गया एंड सी एस थ्री का रेडिकल बना। सी एल टी का, सी, सी एस थ्री का जो रेडिकल है इसने सी एल टू के साथ रिएक्शन किया, वापस से सी एल रेडिकल बनाया एंड साथ में सी एस थ्री सी एल बन गया। तो देख सकते हो कि कुछ ही रेडिकल्स चाहिए, प्रोडक्ट्स खुद ही बन रहे हैं। सी एल का रेडिकल सी एच फोर से रिएक्शन कर रहा है, एच सी एल बन रहा है, सी एस थ्री सी एल बन रहा है, फिर एच सी एल बन रहा है, सी एस थ्री सी एल बन रहा है। तो ये रिएक्शन में इसकी यील्ड बहुत ही कम है, मतलब सी एल के रेडिकल्स बहुत कम चाहिए। एंड उसके बाद तो ये मेन स्टेप है प्रोपोगेशन स्टेप। अगर इन प्रोपोगेशन स्टेप्स को ऐड करते हो तो तुम्हें ओवरऑल रिएक्शन भी मिल जाएगी। जैसे अगर इन दोनों स्टेप्स को ऐड करें तो सी एल का रेडिकल सी एल का रेडिकल कैंसिल हो जाएगा, C S three and C S three का रेडिकल कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, C H four, C L two, C S three C L and H C L. तो adding these reactions would give the overall reaction also. And then termination step, obviously termination step में जो ये सब जो प्रोडक्ट्स हैं they are of low yield. तो ऐसा नहीं है कि रिएक्शन में हम इन प्रोडक्ट्स का जिक्र करेंगे, इन प्रोडक्ट्स के बारे में कुछ बताने की जरूरत नहीं रहती हमें। तो ये सी एल टू बन जाएगा, C S three, C S three से जो भी रेडिकल्स हैं यहाँ पे वो सारे रेडिकल्स आपस में रिएक्शन करके दूसरे प्रोडक्ट्स बना लेंगे। सी एस थ्री और सी एस थ्री रिएक्शन करके सी टू एच सिक्स बना रहा है, जो भी रेडिकल्स हैं तो सी एस थ्री और सी एल के साथ मिल गया तो सी एस थ्री सी एल बन जाएगा। तो ये रिएक्शन की मैकेनिज्म है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एंड पे आते हैं और पहले ये रिएक्शन देख लेते हैं। सी एल टू के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, अब यहाँ पे ये जो हाइड्रोजन है और ये जो हाइड्रोजन, ये एक ही जैसे हैं दोनों के दोनों हाइड्रोजन। किसी भी हाइड्रोजन को रिप्लेस करके एंड सी एल अगर हम लगा देते हैं तो उससे फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा हमारा। तो ये हो गया, एक हाइड्रोजन की जगह पे हमने सी एल लगा दिया, साथ में एच सी एल बन जाएगा। ये बाई प्रोडक्ट, मतलब इसको शो करो या नहीं करो इससे फर्क नहीं पड़ता, ये अपना फाइनल प्रोडक्ट है। सिमिलरली यहाँ पे अगर तुम देखो तो यहाँ पे दो अलग-अलग जगह पे क्लोरीन रिएक्शन कर सकता है। ये दोनों हाइड्रोजन तो सेम नेचर के हैं, ये जो बीच वाला हाइड्रोजन है ये अलग है। इस यहाँ पे अगर प्रोडक्ट बनाते हो तो अलग प्रोडक्ट बनेगा, मतलब एक तो ये एंड वाले कार्बन पे ऐड कर सकते हो, एक बीच वाले कार्बन पे भी ऐड कर सकते हो। तो दो प्रोडक्ट्स यहाँ पे एक्चुअली बन जाएँगे। जहाँ पे भी जहाँ जहाँ डिफरेंट हाइड्रोजन है उन सभी हाइड्रोजन को हम रिप्लेस करके वहाँ पे क्लोरीन ऐड कर देंगे। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस पे आते हैं। Rate of reaction of carbon involve 3 degree, then 2 degree, then 1 degree. जो टर्शरी कार्बन है वो सबसे फास्ट रिएक्शन करता है। क्यों फास्ट रिएक्शन करता है? क्योंकि रिएक्शन में क्या बन रहा है, रिएक्शन में फ्री रेडिकल्स बन रहे हैं। एंड ये जो फ्री रेडिकल्स हैं वो 3 डिग्री रेडिकल्स, अगेन रेडिकल की स्टेबिलिटी हमने पहले डिस्कस की थी कि जो 3 डिग्री रेडिकल्स होते हैं, this radical is more stable than 2 degree radical, this is more stable than 1 degree radical. तो रेडिकल्स की स्टेबिलिटी में 3 डिग्री सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, देयरफॉर इसका फॉर्मेशन सबसे आसान है, तो ये रेडिकल सबसे आसानी से बन जाएगा, then 2 degree, then 1 degree. And rate of reaction with halogen, halogen के केस में एफ टू सबसे फास्ट रिएक्शन करता है, इतना फास्ट रिएक्शन करता है कि एक्चुअली इस रिएक्शन को कंट्रोल करना भी डिफिकल्ट है। This is too violent, जिस कंटेनर में रिएक्शन करवा रहे हो, हो सकता है इतना एक्सोथर्मिक सडनली इतनी हीट रिलीज हो जाएगी कि कंटेनर ब्लास्ट भी हो सकता है। तो this is too violent to control and therefore ये रिएक्शन हम फ्लोरिनेशन ज़्यादा करवाते नहीं है। Chlorination, bromination and then iodination, this is too slow and reversible. तो हम आयोडीनेशन भी नहीं करवाते हैं। दो बचती है दो ही चीज़ें, या आइदर क्लोरिनेशन दिया हुआ रहेगा या फिर ब्रोमिनेशन दिया हुआ रहेगा। अब क्लोरिनेशन एंड ब्रोमिनेशन में भी ये तो रेट ऑफ रिएक्शन है, क्लोरीन जो है वो ज़्यादा रिएक्टिव है देन ब्रोमीन। रिएक्टिविटी और एक और टर्म आता है सेलेक्टिविटी, कौन ज़्यादा सेलेक्टिव है। तो अभी हमने देखा कि क्लोरीन ज़्यादा रिएक्टिव है, जो ज़्यादा रिएक्टिव रहता है वो कम सेलेक्टिव रहेगा, क्योंकि वो सबके साथ रिएक्शन कर रहा है, वो, वो सेलेक्ट नहीं कर रहा किसी को, वो इतना ज़्यादा रिएक्टिव है कि वो सबके साथ ही रिएक्शन कर रहा है। लेकिन अगर कम रिएक्टिव है तो वो ज़्यादा रिएक्टिव के साथ रिएक्शन करना चाहेगा एंड कम रिएक्टिव के साथ नहीं रिएक्शन करना चाहेगा। तो क्लोरीन जो था वो ज़्यादा रिएक्टिव था एंड देयरफॉर सेलेक्टिव जो है वो कम है। Bromine is more selective than chlorine. देख सकते हो सेलेक्टिविटी में ब्रोमीन का जो सिलेक्शन है टर्शरी कार्बन को अगेंस्ट प्राइमरी कार्बन, अगर वो प्राइमरी कार्बन को एक बार सेलेक्ट करता है तो टर्शरी को 1600 टाइम्स फास्टर सेलेक्ट कर सकता है। एंड सिमिलरली क्लोरीन में अगर देखो तो टर्शरी ज़्यादा रिएक्टिव तो है, लेकिन क्लोरीन जो है क्योंकि वो खुद ही इतना रिएक्टिव है तो इस केस में टर्शरी एंड प्राइमरी में वो ज़्यादा भेदभाव नहीं कर रहा है। यहाँ पे अगर सोचो तो यहाँ पे ब्रोमीन कम रिएक्टिव था तो यहाँ पे ये हाईली सेलेक्टिव है, तो टर्शरी के केस में ये केवल 5 टाइम्स ज़्यादा रिएक्टिव है एंड यहाँ पे जो ब्रोमीन है वो 1600 टाइम्स ज़्यादा रिएक्टिव है। तो अगर ब्रोमिनेशन के केस में कुछ क्वेश्चन आता है, जैसे मानो कि ये जो रिएक्शन है इस रिएक्शन में हमें बताना है कि ब्रोमिनेशन कर रहे हैं और इसका फाइनल प्रोडक्ट बताओ, मेजर प्रोडक्ट बताओ, तो मेजर प्रोडक्ट बताना बहुत आसान काम है। 3 डिग्री पोजीशन सबसे ज़्यादा सेलेक्टिव है एंड 2 डिग्री भी काफ़ी रिएक्टिव है, 1 के कंपैरिजन में 82 टाइम्स ज़्यादा रिएक्टिव है। एंड देयरफॉर यहाँ पे अगर 1 डिग्री और 2 डिग्री में देखा जाए तो मेजर प्रोडक्ट 2 डिग्री पे बन जाएगा, ये मेजर प्रोडक्ट है यहाँ पर। सिमिलरली अगर तुम आइसोब्यूटेन में देखते हो, अगर इसके साथ B R two H nu की रिएक्शन करवाते हो तो अब यहाँ पे देखो 3 डिग्री पोजीशन एक मिल रहा है हमें एंड देयरफॉर 3 डिग्री पोजीशन पे रिएक्शन कर देंगे, ये मेजर प्रोडक्ट बन जाएगा। क्लोरिनेशन में ऐसा नहीं है, क्लोरिनेशन में तुम्हें स्टैटिस्टिकली कैलकुलेट करना पड़ेगा कि 3 डिग्री पे कितना बनता है, 2 डिग्री पे कितना बनता है, 1 डिग्री पे कितना बनता है, तो वहाँ पे कैलकुलेशंस करने पड़ेंगे। यहाँ पे हमें ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे जहाँ पे भी तुम्हें दिख रहा है ऐसा पोजीशन 3 डिग्री का पोजीशन अगर दिखाई दे रहा है तो तुम फाइनल प्रोडक्ट 3 डिग्री पे बना सकते हो, ये बन जाएगा फाइनल प्रोडक्ट। <clears throat> तो ब्रोमिनेशन 3 डिग्री पे सबसे ज़्यादा फेवरेबल है, वहाँ पे मेजर प्रोडक्ट बन जाएगा, then 2 degree, then 1 degree. <clears throat> Highly halo, ये एक प्रोडक्ट, ये एक रिएक्शन की डिमेरिट है कि रिएक्शन में हाईली हैलोजनेटेड प्रोडक्ट्स भी बनते हैं कि apart from C S three C L C H two C L two भी बन जाता है, C H C L three भी बन जाता है एंड सी सी एल फोर भी बन जाता है, क्योंकि जो रेडिकल्स हैं इसका रेडिकल बन सकता है तो आगे जाकर इसका रेडिकल भी बन सकता है, इसका रेडिकल भी बन सकता है, इसका रेडिकल भी बन सकता है। तो ऐसे रिएक्शंस जो है वो बढ़ते हैं आगे, तो मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स बनते हैं। लेकिन जनरली हम जैसे अगर तुम्हें ये प्रोडक्ट मेजर अमाउंट में चाहिए तो तुम ऐसा कर सकते हो कि सी एच फोर के अमाउंट को एक्सेस में ले लो। अगर सी एच फोर को एक्सेस में लो, ले लोगे तो सी एल के रेडिकल को हमेशा सी एच फोर ही मिलेगा, और जब सी एच फोर ही मिलेगा तो फिर जो फाइनल प्रोडक्ट है वो केवल क्या बन जाएगा, वो C H three C L बन जाएगा। तो एक्सेस में लेकर इसे हम अवॉइड, अगर तुम सी एल टू को एक्सेस में ले लोगे तो रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगी, सी सी एल फोर बन जाएगा। सेकेंड रिएक्शन पे आता है। सेकेंड जो रिएक्शन कंबशन, हमें शुरू से ही पढ़ते रहते हैं कि जब हम हाइड्रोकार्बन का कंबशन करते हैं तो C O two and H two O बनता है। यहाँ पे भी यही है, सी एच फोर का कंबशन किया तो C O two and H two O बन रहा है। और अगर इनकम्प्लीट कंबशन करते हैं तो कई बार कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है, लेकिन यहाँ पे जैसे एन सी ई आर टी ने कार्बन सॉलिड दिया हुआ है, लिखा हुआ है कि प्रिंट, प्रिंटर इंक में, फिल्टर वगैरह में काम करने में इसको यूज़ करते हैं। तो अगर इनकम्प्लीट कंबशन में actually carbon monoxide and carbon solid दोनों ही फॉर्म हो सकते हैं, याद रखेंगे हम इसको। कंट्रोल्ड ऑक्सीडेशन, अब ये कुछ रिएक्शंस हैं जो कि कंट्रोल्ड ऑक्सीडेशन है, मतलब ऑक्सीजन की सप्लाई हम लिमिट कर रहे हैं in presence of catalyst actually. जैसे इस फर्स्ट रिएक्शन को देखो, फर्स्ट रिएक्शन में हमने O2 की सप्लाई कितनी रखी है। अगर हम दो लीटर alkane ये पास कर रहे हैं तो केवल एक लीटर ही O2 पास कर रहे हैं, दो मोल पास कर रहे हैं तो इसका एक मोल ही पास कर रहे हैं। एंड कैटलिस्ट क्या है, copper, high temperature and pressure. जब तक हाई टेम्परेचर प्रेशर नहीं रहेगा तो यहाँ पे रिएक्शन होना पॉसिबल भी नहीं। और इस रिएक्शन में जब कॉपर यूज किया जाता है तो अल्कोहल बन जाता है। अगर हम ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ाते हैं, जैसे हमने यहाँ पे M O two O three catalyst लिया है, ऑक्सीजन अब हमने सेम कर दिया। पिछले बार ऑक्सीजन हाफ अमाउंट में ले रहे थे एंड कैटलिस्ट कॉपर था तो अल्कोहल बन रहा था। जब ऑक्सीजन बराबर अमाउंट में ले रहे हैं तो एक और हायर स्टेट पे बन रहा है, मिथेनल बन रहा है, एल्डिहाइड बन रहा है मॉलिब्डेनम ऑक्साइड के साथ। एंड जब मैंगनीज एसिटेट यूज कर रहे हैं तो एसिड बन जा रहा है। ऑक्सीजन की सप्लाई देख सकते हो कि 1.5 टाइम्स कर दिया हमने। तो oxygen regulated supply of oxygen है एंड साथ में कैटलिस्ट क्या यूज कर रहे हैं उस पर भी डिपेंडेंसी है। एल्डिहाइड बनाता है तो मॉलिब्डेनम ऑक्साइड, अल्कोहल बनाना था तो कॉपर एंड एसिड बनाना है तो मैंगनीज एसिटेट। नेक्स्ट पॉइंट है ऑर्डिनरी alkanes रेजिस्ट ऑक्सीडेशन। जैसा अभी मैं डिस्कस कर रहा था कि हाई टेम्परेचर प्रेशर चाहिए क्योंकि जो alkanes हैं वो ऑक्सीडेशन रिडक्शन सब रेजिस्ट करते हैं। But alkanes having tertiary hydrogen atom can be oxidise to corresponding alcohol. जैसे यहाँ पे टू मिथाइल प्रोपेन मतलब आइसोब्यूटेन की बात कर रहे हैं। यहाँ पे ये जो टर्शरी हाइड्रोजन है, इस टर्शरी हाइड्रोजन को जब हम K M N O four oxidation करें तो ये टर्शरी हाइड्रोजन की जगह पे ओ एच बन जाएगा। तो ये एक रिएक्शन हम याद रखेंगे। इसके बाद आइसोमराइजेशन रिएक्शन है जिसमें आइसोमर्स बन रहे हैं। तो नॉर्मल हेक्सेन है, नॉर्मल हेक्सेन की रिएक्शन हम कर रहे हैं anhydrous A L C L three and H C L के साथ, तो इसमें बन जाएँगे टू मिथाइल एंड थ्री मिथाइल। ये एक एक टू मिथाइल alkane बन जाएगा और एक थ्री मिथाइल alkane बन जाएगा। ठीक है, तो आइसोमराइजेशन हो रही है, मतलब जो सिक्स कार्बन की चेन थी वो फाइव कार्बन में कन्वर्ट हो गई है, आइसोमर्स बन गए। देन एरोमेटाइजेशन, एरोमेटाइजेशन नाम से ही पता चल रहा है कि एरोमेटिक कंपाउंड में कन्वर्ट करना है। नॉर्मल alkanes हैविंग सिक्स और मोर कार्बन एटम्स, ये सेम क्वेश्चन अभी आईआईटी एडवांस में भी, जेई एडवांस में भी आया था लास्ट टू लास्ट ईयर में ही। तो जब हम नॉर्मल alkanes की रिएक्शन कर रहे हैं, हीटिंग टू 773 केल्विन, 773 का मतलब है कि 500 डिग्री सेल्सियस पे रिएक्शन करवा रहे हैं at 10 to 20 atmospheric pressure in the presence of oxides of vanadium, molybdenum और क्रोमियम। देखो फिर से मॉलिब्डेनम ऑक्साइड आया है अभी, रिकॉल करो मॉलिब्डेनम ऑक्साइड अभी किसमें आया था, अभी जस्ट एल्डिहाइड बनाने के काम में हम मॉलिब्डेनम ऑक्साइड को यूज़ कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे क्रोमियम ऑक्साइड, वैनेडियम ऑक्साइड ये सब भी हैं। तो इनके साथ अगर रिएक्शन करवाते हैं supported over alumina, get dehydrogenated and cyclized to benzene and its homologues. Homologues मतलब टोल्वीन भी बन सकता है। अगर सात कार्बन की चेन यूज़ कर लें, जैसे यहाँ पे छः कार्बन यूज़ किया हुआ है, अगर हम सात कार्बन यूज़ कर लें, एक दो तीन चार पाँच छः और एक सात, और सेम रिएक्शन अगर हम कर देते हैं तो इससे ये क्या बन जाएगा, टोलवीन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये सिंपल से रिएक्शन है। एंड रिएक्शन विथ स्टीम, जहाँ पे हम मीथेन की रिएक्शन कर रहे हैं एच टू ओ के साथ, निकल कैटलिस्ट यूज कर रहे हैं, एंड टेम्परेचर देख सकते हो वेरी हाई टेम्परेचर है। एच टू ओ के साथ सिंपल टेम्परेचर पर रिएक्शन नहीं होगी, मीथेन और H two O no reaction, but H two O at one thousand degree Celsius and on the presence of this catalyst nickel, तब जाके ये कार्बन मोनोक्साइड एंड एच टू में कन्वर्ट होता है। सिंथेसिस गैस वगैरह भी कहते हैं। अब ये एक रिएक्शन है, ये क्वेश्चन है sorry previous year JEE Main 2021 का, इसको फटाफट एक बार सॉल्व करने की ट्राई करो। Excess of isobutane on reaction with Br2, which आ गया यहाँ पे, ये विथ होगा, reaction with Br2 in presence of light at 125 degree Celsius gives which one of the following as the major product. ये अभी हम हैलोजन एक ही रिएक्शन मतलब मेजर रिएक्शन जो है यहाँ पे सब्सटीट्यूशन रिएक्शन आइसोब्यूटेन की कर रहे हैं। आइसोब्यूटेन मतलब ये कंपाउंड है, इसके साथ हम बी आर टू की रिएक्शन कर रहे हैं सनलाइट के प्रेजेंस में। अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि ब्रोमीन जो है वो हाईली सेलेक्टिव है, less reactive more selective, selective towards which position, selective towards three degree position. तो थ्री डिग्री पोजीशन पे रिएक्शन हो जाएगी, ये ब्रोमीन जुड़ जाएगा यहाँ पे, तो एक ब्रोमीन जुड़ेगा इन ऑप्शंस में, तो दो दो ब्रोमीन ऐड करके दिया हुआ है। ये एक ऑप्शन है जहाँ पे कि आइसोब्यूटेन के साथ देख सकते हो टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड बन रहा है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। ये JEE Main अगेन 2021 का क्वेश्चन है। Two methyl butane, two methyl butane लिया हुआ है, On oxidation with K M N O four gives two methyl butane two ol. K M N O four के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन करने पे ये दे रहा है two methyl butane two ol. यहाँ पे ओ एच बन रहा है, सही बात है, ये अभी हमने देखा था कि थ्री डिग्री पोजीशन के साथ रिएक्शन हो जाती है। Normal alkanes can be easily oxidized to corresponding alcohols. No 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 my friend, ये इजीली ऑक्सीडाइज्ड गलत है। नॉर्मल alkanes जो हैं उनकी ऑक्सीडेशन बहुत ही डिफिकल्टी से होती है, हाई टेम्परेचर प्रेशर पे होती है। स्टेटमेंट वन करेक्ट है but statement two is incorrect. Statement one is correct but statement two is incorrect. Identify A in the given. Molybdenum oxide 500 degree Celsius पे रिएक्शन कर रहा है, बेंजीन बन जाएगा, लेकिन एक एक्स्ट्रा कार्बन है, टोल्यूइन फॉर्म हो जाएगा, तो ये बी बन जाएगा। अगर ये नहीं रहता तो बेंजीन बन जाता। Which of the following reagent is used for the following conversion? देख सकते हो alkane से एल्डिहाइड बना रहे हैं। एल्डिहाइड बनाने के लिए याद करो, अल्कोहल बनाने के लिए कॉपर यूज किया था हमने, एल्डिहाइड बनाने के लिए मॉलिब्डेनम ऑक्साइड एंड एसिड बनाने के लिए मैंगनीज एसिटेट यूज करते हैं। तो मॉलिब्डेनम ऑक्साइड के साथ रिएक्शन करेंगे तो ये एल्डिहाइड बन जाएगा। ब्रोमिनेशन कर रहे हैं, अगेन ब्रोमिनेशन अब तुम्हें अगर नहीं समझ में आता तो तुम ये सोचो कि कहाँ पे रेडिकल स्टेबल होगा। तो जो बेंजाइल रेडिकल है इस जगह पे रेडिकल सबसे ज़्यादा स्टेबल रहेगा, तो बेंजाइल रेडिकल पे ऑप्शन देख लेते हैं, ये बेंजाइल रेडिकल पे बनाया हुआ है and therefore this is the correct answer. इधर ब्रोमिनेशन नहीं करेंगे, अगर ये नहीं प्रेजेंट रहता तब हम बेंजीन वाले चेन पे रिएक्शन करवाते, बट वो एडिशन हो जाती, सब्सटीट्यूशन नहीं होता। इस तरह का सब्सटीट्यूशन कैसे होता है? इस तरह का सब्सटीट्यूशन होता है in the presence of A L C L three और F E C L three, F E, इन चीज़ों के प्रेजेंस में ये रिएक्शंस होते हैं। इसके बाद हम आते हैं कन्फर्मेशंस पे। कन्फर्मेशंस क्या है? कन्फर्मेशंस वो थ्री डी अरेंजमेंट है स्ट्रक्चर की, ऐसे जो कि एक सिंगल बॉन्ड के रोटेशन के अबाउट होती है। जैसे हम हमारे अरेंजमेंट्स अलग-अलग हो सकते हैं। अभी मैं खड़ा हूँ, मैं बैठ सकता हूँ, मैं लेटा हुआ हो सकता हूँ, मैं किसी और रैंड, मतलब तुम ऐसे सोचो कि तुम्हारी बॉडी कितने डिफरेंट ओरिएंटेशंस में जा सकती है। सिमिलरली alkanes के साथ भी, alkanes में भी जो सिंगल बॉन्ड है उन सिंगल बॉन्ड के रोटेशन से जो alkanes हैं वो भी डिफरेंट, अ, शेप में जा सकते हैं एंड उन शेप को यहाँ डिफरेंट शेप्स जो बन रहे हैं उनको हम कन्फर्मेशंस कहते हैं। Any three-dimensional arrangement of atoms in a molecule that results from rotation about a single bond. Single bond के about rotation होती है तो एनर्जी डिफरेंस कम आता है। जो स्पेस, जो इधर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उनके क्लाउड रिपेल करते हैं थोड़ा, वो हम देखते हैं। बाकी सिंगल बॉन्ड के रोटेशन से एनर्जी में वहाँ पे कोई चेंज नहीं आता है। Alkanes can thus have infinite number of conformations, है ना। जैसे ये दो कन्फर्मेशन है, two extreme conformations of ethane are staggered conformation and eclipsed conformation. जब इथेन के हम स्ट्रक्चर को देख रहे हैं तो इथेन में ये दो एक्सट्रीम कन्फर्मेशंस हैं। इथेन का फॉर्मूला पता है आपको, C H three C H three होता है इथेन। दोनों कार्बन टेट्राहेड्रल है, टेट्राहेड्रल देख सकते हो।
तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन है, इन हाइड्रोजन की पोजीशन मैक्सिमम सेपरेशन पे है। जब मैक्सिमम सेपरेशन पे हाइड्रोजन रहते हैं तो उसे स्टैगर्ड कन्फर्मेशन कहते हैं, एंड जब मिनिमम सेपरेशन पे रहते हैं हाइड्रोजन तो उसे हम इक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन कहते हैं। ये जो ड्रॉ किया हुआ है ये एक सॉहर्स प्रोजेक्शन है। हम इसके लिए एक और प्रोजेक्शन देखते हैं, इसे हम न्यूमैन प्रोजेक्शन कहते हैं। तो न्यूमैन प्रोजेक्शन में हम क्या करते हैं, हम इधर से इस लाइन के अबाउट, इस कार्बन कार्बन बॉन्ड के अबाउट इसको देख रहे हैं एंड इसे देखकर हम ड्रॉ करते हैं। ये जो फ्रंट में कार्बन दिखता है इसे हम डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं, जो पीछे कार्बन दिखता है उसे हम सर्कल से रिप्रेजेंट करते हैं। ये जो फ्रंट कार्बन है इसके अब तुम ऐसा प्रोजेक्शन सोच लो कि इसको है ना इधर इधर से टॉर्च लगा के और इधर हमने एक वॉल पे प्रोजेक्ट कर दिया, तो प्रोजेक्ट कर दोगे उस वॉल पे तो उस वॉल पे कैसा दिखेगा, ये हाइड्रोजन यहाँ दिख रहा है हमें, ये जो हाइड्रोजन है ये राइट साइड में दिख रहा है इधर, एंड ये वाला जो हाइड्रोजन है ये इधर लेफ्ट साइड में दिख रहा है। जब प्रोजेक्टेड जो एंगल होगा वो यहाँ पे 120 डिग्री के एंगल पे तीनों आ जाएँगे। एंड इसके पीछे ये ऊपर में जो ये हाइड्रोजन था सॉलिड बॉन्ड से ये बाहर की तरफ है, तो ये सर्कल से रिप्रेजेंट करेंगे तो सर्कल पे ही ड्रॉ करेंगे, जो अंदर वाला हाइड्रोजन है वो इस तरफ आ जाएगा एंड एक हाइड्रोजन ये नीचे आ जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे कि ये मैक्सिमम सेपरेशन है, है ना, जो हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन के बीच में ये मैक्सिमम सेपरेशन है, इसे हम स्टैगर्ड कन्फर्मेशन कहते हैं। और ये जो एंगल बनता है इस एंगल को हम कहते हैं डाईहेड्रल एंगल। इक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन में भी तुम इसको ड्रॉ कर सकते हो, इधर से देखना है हमें और इधर से देख रहे हैं तो ये फ्रंट कार्बन दिख रहा है, अगेन इधर वाले वॉल पे प्रोजेक्ट कर देंगे, इधर ड्रॉ कर रहा हूं मैं इसको, एक फ्रंट कार्बन है, ये वाला जो कार्बन है ये फ्रंट कार्बन, बैक कार्बन। अब ये जो हाइड्रोजन है ऊपर की तरफ एक हाइड्रोजन, और ये जो बाहर आ रहा है ये जब वॉल पे जाएगा इधर तो राइट साइड में आ जाएगा एंड जो अंदर है वो लेफ्ट साइड में आ गया। फिर ये जो हाइड्रोजन ये ठीक इसके पीछे आ रहा है, जब हम इधर से इसको देख रहे हैं तो ये हाइड्रोजन इस हाइड्रोजन के पीछे आ रहा है, थोड़ा सा शिफ्टेड इसको शो कर देते हैं। एंड ये जो हाइड्रोजन था वो इसके पीछे आ जाएगा एंड जो अंदर वाला हाइड्रोजन था वो इसके पीछे आ जाएगा। ये जो कन्फर्मेशन हमने ड्रॉ किया है ये इक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन है इन न्यूमैन प्रोजेक्शन, इसे हम न्यूमैन प्रोजेक्शन कहते हैं, इसे न्यूमैन प्रोजेक्शन कहते हैं। जैसे यहाँ पे जो डाईहेड्रल एंगल है ये डाईहेड्रल एंगल 60 डिग्री का है, यहाँ पे डाईहेड्रल एंगल अगर देखो तो ये 0 डिग्री का डाईहेड्रल एंगल है यहाँ पे। अब स्टेबिलिटी की बात कर सकते हो कि स्टैगर्ड और इक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन में ज़्यादा स्टेबल कौन सा है। तुम खुद ही सोच सकते हो कि ये जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड यहाँ पे मैक्सिमम सेपरेशन पे है और ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स जो हैं वो यहाँ पे मिनिमम सेपरेशन पे, ये रिपेल करेंगे एक दूसरे को, और जब ये रिपेल करेंगे तो इस रिपल्शन की वजह से जब हम स्टेबिलिटी का डिस्कशन करें तो स्टेबिलिटी किसकी ज़्यादा हो जाएगी, स्टेबिलिटी स्टैगर्ड की ज़्यादा होती है देन इक्लिप्स्ड। स्टैगर्ड कंफर्मेशन की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी देन इक्लिप्स्ड कंफर्मेशन।
ये काम दूसरी जगह पे भी कर सकते हैं हम, जैसे नॉर्मल ब्यूटेन के केस में भी एक कंफर्मेशंस देख सकते हो। Normal butane about C two C three bond, ये जैसे एक नॉर्मल ब्यूटेन का स्ट्रक्चर है, तो इस नॉर्मल ब्यूटेन में इस कार्बन के पास दो हाइड्रोजन है एंड एक मिथाइल है, एंड इस कार्बन के पास भी दो हाइड्रोजन एंड एक मिथाइल लगा हुआ है। किसी भी कार्बन के अबाउट लेट से हम सी टू सी थ्री में अभी हम ड्रॉ कर रहे हैं, तो सी टू के पास एक मिथाइल है एंड दो हाइड्रोजन है। अगर तुम्हें मोस्ट स्टेबल स्ट्रक्चर बनाना है तो पीछे वाले कार्बन पे भी एक मिथाइल है, तो हम मिथाइल और मिथाइल को दूर रख रहे हैं बिल्कुल, तो ये सबसे ज़्यादा स्टेबल स्ट्रक्चर बन जाएगा। इसे हम एंटी कन्फर्मेशन कहते हैं या एंटी पेरीप्लेनर कन्फर्मेशन कहते हैं। फिर अगर इसको 60 डिग्री रोटेट कर दो पीछे वाले सर्कल को, है ना, पीछे वाले बॉन्ड को इस सिंगल सिंगल बॉन्ड के अबाउट रोटेशन हो सकती है, तो ये सर्कल को रोटेट कर सकते हो एंड इसके साथ जो एटम्स हैं वो भी अकॉर्डिंगली मूव करेंगे अगर 60 डिग्री रोटेशन कर रहे हैं तो। फ्रंट कार्बन को हमने चेंज नहीं किया है, पीछे वाला जो कार्बन है उसको हम चेंज कर रहे हैं, तो उसको चेंज करेंगे तो ये मिथाइल जो है ये इस हाइड्रोजन के पीछे आ जाएगा एंड इस मिथाइल के पीछे एक हाइड्रोजन आ गया एंड इसके पीछे ये वाला हाइड्रोजन आ जाएगा। सिमिलरली फिर 60 डिग्री चेंज करोगे, फिर से 60 डिग्री रोटेट करते हैं, तो ऐसे 60 डिग्री के रोटेशन से तुम डिफरेंट कन्फर्मेशंस बना सकते हो। ऐसा टोटल 6 डिफरेंट कन्फर्मेशन, जो एक्सट्रीम कन्फर्मेशंस की बात कर रहे हो। वैसे टोटल कन्फर्मेशंस कितने होंगे? टोटल इनफाइनाइट कन्फर्मेशंस हो जाएंगे। लेकिन फिर जैसे 60 डिग्री रोटेट किया, फ्रंट कार्बन को हम चेंज नहीं कर रहे हैं, पीछे वाले कार्बन में जो मिथाइल है वो इस तरफ आ गया, जो हाइड्रोजन था वो यहाँ आ गया और ये हाइड्रोजन इधर आ गया। तो ये है एक और कन्फर्मेशन हम ड्रॉ कर ही लेते हैं, ये चार सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कन्फर्मेशंस में से हो जाएंगे। फिर से 60 डिग्री रोटेट करें तो मिथाइल के पीछे मिथाइल आ जाएगा, फिर इस हाइड्रोजन के पीछे ये दूसरा हाइड्रोजन आ जाएगा एंड इस हाइड्रोजन के पीछे ये आ जाएगा। ये जो पहला वाला कन्फर्मेशन है इसे कहते हैं एंटी पेरीप्लेनर। एंटी पेरीप्लेनर कहते हैं क्योंकि ये मिथाइल और ये मिथाइल ये दोनों सेम प्लेन पे हैं अभी, है ना। ये कार्बन जो है कार्बन कार्बन एक ही लाइन में है और ये पूरा सेम प्लेन में आ जाएगा, तो इसे एंटी पेरीप्लेनर कहते हैं। ये मिथाइल और मिथाइल भी सेम प्लेन पे है और ये इस प्लेन पे के अबाउट है, तो इसे हम सिन पेरीप्लेनर कहते हैं। जब यहाँ पे मिथाइल एंड मिथाइल के बीच में 60 डिग्री का एंगल रहता है तो इसे हम गॉश कन्फर्मेशन कहते हैं एंड इसे हम एंटी क्लीनल कहते हैं। जब 120 डिग्री का एंगल है इसे सिन क्लीनल भी कहते हैं। इन चारों में अगर तुमसे स्टेबिलिटी पूछी जाती है, लेट्स से ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, अगर यहाँ पे तुम्हें स्टेबिलिटी के ऑर्डर में अरेंज करना है, सबसे ज़्यादा स्टेबल क्लियरली ए है क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स में रिपल्शन सबसे कम होगा। जो मिथाइल और मिथाइल है वो मैक्सिमम सेपरेशन पे है। ए के बाद फिर गॉश कन्फर्मेशन आ जाएगा क्योंकि केवल मिथाइल मिथाइल को ही नहीं देखना है तुम्हें। जैसे जनरली ये कंफ्यूजन रहता है कि एंटीक्लिनल जो है ये एंटीक्लिनल ज़्यादा स्टेबल है क्योंकि यहाँ पे मिथाइल दूर है, लेकिन मिथाइल हाइड्रोजन के तो क्लोज आ गया है। ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्लाउड भी रिपेल करेंगे, इधर भी रिपल्शन हो जाएगा, इधर भी रिपल्शन हो जाएगा। तो जनरली स्टैगर्ड कन्फर्मेशन जो है वो ज़्यादा स्टेबल रहता है इक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन से। तो ए के बाद सी आता है, देन बी आ जाएगा एंड देन डी आएगा। डी में तो मैक्सिमम रिपल्शन हो रहा है तो इसकी स्टेबिलिटी सबसे कम होगी। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने कन्फर्मेशंस के बारे में लिख रखे हैं। The repulsive interaction between the electron clouds which affect stability of a conformation is called torsional strain. जो वहाँ पे रिपल्शंस थे उन रिपल्शंस को, जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स के बीच का रिपल्शन था, इस रिपल्शन को हम क्या कहते हैं, इसे हम टॉर्शनल स्ट्रेन कहते हैं। This angle is also called dihedral angle or torsional angle. The energy difference between the two extreme forms of ethane is of the order of 12.5 kilojoule per mole. तो ये जो रोटेशन है, ये अगेन यहाँ पे इसको जब रोटेट करोगे तो रिपल्शंस बढ़ेंगे, तो वो जो रिपल्शन की वैल्यू, वो कितना रिपल्शन तक जाएंगे, वो 12.5 किलोजूल पर मोल, वो बैरियर क्रॉस करना पड़ेगा तब जाके वो रोटेशन हो पाएगी। तो जनरली ये वैल्यू काफ़ी कम रहती है मॉलिक्यूल के हिसाब से। मॉलिक्यूल्स के मोशन में काइनेटिक एनर्जी, जब वो एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल को हिट करता है, वो थोड़ा ट्रांसफर करता है एनर्जी कोलिजन के कारण, तो उससे ही वो मॉलिक्यूल्स के पास इतनी एनर्जी रहती है कि वो रोटेशन खुद ही करते रहते हैं। Even at the ordinary temperature, the ethane molecule gains thermal or kinetic energy sufficient enough to overcome this energy barrier of 12.5 kilojoule per mole through intermolecular collisions. तो वो इंटरमॉलिक्यूलर कोलिजन से ही उनके पास इतनी एनर्जी आ जाती है। तो वो रोटेशन हमेशा स्टैगर्ड से इक्लिप्स, इक्लिप्स से स्टैगर्ड, वो हमेशा होता रहता है। ऑब्वियसली अगर तुम सोचो कि किसका अमाउंट ज़्यादा होगा तो जो ज़्यादा स्टेबल रहेगा उसका अमाउंट ज़्यादा रहेगा at any time. Thus it can be said that rotation about carbon-carbon single bond in ethane is almost free for all practical purposes, क्योंकि तुम्हें सप्लाई नहीं करना पड़ रहा है, रूम टेम्परेचर पे वो खुद ही रोटेशन कर रहा है। इसके आगे ये कुछ कंफर्मेशंस के क्वेश्चन है। ये JEE Main 2023 का क्वेश्चन है, which of the following conformations will be the most stable. अभी हमने जस्ट डिस्कशन किया है। ये गॉश कंफर्मेशन है, सिन पेरीप्लेनर कंफर्मेशन है, ये भी से, ये इसमें मिथाइल मिथाइल एक एक्स्ट्रा मिथाइल बनाया हुआ है। हमें केवल अगर स्टेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे जो सेपरेशन है ये सेपरेशन मैक्सिमम है सारे एटम्स के बीच में, एंड देयरफॉर ये सबसे ज़्यादा स्टेबल स्ट्रक्चर यहाँ पे होगा। मिनिमम अगर सबसे लीस्ट स्टेबल पूछता तो ये वाला जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे मिथाइल मिथाइल का भी रिपल्शन है, मिथाइल हाइड्रोजन का भी रिपल्शन है, तो ये यहाँ पे लीस्ट स्टेबल है। एंड ये जो स्ट्रक्चर है this is most stable. In the following structures which one is having staggered conformation with maximum dihedral angle? दो चीजें बोला है, स्टैगर्ड कंफर्मेशन पहले, ये दोनों तो रिजेक्टेड हैं क्योंकि ये these are eclipsed conformations and staggered conformation with maximum dihedral angle. C S three, C S three का ही, वैसे डाइहेड्रल एंगल यहाँ पे भी है लेकिन क्वेश्चन ने क्लियरली स्पेसिफाई नहीं किया है, तो ऐसे केस में हम जो सी एस थ्री जो मेन एटम्स लगे हुए हैं, जो, जो मेन ग्रुप्स हैं, उनको देखकर आंसर करेंगे। तो यहाँ पे 180 डिग्री का डाइहेड्रल एंगल है इस सी एस थ्री से इस सी एस थ्री में, ये 180 डिग्री का डाइहेड्रल एंगल है, तो सी हो जाएगा इसका answer. Arrange the following conformational isomers of normal butane in order of their in increasing potential energy. Energy के हिसाब से, नॉट स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी का बिल्कुल ऑपोजिट। तो सबसे ज़्यादा एनर्जी जिसमें सबसे ज़्यादा रिपल्शन होगा, सबसे ज़्यादा रिपल्शन 2 में है, तो ये सबसे हाईएस्ट एनर्जी पे होगा। तो ए और बी में से कुछ चूज करेंगे। अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि इक्लिप्स्ड की जो एनर्जी होगी वो ज़्यादा होगी या स्टेबिलिटी स्टैगर्ड की ज़्यादा है, लेकिन जो एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी और स्टेबिलिटी समझो इन्वर्सली रिलेटेड है। तो यहाँ पे जो लेस स्टेबल है 2 एंड 4, ये दोनों इनकी पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा होगी एंड इनकी पोटेंशियल एनर्जी कम होगी। अगर स्टेबिलिटी पूछता तो बिल्कुल ऑपोजिट हो जाता, 1 सबसे ज़्यादा स्टेबल है एंड देयरफॉर इसकी एनर्जी सबसे कम है, तो ये हो जाएगा अपना answer. In the following skew conformation of ethane this H prime C C, अब यहाँ पे इसने प्रॉपरली स्पेसिफाई किया, जैसे ब्यूटेन वाले क्वेश्चन में उसमें स्पेसिफाई नहीं किया था, यहाँ पे इसने स्पेसिफाई किया है कि इस एच प्राइम एंड इस एच डबल प्राइम बीच में जो कार्बन है ये डाइहेड्रल एंगल हमें बताना है, मतलब दिस एंगल, इस एंगल को बताना है। इसने यहाँ बीच का एंगल दे दिया, ये 29 डिग्री है, अगर ये 29 शिफ्टेड है तो ये भी 29 है और ये भी 29 है। तो ये एंगल हमें पता है, ये जो एंगल है दिस इज 29 डिग्री, और ये जो एंगल है, ये एंगल कितना है, ये 120 डिग्री का एंगल है, प्रोजेक्टेड एंगल, तो 120 एंड प्लस ये 29, तो ये जो एंगल डाइहेड्रल एंगल हो गया ये 120 प्लस 129, ये हो गया 149 डिग्री का dihedral angle. Staggered and eclipsed conformations of ethanes are, ethane are polymers तो डेफिनेटली नहीं है। इसके बाद है मिरर इमेजेस, तो मिरर इमेजेस भी नहीं है क्योंकि वो मिरर है ही नहीं, दिखेंगे ही नहीं मिरर इमेज की तरह। एक में हाइड्रोजन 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 इधर है, ये है इसका स्टैगर्ड कन्फर्मेशन और ये है इसका इक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन, जहाँ पे हाइड्रोजन तो इधर प्रेजेंट है, तो ये कहाँ से मिरर इमेजेस हैं, कोई मिरर नहीं है ये, they, they are not mirror images. Enantiomers नहीं है, मिरर इमेजेस रहते तो एनांशियोमर्स हो सकते थे। दे आर, ये रोटेशन के कारण बन रहे हैं, therefore they are also called rotamers. इसके बाद हम आते हैं alkenes पे। तो सबसे पहले हम इसमें नोमेनक्लेचर से शुरू कर रहे हैं। alkenes के नेमिंग में, क्योंकि alkenes जो है they are principal functional groups, तो हमें ये देखना पड़ेगा कि किस एंड से alkenes पास आ रहे हैं, है ना, क्योंकि प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप्स की तुम्हें प्रायोरिटी देखनी पड़ेगी। अब तुम्हें बाकी ब्रांचेस को नहीं देखना है, जो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी का फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट रहता है वो जिस एंड से पास आता है उस एंड से हम नंबरिंग शुरू करते हैं। जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे ये जो alkene है ये इस राइट एंड से पास आ रहा है, तो इधर से हम नंबरिंग करेंगे। हालांकि यहाँ पे तो दोनों तरफ से ये डबल बॉन्ड इधर रहता या इधर रहता कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो इसे तुम सिंपली प्रोपीन लिख सकते हो। अच्छा, अगर हम सबसे सिंपलेस्ट alkene की बात करें तो सबसे सिंपलेस्ट जो alkene है ये दो कार्बन से बनेगा, C H two C H two, जिसे हम इथीन कहते हैं, या इसका कॉमन नेम है इथाइलिन। प्रोपीन का कॉमन नेम प्रोपाइलीन है। तो इथीन और इथाइलिन, प्रोपीन, प्रोपाइलीन, अब इनके हम आईयूपीएसी नेम्स पे आते हैं, इनके कॉमन नेम्स ज़्यादा हमें मिलेंगे नहीं। जैसे ये वन है, टू है, थ्री है, फोर है। क्यों इधर से नंबरिंग की? क्योंकि इधर डबल बॉन्ड पास आ रहा है। ये three methyl but one ene हो जाएगा। This is three methyl but one ene. कोई स्पेस नहीं है कहीं पर, डबल बॉन्ड इस चेन पे है तो इधर से नंबरिंग शुरू करेंगे, ये ध्यान रखना है। अब लॉन्गेस्ट चेन वगैरह कुछ देखेंगे नहीं यहाँ पे, double bond must be enclosed. तो ये three ethyl pent one ene हो जाएगा। दो दो डबल बॉन्ड्स हैं, सिमेट्रिकल है, किसी भी तरफ से नंबरिंग कर सकते हो। तो ये हो जाएगा penta one comma four di ene. तो ये penta one comma four di ene है। अभी इस वाले स्ट्रक्चर पे अगर हम आते हैं तो फिर हम देखें डबल बॉन्ड की तरफ से नंबरिंग करेंगे अगेन। ये वन है, ये टू है और ये थ्री है। इधर वन टू नहीं करेंगे, डबल बॉन्ड इनक्लोज होना चाहिए। तो ये थ्री मिथाइल साइक्लोपेंटीन। अब हमें वन लिखने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, क्योंकि alkene है तो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी का है तो वो वन पे ही रहेगा। यहाँ पे हमें पोजीशन बतानी पड़ेगी, ये three bromo but one ene हो गया। इसके स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करने हैं, five bromo pent two ene. तो पहले पेंट पांच कार्बन बनाना है तुम्हें, सेकेंड पोजीशन पे alkene बनाना है, एंड फिफ्थ पोजीशन पे one two three four five, fifth position पे बी आर बनाना है। तो ये हो जाएगा five bromo pent two ene. Two two dimethyl but one ene, तो ब्यूट मतलब चार कार्बन है, one ene and two two dimethyl. Two two dimethyl तो पॉसिबल नहीं है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे अगर हम दो बॉन्ड बना देते हैं तो फिर यहाँ पे पांच बॉन्ड्स बन जाएंगे। ये इसे टू कॉमा थ्री कर देते हैं, two comma three dimethyl but one ene का स्ट्रक्चर देखो, वो तो पॉसिबल ही नहीं था। तो ये वन टू थ्री फोर, तो ये two comma three dimethyl but one ene हो जाएगा। आइसोमर्स पे आते हैं simple. Write the structural isomers of C four H eight. C four H eight alkene है, यहाँ पे तुम डबल बॉन्ड बना सकते हो या फिर रिंग भी बना सकते हो। जो साइक्लो alkanes होते हैं, साइक्लो alkane का भी formula C N H two N होता है, alkenes का भी formula C N H two N होता है। डीबी कैलकुलेट कर सकते हो, डीबी इसकी वन आ जाएगी, एंड डीबी वन जब आ रही है तो इसका मतलब है कि यहाँ पे या इधर एक डबल बॉन्ड होगा या फिर एक रिंग होगी। तो पहले हम डबल बॉन्ड्स बना लें, तो चार कार्बन है, चार कार्बन की चेन बना लो पहले, दो चेन पॉसिबल है, डबल बॉन्ड यहाँ पे दो जगह पे लगा सकते हो एंड यहाँ पे एक ही जगह पे लगा सकते हो, तो ये तीन चेन वाले बन गए। फिर रिंग में सबसे छोटी रिंग से शुरू करते हैं, तीन कार्बन की रिंग होती है, एक कार्बन बचा हुआ है, और या फिर ये चार कार्बन की रिंग। तो ये टोटल फाइव स्ट्रक्चरल आइसोमर्स इसके बन जाएंगे, तीन रिंग एंड दो साइक्लिक, तीन ए साइक्लिक एंड दो साइक्लिक। सी फाइव एच टेन में सिमिलरली एक बार खुद से ट्राई करो, चेन आइसोमर्स बनाओ पहले, तो ये ए साइक्लिक बनाओ एंड देन साइक्लिक ड्रॉ करने की ट्राई करो। स्टॉप कर लो वीडियो को और एक बार ड्रॉ करके देखो बना पा रहे हो क्या। तो सबसे पहले जब हम चेन वाले बनाएंगे तो फाइव मेंबर्ड एटम, फाइव मेंबर्ड ये बना लेते हैं। तो एक तो नॉर्मल पेंटेन है, आइसोपेंटेन है, नियोपेंटेन है, बट नियोपेंटेन में कहीं डबल बॉन्ड नहीं बना सकते। डबल बॉन्ड बना दोगे तो कार्बन के पास पांच बॉन्ड्स बन जाएंगे जो कि गलत हो जाएगा, तो दो ही स्ट्रक्चर को यूज़ करना पड़ेगा। डबल बॉन्ड यहाँ पे दो पोजीशन है जहाँ पे कि तुम डबल बॉन्ड बना सकते हो, और यहाँ पे तीन अलग-अलग पोजीशंस हैं जहाँ पे कि डबल बॉन्ड बना सकते हो। तो पांच तो ए साइक्लिक बन गए। फिर साइक्लिक पे सबसे छोटी रिंग से शुरू कर रहे हैं, अगेन थ्री मेंबर्ड रिंग से शुरू किया है, तो दो कार्बन बचे हुए हैं, दोनों कार्बन को एक साथ लगा सकते हो या फिर दोनों कार्बन को अलग-अलग जगह पे लगा सकते हो, या फिर दोनों कार्बन को इथाइल बना के लगा सकते हो। तीन तरीके हो गए। फिर फोर मेंबर्ड रिंग पे एक ही कार्बन बचा है, कहीं भी लगाओ, एंड देन फाइव मेंबर्ड रिंग पे एक। तो देख सकते हो कि पांच ए साइक्लिक एंड पांच cyclic, total ten structural isomers बन गए। एंड इसमें फाइव है। ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, alkenes के साथ क्या है, alkenes जो है वो स्टीरियो आइसोमेरिज्म भी शो कर सकते हैं एंड स्पेशली ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, क्योंकि डबल बॉन्ड के अबाउट जो रोटेशन है वो रेस्ट्रिक्टेड है। जैसे हम सिंगल बॉन्ड में बात करते हैं, सिंगल बॉन्ड में वो रोटेशन हो रही थी जिसकी वजह से कन्फर्मेशंस बन रहे थे, लेकिन यहाँ पे कोई रोटेशन नहीं हो रही है। ये डबल बॉन्ड के अबाउट रोटेट करके इधर नहीं आ जाएगा, ये कन्वर्जन नहीं है खुद से, है ना, ये रोटेशन पॉसिबल नहीं है यहाँ पे, ये दोनों अलग-अलग स्ट्रक्चर्स हैं। The restricted rotation of atoms or groups around the doubly bonded carbon atoms give rise to different geometries of such compounds. अब ये रोटेशन तो नहीं कर सकता है, तो ये अलग स्ट्रक्चर है। देख सकते हो यहाँ पे मिथाइल और मिथाइल सेम साइड पे प्रेजेंट है, इन्हें हम सिस कहते हैं। जब सेम ग्रुप्स सेम साइड रहते हैं तो उन्हें सिस कहते हैं, एंड जब ये ऑपोजिट साइड है तो इन्हें ट्रांस कहते हैं। अब ये घूम कर इधर नहीं आ सकता है, तो ये दोनों अलग-अलग स्ट्रक्चर है, इनके बॉइलिंग पॉइंट्स, मेल्टिंग पॉइंट्स सब कुछ अलग रहते हैं। जब सेम साइड रहता है तो इसे सिस कहते हैं, एंड जब ऑपोजिट साइड रहता है तो इसे ट्रांस कहते हैं। तो एक सिस ब्यूट टू इन है एंड ट्रांस ब्यूट टू इन है। तो ब्यूट टू इन में दो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स पॉसिबल हैं। <clears throat> ऐसा जरूरी नहीं है कि सारे के सारे डबल बॉन्ड्स पे ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म हो ही। फॉर एग्जाम्पल जैसे प्रोपीन है, एक सिंपल सा क्वेश्चन देखते हैं, can propene exhibit geometrical isomerism?
प्रोपीन है ऐसा, यहाँ पे हम सिस ट्रांस बना सकते हैं क्या? कैसे बनाएँगे सिस और ट्रांस? जैसे प्रोपीन है C H three C H double bond C H two. अब इस डबल बॉन्ड के अबाउट अगर देखें तो इधर तो दो दो सेम एटम हो गया ना, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन हो गया। तो अब तुम हाइड्रोजन और हाइड्रोजन को चेंज क्या करोगे? कोई डिफरेंट स्पेस में कोई ओरिएंटेशन चेंज ही नहीं होगी। एंड देयरफॉर ये जो प्रोपीन है this can not exhibit geometrical isomerism. तो यही चीज़ तुम्हें देखनी है कि अगर कोई एटम पे दो सेम ग्रुप जुड़ जाते हैं, है ना, तो फिर वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म एग्जिबिट नहीं कर पाएगा, और अगर डिफरेंट ग्रुप्स हैं तो फिर वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म एग्जिबिट करेगा। जैसे ये JEE Main 2021 का क्वेश्चन है, <clears throat> which of the following molecules does not show stereo isomerism. इसके पहले हम इस क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following compound shows geometrical isomerism. Geometrical isomerism मतलब हमें डबल बॉन्ड, जैसे इनके स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करते हैं, ए क्या है, ए है पेंट टू ईन, तो पेंट बनाया, टू ईन बनाया एंड टू मिथाइल बनाया। अब देखो इस कार्बन पे दो दो मिथाइल सेम ग्रुप्स जुड़े हुए हैं डबल बॉन्ड के अक्रॉस, एंड देयरफॉर ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नहीं शो कर सकता है। बी में अगेन पेंट टू ईन है, four methyl, one two three four, four methyl pent two ene है। अब यहाँ पर डिफरेंट ग्रुप्स जुड़े हुए हैं, एक हाइड्रोजन है, मिथाइल है, तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन को सेम साइड भी रख सकते हो, जैसे अभी डिफरेंट साइड है तो ये ट्रांस कह सकते हो इसे, तो ये शो कर रहा है। सी एंड डी ऑप्शंस को अगर देखें, four methyl pent one ene है, तो पेंट वन ईन में तो इधर दो हाइड्रोजन आ गए, तो ये नहीं करेगा शो। एंड डी में two methyl pent one ene है, अगेन पेंट वन ईन आ गया तो फिर से ये शो नहीं करेगा। तो ऑप्शन क्या बचता है, ऑप्शन बी। तुम्हें यहाँ पे बताना है कि जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म में अब दोनों चीजें आ जाएँगी, तुम्हें कायरल कार्बन भी देखना पड़ेगा एंड डबल बॉन्ड के अबाउट ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म भी देखना पड़ेगा, मतलब optical isomers and geometrical isomers both. जैसे हम ए वाले स्ट्रक्चर पे आते हैं, डज नॉट अगेन पूछा है, three four dimethyl hex three ene, तो हेक्स थ्री ईन हेक्स बनाया, एक दो तीन थ्री ईन बना दिया एंड थ्री एंड फोर पे डबल बॉन्ड बना दिया। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ग्रुप्स अलग अलग है, मिथाइल इथाइल मिथाइल इथाइल, तो ये शो करेगा। बी में three methyl hex one ene है, अगेन हेक्स वन ईन बनाया, वन टू थ्री पे मिथाइल लगा दिया, तो ये ज्योमेट्रिकल तो शो नहीं करेगा, ये क्या शो करेगा, इसके पास कायरल सेंटर है, इस कार्बन पे चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए, एक मिथाइल है, विनाइल है, प्रोपाइल है, हाइड्रोजन है, तो ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। थर्ड ऑप्शन जो है this is three ethyl hex three ene.
हेक्स थ्री इन बनाया, थ्री पे इथाइल लगा दिया, देख सकते हो कि डबल बॉन्ड है, इस कार्बन पे दो दो इथाइल लगे हुए हैं, तो ये ना ही ज्योमेट्रिकल शो करेगा ना ही ऑप्टिकल शो करेगा, क्योंकि कोई कायरल सेंटर भी नहीं है इसके पास। थर्ड ऑप्शन में अगेन हेक्स वन इन है, तो ज्योमेट्रिकल तो ये शो करेगा नहीं, एक दो तीन फोर पे मिथाइल लगा हुआ है तो ये कायरल है, तो ये ऑप्टिकल शो करेगा। ये कुछ भी शो नहीं करेगा, तो C will be the correct answer, answer जो कि does not show stereo isomerism, क्योंकि स्टीरियो आइसोमेरिज्म बोला है तो तुम्हें दोनों चीज़ें ही देखनी पड़ेंगी, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म एंड साथ में ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। ये alkenes की स्टेबिलिटी के ऊपर हम कमेंट कर रहे हैं कि alkenes की स्टेबिलिटी कैसे देखते हैं। तो ये तीन फैक्टर्स हैं जैसे कि alkenes की स्टेबिलिटी पे हम कमेंट कर सकते हैं। Alkenes are stabilised by conjugation या रेजोनेंस कह सकते हो, hyper conjugation and lack of steric hindrance. Conjugation मतलब कोई alkene है, मतलब पाई बॉन्ड है, pi bond next to a lone pair है और पाई बॉन्ड है, कोई कार्बोनिल ग्रुप भी उसे स्टेबलाइज कर सकता है या लोन पेयर स्टेबलाइज कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मानो एक ऐसा डबल बॉन्ड है और एक ऐसा डबल बॉन्ड है, इन दोनों डबल बॉन्ड्स में से हमें बताना है कौन सा alkene ज़्यादा स्टेबल है। तो इस ये जो alkene है this is conjugated, double bond single bond double bond, resonance में जाके तुम देख सकते हो रेजोनेंस वाले one-shot में, तो वहाँ पे ये जो डबल बॉन्ड है ये कॉन्जुगेटेड है, एंड जब कॉन्जुगेटेड होगा तो ये ज़्यादा स्टेबल होगा। अगर हम रिलेटिव स्टेबिलिटी की बात करें तो कॉन्जुगेटेड alkenes सबसे ज़्यादा स्टेबल रहेंगे, एंड वो कॉन्जुगेशन कैसा भी हो सकता है। जैसे ये सिंपल स्ट्रक्चर लिया एंड ये कॉन्जुगेशन हमने ऑक्सीजन के साथ कर दिया लेट्स, तो ये जो लोन पेयर है this lone pair can also stabilise it. तो अगर कॉन्जुगेटेड alkene है तो वो ज़्यादा स्टेबल रहेगा। सेकेंड क्राइटेरिया जो है वो है हाइपर कॉन्जुगेशन का। तो हाइपर कॉन्जुगेशन alkene में कैसे होता है वो समझने के लिए हम एक प्रोपीन का एग्जाम्पल लेते हैं। कंसिडर प्रोपीन। प्रोपीन का स्ट्रक्चर अभी हम डिस्कस कर रहे थे, C H three C H double bond C H two है। इसमें अगर तुम कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन देखोगे तो हाइब्रिडाइजेशन इस कार्बन की एस पी टू है, ये भी कार्बन एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, एंड ये जो कार्बन है ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है। एस पी टू के अबाउट जो शेप होता है वो प्लेनर है। हम अभी इसे इस प्लेनर शेप में ड्रॉ कर रहे हैं। इधर तो हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन है, एंड यहाँ पे है सी एच थ्री और एक हाइड्रोजन। अब देखो ये जो डबल बॉन्ड है, इस डबल बॉन्ड पे ये एल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, डबल बॉन्ड पे एल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, और ये जो एल्काइल है, इस एल्काइल का जो सी एच बॉन्ड है, ये सी एच बॉन्ड इसके पाई स्टार के साथ, इसके पास यहाँ पे जो पाई स्टार है, इस पाई स्टार के साथ ओवरलैप कर सकता है। अगेन वहाँ पे तुम हाइपर कॉन्जुगेशन में जाके देखोगे, थोड़ा सा हमने डिस्कशन किया था कि जो सी एच है सिग्मा टू पाई स्टार है ना, यहाँ पे जो डोनेशन है ये किसके बीच में, सिग्मा टू पाई स्टार में है।
एंड जब सिग्मा टू पाई स्टार ये डोनेशन करेगा तो ये बेसिकली इस alkene को स्टेबलाइज कर देगा by a kind of conjugation, partial conjugation कह सकते हो। जैसे यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है, जो alkene से लगा हुआ एल्काइल ग्रुप है बस वही उसे स्टेबलाइज कर सकता है। ये हम कुछ फॉल्स रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स से समझते हैं इसे। तो ये डबल बॉन्ड इधर बन गया, दो हाइड्रोजन है, एक H plus बन रहा है और ये नेगेटिव चार्ज आ रहा है। इस तरह से बाकी जो दो हाइड्रोजन है, क्योंकि इस सिंगल बॉन्ड के अबाउट तो रोटेशन अलाउड है, तो ये दोनों हाइड्रोजन भी हाइपर कॉन्जुगेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे three C H hyper conjugation हो जाएगा। एंड हाइपर कॉन्जुगेशन के नंबर जितने ज़्यादा हो जाएंगे उतना ही ज़्यादा वो स्टेबल हो जाएगा। ये ध्यान रखना है कि alkene के पास जो खुद का हाइड्रोजन है वो तो उसके परपेंडिकुलर है पाई स्टार के, तो वो उसे स्टेबलाइज नहीं करेगा। alkene से जो एल्काइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, जो सब्सटीट्यूटेड है एल्काइल ग्रुप, वो उसे स्टेबलाइज करेगा। तो यहाँ पे जो सी एच थ्री है ये सब्सटीट्यूटेड alkene कहेंगे, इसे हम कहेंगे मोनो सब्सटीट्यूटेड alkene. तो ऐसे ही अगर इसकी सब्सटीट्यूशन बढ़ा दें, फॉर एग्जाम्पल ये कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, इस पे जितनी ज़्यादा सब्सटीट्यूशन हो जाएगी, जैसे मानो कि सब चारों हाइड्रोजन है, तब तो ये सबसे कम स्टेबल है, है ना। अभी अगर हमने किसी एक हाइड्रोजन की जगह पे जैसे सी एच थ्री रखा था, तो यहाँ पे एक एल्काइल ग्रुप ये मोनो सब्सटीट्यूटेड हो गया। एंड यहाँ पे थ्री, अगर हम नंबर ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन लिखें, नंबर ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन, तो ये ज़ीरो शो करेगा, ये तीन हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा। अगर एक और हाइड्रोजन लगा देते हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ पे six C H hyper conjugation हो जाएगी। अब ये सिस है, ट्रांस देख सकते हो, ट्रांस जो है वो इससे सिस से भी ज़्यादा स्टेबल रहता है, यहाँ पे भी सिक्स हाइपर कॉन्जुगेशन हो जाएगी। ट्रांस ज़्यादा स्टेबल क्यों है? क्योंकि ये जो बल्कि ग्रुप्स हैं, जो थर्ड पॉइंट है, लैक ऑफ स्टेरिक हिंड्रेंस, यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस कम है और ये जो बड़े बड़े ग्रुप्स हैं, ये बड़े बड़े ग्रुप्स ज़्यादा रिपेल करेंगे और रिपेल करेंगे तो इसकी स्टेबिलिटी को कम कर देते हैं। ये दोनों डाई सब्सटीट्यूटेड हैं। फिर हम डाई सब्सटीट्यूटेड में एक और एग्जांपल देख सकते हो कि जब सी एच थ्री और C H three same side पे रहते हैं तो ये थोड़ा ज़्यादा स्टेबल रहता है, ये हम थोड़ा याद रख लेंगे अभी। एंड यहाँ पे भी six C H hyper conjugation होंगे। फिर ट्राई सब्सटीट्यूटेड, जब तीन सी एच थ्री ग्रुप लग जाएं ये भी सी एच थ्री है, ये भी सी एच थ्री है, इधर हाइड्रोजन है तो यहाँ पे नाइन हाइपर कॉन्जुगेशन हो जाएँगे। एंड जब चारों सी एच थ्री लग जाएँगे तो फिर एक और सी एच थ्री है तो फिर वहाँ पे बारह हाइपर कॉन्जुगेशन हो जाएँगे। इधर भी सी एच थ्री एंड इधर भी सी एच थ्री है तो यहाँ पे ट्वेल्व हाइपर कॉन्जुगेशन हो जाएँगे। इधर जा रहे हैं नंबर ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन जैसे जैसे इंक्रीज हो रहा है, जैसे ये मोनो सब्सटीट्यूटेड, ये तीनों ही डाई सब्सटीट्यूटेड हैं एंड ये ट्राई सब्सटीट्यूटेड है एंड ये टेट्रा सब्सटीट्यूटेड है। जैसे जैसे सब्सटीट्यूशन बढ़ रही है, ये मोनो सब्सटीट्यूटेड है, मोनो सब्सटीट्यूटेड सबसे कम स्टेबल है, उससे भी कम इथीन है, फिर डाई सब्सटीट्यूटेड, फिर tri substituted, then tetra substituted. तो इधर जाने पे स्टेबिलिटी ऑफ alkene इंक्रीज होती है। तो बहुत ही सिंपल सा काम है, तुम्हें बस ये देखना है कि डबल बॉन्ड कितना ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड है। फॉर एग्जांपल जैसे मानो कि इन दोनों डबल बॉन्ड्स में अगर हम कंपेयर करें, इस डबल बॉन्ड एंड इस डबल बॉन्ड में कि कौन सा डबल बॉन्ड ज़्यादा स्टेबल होगा, तो ये ट्राई सब्सटीट्यूटेड है, तीन एल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं एंड इस डबल बॉन्ड से दो एल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं, तो ये ज़्यादा स्टेबल है। सिमिलरली किसी और जगह पे हम देखते हैं, इस डबल बॉन्ड एंड इस डबल बॉन्ड में अगर कंपेयर करें तो ये अगेन ट्राई सब्सटीट्यूटेड है एंड ये मोनो सब्सटीट्यूटेड है, तो ये ज़्यादा स्टेबल डबल बॉन्ड हो जाएगा। तो alkenes की स्टेबिलिटी हम <clears throat> सबसे पहले तो हमने रेजोनेंस या कॉन्जुगेशन से देखा एंड then हम हाइपर कॉन्जुगेशन से जहाँ पे कि हम सब्सटीट्यूएंट्स देख रहे हैं कितने सब्सटीट्यूएंट्स जुड़े हुए हैं, एंड then हम लैक ऑफ स्टेरिक हिंड्रेंस मतलब जैसे सिस ट्रांस वगैरह में हम देखते हैं तो हम बता सकते हैं alkenes की स्टेबिलिटी। इसके बाद हम आते हैं प्रिपरेशन ऑफ alkanes पे। फर्स्ट जो मेथड है प्रिपरेशन का, this is from alkynes. Alkynes के साथ ऐसा हमने alkane जैसे देख सकते हो एच टू पी डी की रिएक्शन लिखी हुई है, बट एच टू पी डी के साथ हमने पढ़ा था कि alkynes के साथ alkane बन जाता है, बट अभी हमें alkene बनाना है तो वहाँ पे हमें जो पैलेडियम यूज़ करते हैं उस पैलेडियम की रिएक्टिविटी को कम करना पड़ता है, उसे हम पॉइजन करना कहते हैं कि पॉइजन करना है पैलेडियम को। Alkynes on partial reduction with calculated amount of dihydrogen in the presence of palladized charcoal partially deactivated with poisons like sulfur compounds और quinoline. तो H two P D, P D charcoal भी लिखा हुआ रह सकता है, बी एस ओ फोर की जगह पे कार्बन भी रह सकता है, एंड विथ क्विनोलिन। तो इसके साथ जब हम रिएक्शन करवाएँगे तो फिर ये alkyne को रिड्यूस करके क्या बना देगा, दिस इज alkyne, और ये रिड्यूस करके बन जाएगा alkene. और यहाँ पे जो alkene मिलता है हमें, वो अगर वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर सकता है तो फिर वो सिस alkene मिलेगा।
क्योंकि जो दो हाइड्रोजन है वो दोनों हाइड्रोजन सेम साइड से जुड़ जाते हैं और सेम साइड से जुड़ जाएंगे तो जो आर एंड आर प्राइम है ये दोनों ऊपर चले गए हैं, तो इससे ये alkene सिस alkene मिलेगा। Alkenes thus obtained are having cis geometry. However, alkynes on reduction with sodium in liquid ammonia, अगर सोडियम और लिक्विड अमोनिया यूज कर रहे हैं तब जो alkene मिलेगा ये alkene ट्रांस alkene होगा। जैसे मानो कि सिंपल सा रिएक्शन देखते हैं, ये ब्यूट टू आइन है, अब इस ब्यूट टू आइन के साथ तुम दोनों चीज़ें बना सकते हो, तुम सिस ब्यूटीन भी बना सकते हो एंड ट्रांस ब्यूटीन भी बना सकते हो। अगर तुम्हें सिस बनाना है तो फिर हम H two P D carbon quinoline वगैरह यूज़ कर लेंगे, एंड अगर तुम्हें ट्रांस बनाना है तो N A dissolved in sodium dissolved in liquid ammonia, जिसे हम बर्च रिडक्शन भी कहते हैं एक्चुअली, तो ये यूज़ कर सकते हो। अगर ट्रिपल बॉन्ड ऐसा है, टर्मिनल alkene है अगर, तो टर्मिनल alkyne में फिर यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि ये तो जब डबल बॉन्ड बनेगा तो ये सिस ट्रांस शो नहीं करेगा। टर्मिनल alkynes के साथ हम N A N H three use नहीं करते हैं ज़्यादा, ये ध्यान रखना है। तो हम यहाँ पे एच टू लिंडलार कैटलिस्ट, ये जो कॉम्पोजिशन है P D P S O four quinoline, Lindlar catalyst कहते हैं, तो लिंडलार्स कैटलिस्ट यूज़ करेंगे अगर, तो ये alkene बन जाएगा। अभी हम देखेंगे कि टर्मिनल alkynes के साथ सोडियम यूज़ क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि वो टर्मिनल alkynes के साथ रिएक्शन कर लेता है। तो ये तो एक तरीका था। सेकंड वे है फ्रॉम एल्काइल हैलाइड्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है प्रिपरेशन का, इससे काफ़ी क्वेश्चंस वगैरह भी आते हैं। Alkyl halides on heating with alcoholic potash, potassium hydroxide dissolved in alcohol, मतलब मोस्टली इथेनॉल यूज करते हैं, से इथेनॉल, तो इथेनॉल के साथ मतलब इथाइल अल्कोहल है, इस इथाइल अल्कोहल के साथ ओ एच माइनस प्रेजेंट है, है ना, इथाइल अल्कोहल ओ एच माइनस के साथ थोड़ी एसिड बेस रिएक्शन हो जाती है, ज़्यादा नहीं होती, एंड देयरफॉर ये बन जाता है E T O minus ethoxide and H two. तो ये जो इथॉक्साइड माइनस बन रहा है, ये ethoxide ion E T O minus यहाँ पे रिएक्शन करता है एंड ये इसे alkene बना देगा। ये है यहाँ पे रिएक्शन की मैकेनिज्म बहुत सिंपल है। अगर हम मैकेनिज्म का डिस्कशन करें तो देख सकते हो कि यहाँ पे ये एक्स है और यहाँ पे एक हाइड्रोजन है। ये जो ई टी ओ माइनस बना है, ये ई टी ओ माइनस इस बीटा हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करता है। हैलोजन से जो कार्बन डायरेक्टली अटैच्ड है इसे अल्फा कार्बन कहते हैं एंड इसके नेक्स्ट कार्बन को बीटा कार्बन कहते हैं। तो ई टी ओ माइनस इस हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन कर रहा है, ये डबल बॉन्ड बनेगा एंड यहाँ से ये जो एक्स है ये डिपार्ट कर जाएगा, तो ये इससे ऐसा डबल बॉन्ड बन जाएगा, है ना। थोड़े हम पॉइंट्स पढ़ते हैं फिर हम और एक्सप्लेनेशन देखते हैं इनकी। वापस से देख लो एक बार, ई टी ओ माइनस इस हाइड्रोजन पे अटैक कर रहा है, बीटा हाइड्रोजन पे, दोनों तरफ ही बीटा पोजीशन है, इधर भी बीटा पोजीशन है, इधर वाले के साथ भी रिएक्शन कर सकता है, उससे भी प्रोडक्ट बनता है। अभी हम रिएक्शन में देखते हैं एक बार और, ऐसा रिएक्शन कर देते हैं अभी इसे हम।
ये रिएक्शन लिया है तो अभी हमारे पास सिमेट्रिकल है ये पोजीशन, अनसिमेट्रिकल alkene के साथ हम आगे देखेंगे अभी। तो अभी दोनों तरफ ही सेम बीटा पोजीशन है, किसी भी बीटा हाइड्रोजन को हटा सकते हो, तो किसी भी बीटा हाइड्रोजन को हटाओगे तो एक ही alkene अभी बन रहा है बस ये है ना, इसे हम सिमेट्रिकल alkene कहते हैं। इसे symmetrical alkene. Alkyl halides on heating with alcoholic potash hydroxide dissolved in alcohol eliminate one molecule of halogen acid. तो यहाँ से हैलोजन एसिड एलिमिनेट हो गया, ETO माइनस इस हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन कर रहा है, ETO माइनस इस हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन कर रहा है और X भी डिपार्ट हो रहा है, H और X डिपार्ट हो रहा है। This reaction is known as dehydrohalogenation. क्यों डीहाइड्रोहेलोजनेशन कह रहे हैं? क्योंकि एक हाइड्रोजन और एक हैलोजन यहाँ से डिपार्ट कर रहा है, तो इसे हम डीहाइड्रोहेलोजनेशन कहते हैं। This is an example of beta elimination. Beta elimination क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ से जो हाइड्रोजन है वो बीटा पोजीशन का एलिमिनेट होता है। Nature of halogen atoms and the alkyl group determine the rate of reaction. Rate of reaction, iodine का रिमूवल सबसे फास्ट होता है। अगर यहाँ पे आयोडीन लगा हुआ रहेगा तो वो सबसे फास्ट एलिमिनेट होगा, then bromine, then chlorine. Chlorine के साथ रिएक्शन ज़्यादा नहीं करते हैं। While for alkyl groups it is tertiary, secondary and primary. Tertiary के साथ रिएक्शन सबसे फास्ट होगी, एलिमिनेशन जो है, अगर टर्शरी हैलाइड है then secondary halide, then primary halide. तो वो तो सिमेट्रिकल alkene, वहाँ पे जो हैलाइड था, सॉरी, ये यहाँ पे दोनों तरफ सेम कार्बन थे, सेम ही बीटा पोजीशन था, लेकिन अब जो हैलाइड है यहाँ पे दो अलग-अलग बीटा पोजीशन है। अगर आप ध्यान दें तो जो बी आर से डायरेक्टली अटैच्ड कार्बन है, ये अल्फा है, इधर बीटा है और इधर भी बीटा है, तो ऐसे केस में दो अलग-अलग alkenes बन सकते हैं। ऐसा alkene भी बन सकता है एंड एक ऐसा alkene भी बन सकता है। अब इन दोनों के केस में अगर हम देखें तो ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा? अभी जस्ट हमने डिस्कस किया है कि जो ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड alkene है, यहाँ पे कोई रेजोनेंस तो हो नहीं रही दोनों में, तो फिर हम यही देखेंगे कि ये डाई सब्सटीट्यूटेड है एंड ये मोनो सब्सटीट्यूटेड है। यहाँ पे डबल बॉन्ड से एक ही एल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, तो जो ज़्यादा स्टेबल रहता है वही मेजर प्रोडक्ट बनता है। ये मेजर है एंड ये माइनर है। ये एक सेटजेफ रूल भी है, ज़ेटसेफ लिखते हैं, प्रोनाउंस सेटजेफ करते हैं। In dehydrohalogenation reactions the preferred product is that alkene which has the greater number of alkyl groups, क्योंकि वो alkene जो होगा वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, तो जितना ज़्यादा एल्काइल ग्रुप लगा हुआ रहेगा वो उतना ही ज़्यादा स्टेबल रहेगा। ट्रांस के साथ साथ सिस भी बन जाएगा, लेकिन ट्रांस सबसे ज़्यादा स्टेबल है, मतलब ये भी माइनर है, ये वाला जो प्रोडक्ट बन जाएगा यहाँ पे, इसके साथ साथ एक सिस भी बन रहा है, तो वो जो सिस है वो भी माइनर प्रोडक्ट बनेगा।
ट्रांस वाला मेजर, क्योंकि ट्रांस सबसे ज़्यादा स्टेबल है। ये एक्स है मानो, ये वाई है और ये जेड है। अगर ये एक्स परसेंट बन रहा है, ये वाई परसेंट बन रहा है और ये जेड परसेंट बन रहा है, तो सबसे ज़्यादा एक्स बनेगा, देन वाई, देन जेड, क्योंकि एक्स जो है वो ट्रांस है और डाई सब्सटीट्यूटेड है एक्स एंड वाई, एंड जो जेड है, सॉरी, एक्स एंड जेड जो है वो डाई सब्सटीट्यूटेड है, एंड जो वाई है वो मोनो सब्सटीट्यूटेड है, तो वो कम रहे। इसके बाद यहाँ पे देखते हैं अगेन यहाँ पे ये अल्फा पोजीशन हो गया एंड ये दोनों बीटा पोजीशन है, तो अल्कोहलिक KOH के साथ हीटिंग कर रहे हैं तो दोनों तरफ तुम डबल बॉन्ड बना सकते हो, तो अगेन सबसे ज़्यादा स्टेबल प्रोडक्ट ये बन जाएगा। सिस भी बना सकते हो यहाँ पे, ये ट्रांस है डबल बॉन्ड के अबाउट, ये सिस है, एंड फिर एक मोनो सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट भी बना सकते हो। मेजर प्रोडक्ट कौन सा होगा, ट्रांस वाला जो रहेगा वो मेजर बन जाएगा। यहाँ पे भी देख सकते हो अल्कोहलिक KOH के साथ ये अल्फा पोजीशन है, इधर बीटा है एंड इधर भी बीटा है, तो दोनों तरफ ही हम डबल बॉन्ड बना सकते हैं, मतलब C H two double bond C, B R तो यहाँ से एलिमिनेट हो गया, एच बचा हुआ है, C H, C H three है एंड सी एच थ्री है। ये तो माइनर होगा, इधर वाला जो प्रोडक्ट बनेगा वो मेजर होगा क्योंकि उसमें डबल बॉन्ड के साथ ज़्यादा एल्काइल ग्रुप्स जुड़े हुए रहेंगे। तो ये देख सकते हो कि इस हाइड्रोजन और इस बी आर को जब हटाएंगे तो C H double bond C, C H three and C H three, ये जो प्रोडक्ट बनेगा, ये नीचे वाला product this is major, and जो ये वाला प्रोडक्ट है ऊपर वाला वो माइनर प्रोडक्ट है। बहुत सिंपल सा काम है, हमें बस यही देखना है कि बीटा हाइड्रोजन को एलिमिनेट करना जब अल्कोहलिक KOH दिया हुआ है तो, एंड फिर हम ये देख लेंगे कि मेजर और माइनर प्रोडक्ट कौन सा बन रहा है। जैसे यहाँ पे देखें तो यहाँ पे ये अल्फा पोजीशन है, इधर बीटा, और ये दोनों आइडेंटिकल बीटा पोजीशन है, तो दो प्रोडक्ट्स हम बनाते हैं, एक इधर डबल बॉन्ड बन सकता है एंड एक बाहर की तरफ डबल बॉन्ड बन सकता है क्योंकि उधर भी बीटा हाइड्रोजन है। ये ट्राई सब्सटीट्यूटेड है, वो डाई सब्सटीट्यूटेड है, तो ये मेजर बन जाएगा और ये माइनर बन जाएगा। If the leaving group is bulky, अब ये एक और रूल है यहाँ पे कि अगर, अ, लीविंग ग्रुप अगर बल्की है लाइक एन आर थ्री प्लस और द अटैकिंग बेस इज बल्की, कोई भी अगर एक पार्ट अगर हम बहुत बल्की साइज का ले लेते हैं तो फिर वो जैसे यहाँ पे जब बीटा हाइड्रोजन को एलिमिनेट करना था तो इस वाले बीटा हाइड्रोजन को एलिमिनेट कर रहा था, इस वाले को नहीं एलिमिनेट कर रहा था ज़्यादा, जबकि ये जो हाइड्रोजन है ये ज़्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस पे है और यहाँ पे जो हाइड्रोजन है वो कम स्टेरिक हिंड्रेंस पे है। ये जो प्रोडक्ट, इससे जो मेजर प्रोडक्ट बनता है इसे हम जेडसेफ प्रोडक्ट कहते हैं। ये जो प्रोडक्ट है दिस इज जेडसेफ प्रोडक्ट या सेटजेफ प्रोडक्ट जो भी कहो। If the leaving group is bulky, अगर लिविंग ग्रुप का साइज बढ़ गया है, N M M E three plus है, या फिर और attacking base is bulky, the major product is the less stable alkene. ऐसे केस में हमें याद रखना है कि जैसे यहाँ पे भी अल्फा एंड बीटा पोजीशन है, अब जो लेस स्टेबल alkene है, ये वाला जो alkene है ये है मेजर प्रोडक्ट और इसे हम कहते हैं हॉफमैन प्रोडक्ट।
दूसरा प्रोडक्ट भी बनेगा, वो माइनर बनेगा। या फिर दूसरा केस क्या था, टर्ट ब्यूटॉक्साइड लिया हुआ है। जब टर्ट ब्यूटॉक्साइड लेंगे, T U B U minus K plus है ये, तो अगर बल्कि बेस लेते हैं तो बल्कि बेस कहाँ पे रिएक्शन करेगा, बल्कि बेस जो है वो कौन से हाइड्रोजन को एलिमिनेट करना चाहेगा, तुम खुद ही सोच सकते हो। अगर कोई बड़ा ग्रुप आ रहा है तो ये जो हाइड्रोजन है ये ऑलरेडी स्टेरिक हिंड्रेंस पे है, एंड ये वाला जो हाइड्रोजन है ये थोड़ा फ्रीली अवेलेबल है, यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस कम है, और अगर स्टेरिक हिंड्रेंस कम है तो ये प्रोडक्ट अगेन इधर मेजर बन जाता है, जिसे कि हम हॉफमैन प्रोडक्ट कहते हैं। साथ ही अगर फ्लोरीन रहता है, जब लिविंग ग्रुप में फ्लोरीन रहता है, रिएक्शन को फोर्स करते हैं, तब भी वो हॉफमैन प्रोडक्ट ही बनता है वैसे केस में भी। ये नेक्स्ट रिएक्शन है, विसिनल डाईहेलाइड्स के साथ भी हम alkene बना सकते हैं। जैसे जब विसिनल का मतलब है जब एडजेसेंट पोजीशन पे ब्रोमीन लगे हुए हैं, यहाँ पे एडजेसेंट पोजीशन पे ब्रोमीन लगे हुए हैं, तो जब हम जिंक के साथ हीटिंग कर रहे हैं, सी एच टू बी आर है एंड इधर भी C H two B R है, जिंक के साथ हीटिंग कर रहे हैं तो ये Z N B R two बाहर आ जाएगा और ये किस में कन्वर्ट हो रहा है, ये C H two double bond C H two में कन्वर्ट हो जाएगा, alkene बन जाएगा ये। सिमिलरली इधर भी देख सकते हो कि इस तरफ भी B R and B R यहाँ पे है, तो ये बी आर और बी आर जो है ये रिमूव कर देंगे, B R two Z N B R two बन के अलग हो जाएगा और ये डबल बॉन्ड बन जाएगा। तो बहुत ही सिंपल सा रिएक्शन है ये। ये नेक्स्ट रिएक्शन है फ्रॉम अल्कोहल्स। अल्कोहल से भी हम alkene बना सकते हैं। तो अल्कोहल्स के साथ concentrated H two S O four heating कर रहे हैं तो ये alkene बन जाएगा। अगेन रिएक्शन जेडसेव रूल को फॉलो कर रहा है, मतलब जिधर ज़्यादा स्टेबल alkene बनेगा। जैसे यहाँ पे अगर देखो तो ये अल्फा पोजीशन है, जो ओ एच जिससे जुड़ा हुआ है वो अल्फा है, एंड इसके नेक्स्ट वाला पोजीशन बीटा है। इधर भी डबल बॉन्ड एंड इधर भी डबल बॉन्ड बन सकता है, तो देख सकते हो दोनों तरफ ही डबल बॉन्ड बन सकते हैं, लेकिन ज़्यादा स्टेबल ये है तो ये बन जाएगा मेजर प्रोडक्ट। रिएक्शन की मैकेनिज्म हम थोड़ी सी डिस्कस करना चाहते हैं, क्योंकि रिएक्शन की मैकेनिज्म यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। जब ये ओ एच देख रहे हैं, हम H two S O four के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, उसी रिएक्शन को की मैकेनिज्म देख रहे हैं हम। तो एच टू एस ओ फोर जो है वो एच प्लस अल्कोहल ये एच प्लस गेन करेगा, ये बन जाता है O H two plus, and फिर ये एच टू ओ यहाँ से डिपार्ट होगा, ये alkene बन जाएगा, सॉरी ये कटायन बन जाएगा। एंड देन अब दोनों तरफ का जो बीटा हाइड्रोजन है, कोई भी बीटा हाइड्रोजन यहाँ से एलिमिनेट हो सकता है, तो ये डबल बॉन्ड बन जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है कि इस एलिमिनेशन में एक इंटरमीडिएट बनता है, और वो इंटरमीडिएट क्या है, वो इंटरमीडिएट है कार्बोकटायन। और जब अगर किसी जगह पे कार्बोकटायन इंटरमीडिएट बन रहा है तो तुम्हें काफ़ी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि दिस मे रीअरेंज, रीअरेंजमेंट हो सकती है कार्बोकटायन की। मिथाइल शिफ्ट हो सकता है, इथाइल शिफ्ट हो सकता है, फिनाइल शिफ्ट हो सकता है, तो ऐसे रीअरेंजमेंट्स कार्बोकटायन के अंदर हो सकते हैं।
जैसे यहाँ पे ओ एच टू प्लस बनेगा, है ना। इंटरमीडिएट अगर हम बनाएँ तो इंटरमीडिएट ऐसा कटायन बन रहा है, ये रीअरेंज नहीं होगा अभी क्योंकि ऑलरेडी स्टेबल है, एंड इसके बाद ये मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट बन जाएगा। यहाँ पे भी, यहाँ पे भी रीअरेंजमेंट अभी नहीं होगा, एंड ये डबल बॉन्ड इधर हम बना देते हैं, ये मेजर प्रोडक्ट बन जाएगा। रीअरेंजमेंट कब होगा, जैसे मानो कि अगर ऐसा कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है, ये OH है और इसकी रिएक्शन हम कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ कर रहे हैं। अब इस केस में अगर तुम कटायन को देखो तो जब ये OH, सबसे पहले तो ओ एच टू प्लस बना रहा है H प्लस गेन करके, एंड फिर ये एच टू ओ यहाँ से डिपार्ट कर जाएगा और ये एच टू ओ डिपार्ट करेगा, ये कटायन बन रहा है। अब ये जो मिथाइल है ये मिथाइल शिफ्ट होगा, माइग्रेशन होगी इस मिथाइल की, एंड ये डबल बॉन्ड पॉजिटिव बन गया, टू डिग्री से थ्री डिग्री कटायन बन गया, एंड देन इस बीटा हाइड्रोजन को अब हम एलिमिनेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मेजर प्रोडक्ट है वो एलिमिनेशन के बाद आएगा, ये ध्यान रखना है। तो ऐसे एलिमिनेशन हो सकते हैं यहाँ पे, एंड जो प्रोडक्ट है क्योंकि कार्बोकैटायन बन रहा है और कार्बोकैटायंस की रीअरेंजमेंट हो सकती है, तो रीअरेंजमेंट के बाद डिफरेंट प्रोडक्ट्स बन सकते हैं, जो मतलब एक्सपेक्ट कर रहे हो वो प्रोडक्ट नहीं बने। ये कुछ JEE Main के क्वेश्चन है अगेन प्रीवियस ईयर के। <coughs> जैसे कि इस फर्स्ट क्वेश्चन को देखो, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट। एक बार तुम चाहो तो वीडियो को पॉज करके और फिर पहले सॉल्व करने की ट्राई कर लो, फिर उसके बाद देखना कि मैं क्या, मेरी क्या थिंकिंग है, तुम्हारी क्या थिंकिंग रही है इसमें। Identify the correct statement for the below given transformation. तुम नोटिस करो तो यहाँ पे C two H five O minus ethoxide ion दिया हुआ है, like alcoholic K O H, and यहाँ पे है एक बल्की लिविंग ग्रुप, है ना, बिग लिविंग ग्रुप है या बल्की लिविंग ग्रुप है। अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि जब बल्की लिविंग ग्रुप रहता है तो फिर ऐसे केस में हॉफमैन एलिमिनेशन होना शुरू हो जाते हैं, जो लेस स्टेबल alkene है वो बनता है। ए को बोला है मेजर प्रोडक्ट, तो लेस स्टेबल बनना चाहिए, मतलब सी एंड डी है, एंड कैसा प्रोडक्ट होगा वो हॉफमैन प्रोडक्ट होगा, तो सी हो जाएगा इसका आंसर। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, तुम्हें बस ये देखना था ये अल्फा पोजीशन है एंड ये बीटा पोजीशन है, तुम देख लो कौन सा ज़्यादा स्टेबल है। जैसे इधर डाई सब्सटीट्यूटेड alkene बन रहा है, ये भी डाई है, एंड ये मोनो सब्सटीट्यूटेड बन रहा है, क्योंकि इस कार्बन से दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, इस कार्बन से एक हाइड्रोजन एंड ये एक एल्काइल ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो जो लेस स्टेबल alkene होगा यहाँ पे, ये जो मेजर प्रोडक्ट होगा ये लेस स्टेबल alkene रहेगा। The major product P of the given reaction is, again H plus के साथ रिएक्शन करवा रहा है, alkene बन रहा है, हमें बताना है कौन सा alkene बनेगा। क्या करना है हमें, मैकेनिज्म थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि कैसे हमें यहाँ पे प्रोसीड करना है। तो सबसे पहले हमने OH को प्रोटोनेट करेंगे तो ये ओ एच टू प्लस बन जाएगा, यहाँ पे दो मिथाइल भी है, देन ये एच टू ओ यहाँ से डिपार्ट होगा और एच टू ओ डिपार्ट होगा तो फिर ये कटायन बन गया। अब ये कटायन अभी टू डिग्री का है, लेकिन तुम देख सकते हो कि बगल में ये मिथाइल ग्रुप है, एंड ये जो मिथाइल है, ये मिथाइल अगर इधर हम माइग्रेट कर देते हैं तो इससे ये थ्री डिग्री कटायन में कन्वर्ट हो जाता है।
ये बन गया थ्री डिग्री कटायन। एंड फिर अब जो मोस्ट स्टेबल alkene है, डबल बॉन्ड यहाँ पे इस तरफ जो डबल बॉन्ड बनेगा इसके बाद बीटा हाइड्रोजन से, वो सबसे ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देख सकते हो कितना सिंपल सा क्वेश्चन आया। तुम्हें अगर थोड़ा सा भी समझ में आ रहा है कि हमें कैसे प्रोसीड करना है, एच प्लस मेजर प्रोडक्ट दिया हुआ है, ऑप्शन देख के ही पता चल रहा है कि alkene बनने वाला है क्योंकि सारे ऑप्शन alkene बना रहे हैं। रिएक्शन का इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन है तो रीअरेंजमेंट हो, हो सकते हैं और यहाँ पे हो रहे हैं क्योंकि मिथाइल है नेक्स्ट पोजीशन पे, टू डिग्री से थ्री डिग्री का कटायन में मूव कर रहा है तो वो हो जाएगा। एक बार फटाफट इस क्वेश्चन को ट्राई करो, फिर हम देखते हैं कि क्या करना है इसमें। सेम प्रोफाइल का क्वेश्चन है, ओ एच दिया हुआ है अगेन, H two S O four है। सबसे पहला काम हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस ओ एच को प्रोटोनेट करेंगे। इधर मिथाइल है, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर दिया हुआ है ये, यहाँ पे दो मिथाइल है एंड यहाँ पे ओ एच है। सबसे पहला काम क्या किया, ओ एच को प्रोटोनेट किया, तो ये बन गया ओ एच टू प्लस। फिर इस एच टू ओ को यहाँ से डिपार्ट करेंगे और ये कटायन बना देंगे इसको। ये एच टू ओ यहाँ से डिपार्ट किया, ये कटायन बन गया। एंड फिर रीअरेंजमेंट देख सकते हो, ये मिथाइल जो है ये मिथाइल इधर आ जाएगा ताकि यहाँ पे जो कटायन है ये ज़्यादा स्टेबल बन जाए। एंड देन डबल बॉन्ड, दोनों methyl tetra substituted double bond बन जाएगा। तो टेट्रा सब्सटीट्यूटेड सी में बन रहा है ना, डबल बॉन्ड के साथ मिथाइल मिथाइल एंड इधर भी मिथाइल एंड मिथाइल है। सेम प्रोफाइल का क्वेश्चन है अगेन, फटाफट तुम सोच सकते हो और इसका आंसर करने की ट्राई करो। फर्स्ट वाले ऑप्शन में अगर फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन है इसमें H three P O four alcohol लिया हुआ है, हीटिंग कर रहे हैं, प्रोटोनेट करेंगे एंड प्रोटोनेट करने के बाद जो मेजर प्रोडक्ट है ये कैसे बन जाएगा, ये जेड सेफ रूल से बनेगा, जेड से बनेगा। एंड यहाँ पे जो प्रोडक्ट है, अगर तुम इस बेस को देखो तो ये बल्कि बेस दिया हुआ है, टर्ट ब्यूटॉक्साइड आयन दिया हुआ है, और जब टर्ट ब्यूटॉक्साइड है तो यहाँ पे हॉफमैन प्रोडक्ट से ये प्रोडक्ट बनेगा। तो हॉफमैन प्रोडक्ट मतलब डबल बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगा। देखो ये अल्फा है, ये बीटा है और इधर भी बीटा पोजीशन है, ये जो कार्बन है ये भी बीटा कार्बन है, उधर डबल बॉन्ड मतलब ये एंड ये, तो क्लियरली यही सही आंसर लग रहा है यहाँ पे। देख सकते हो ये यहाँ पे जेड सब ये ज़्यादा स्टेबल प्रोडक्ट है अंदर की तरफ, एंड ये इधर ट्राई सब्सटीट्यूटेड बन रहा है और इधर मेजर प्रोडक्ट जो है वो डाई सब्सटीट्यूटेड बन रहा है। ठीक है। Which of the following is Lindlar's catalyst? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, Lindlar catalyst, palladized charcoal, partially deactivated रहना चाहिए तभी वो लिंडलार कैटलिस्ट होगा।
The major product in the following reaction is H plus के साथ हीटिंग कर रही है। क्वेश्चन हम थोड़ा दोबारा आकर एक बार देख लेंगे एटीन्थ नंबर को, नाइनटीन्थ एक बार सॉल्व करने की ट्राई करते हैं। When neopentyl alcohol is heated with an acid, it slowly converted to into 85 is to 15 mixture. Neopentyl alcohol को हम हीटिंग कर रहे हैं, अगेन अल्कोहल के हीटिंग से alkene बनेगा। ये ऐसा अल्कोहल है, नियोपेंटाइल अल्कोहल है। अब इस अल्कोहल में सेम काम करना है तो मैं इस, इसको सबसे पहले प्रोटोनेट कर दिया, प्रोटोनेट कर देंगे तो ये ओ एच टू प्लस बन जाएगा। अब रिएक्शन को फोर्स कर रहा है, वैसे वन डिग्री कटायन बनता नहीं है रिएक्शंस में। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इस मिथाइल को सीधा सीधा माइग्रेट करा रहे हैं और इस एच टू ओ को यहाँ से डिपार्ट कर दे रहे हैं ताकि ये वो वन डिग्री कटायन नहीं बने, ये कटायन बन जाए। एंड फिर देख सकते हो अब alkene बनेगा तो दो alkene बन सकता है ऐसा, और एक इधर डबल बॉन्ड आ सकता है। तो जो पहला वाला alkene है वो मेजर प्रोडक्ट बन जाएगा, एंड <clears throat> तो कौन सा प्रोडक्ट बन जाएगा इसमें से, ये ए लग रहा है अगेन सही आंसर। देख सकते हो, एक तो ये ट्राई सब्सटीट्यूटेड बन रहा है और एक वो है जिसमें कि एक तरफ मिथाइल है एक तरफ इथाइल है, ये सी एच टू होगा यहाँ पे, एंड यही सही आंसर है। ओके, इसके बाद फिजिकल प्रॉपर्टीज। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज जैसा हम डिस्कस कर रहे थे, दो चीज़ें रहती हैं, एक तो रहता है, अ, बॉइलिंग पॉइंट, दूसरा रहता है सोल्यूबिलिटी। बॉइलिंग पॉइंट अगेन ये भी नॉन पोलर ही है almost, and therefore boiling point जो है वो डिस्पर्जन फोर्सेस से सीधा सीधा हमें सोचना है। साइज इंक्रीज होगी, डिस्पर्जन फोर्सेस इंक्रीज होंगे, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगी। The first three members are gases, जो लोअर मेंबर्स हैं वो सब गैसेस हैं। The next 14 are liquid and higher ones are solid. Ethene is a colourless gas with a faint sweet smell. All other alkenes are colourless and odourless, insoluble in water. Solubility कैसे देखते हैं, याद करो, लाइक डिसॉल्व्स लाइक, क्योंकि नॉन पोलर है तो फिर वाटर में सोल्यूबल नहीं होंगे, but fairly soluble in non polar solvents. Non polar है तो किसमें सोल्यूबल होंगे, नॉन पोलर में सोल्यूबल हो जाएँगे। They show a regular increase in boiling point. Increase in boiling point कैसे हो रहा है, क्योंकि साइज इंक्रीज हो रही है, एंड साइज इंक्रीज होगा तो फिर डिस्पर्जन फोर्सेस बढ़ेंगे, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। इसके बाद हम केमिकल प्रॉपर्टीज पे आते हैं, रिएक्शंस पे आते हैं हम alkenes की। केमिकल प्रॉपर्टीज में अगर हम ये समझ, समझने की सबसे पहले ट्राई करते हैं कि <clears throat> alkenes रिएक्टिव क्यों होते हैं ना। अनलाइक alkanes, जो alkenes हैं उनके काफ़ी सारे रिएक्शंस हैं, और ये जो रिएक्टिविटी है alkenes की, this is mostly because of the loosely held pi electron cloud. इनके पास जो पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, अगर आप सी सी डबल बॉन्ड देखें, जैसे C H two C H two है, तो ये जो यहाँ पे पाई बॉन्ड है, इस ये पाई बॉन्ड जो है वो लूजली हेल्ड इलेक्ट्रॉन क्लाउड है। एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है ये कार्बन, और एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है तो यहाँ पे ये ये पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके पास, ऊपर भी एक क्लाउड है पाई इलेक्ट्रॉन का, नीचे भी इलेक्ट्रॉन का क्लाउड है इसके, इस प्लेन के ऊपर एंड प्लेन के नीचे। तो ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, these pi electrons are loosely held electron clouds, and loosely held electron clouds है तो कोई भी इलेक्ट्रोफाइल, कोई पॉजिटिव चार्ज या कोई इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज अगर इसके पास आता है तो ये पाई इलेक्ट्रॉन के साथ रिएक्शन कर सकता है, और इनके साथ रिएक्शन करता है तो फिर ये एक जैसे इलेक्ट्रोफाइल कहीं ऐड कर देते हैं, लेट से हमने इलेक्ट्रोफाइल को इधर ऐड कर दिया तो इधर कार्बोकैटायंस जनरली फॉर्म हो जाते हैं। अगर न्यूट्रल आएगा तो फिर कुछ और स्पीसीज भी बन सकते हैं, लेकिन ये एक जनरल मतलब alkenes रिएक्टिव क्यों है? Alkenes are reactive because of the presence of this pi bond loosely held electron clouds की वजह से, एंड जो रिएक्शंस करते हैं वो एडिशन किसके साथ कर रहे हैं? इलेक्ट्रोफाइल्स के साथ, एंड देयरफॉर जो रिएक्शंस ये शो करते हैं alkenes, they are called electrophilic addition reactions. Generally यहाँ पे जो रिएक्शंस हैं they are called electrophilic addition reactions, मतलब 80% रिएक्शंस हमें इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शंस मिलेंगे। Alkenes are the rich source of loosely held pi electrons due to which they show addition reactions in which electro electrophiles add on to the carbon-carbon double bond to form addition products. ये हालांकि इसे हम उस कैटेगरी में नहीं ऐड कर रहे, इससे सिंपली ये एक रिडक्शन रिएक्शन है जो हमने पहले भी देखा था। डबल बॉन्ड के एच टू पी डी के साथ रिएक्शन करवाते हैं, ये दोनों ही एक्सोथर्मिक है। क्या आप सोच सकते हैं कि कौन सा रिएक्शन ज़्यादा एक्सोथर्मिक होगा? दोनों से सेम प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। अगर दोनों से सेम प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, हम ये एनर्जी डायग्राम मानो कि ड्रॉ कर रहे हैं, तो ब्यूटेन जो है वो सबसे ज़्यादा स्टेबल है। सिस और ट्रांस में ट्रांस ज़्यादा स्टेबल होता है देन सिस। तो अगर तुम स्टेबिलिटी, ये भी एच टू यहाँ भी ऐड हो रहा है, ये एनर्जी डायग्राम हमने बनाया है, इधर भी एच टू ऐड कर रहे हैं, इधर भी एच टू ऐड कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली पता चल रहा है कि जो कम स्टेबल alkene है, सिस alkene जो था उसकी एनर्जी ज़्यादा थी और उससे ज़्यादा एनर्जी रिलीज हो रही है। जिससे ज़्यादा एनर्जी रिलीज हो रही है ये भी कह सकते हो कि वो लेस स्टेबल alkene है। जैसे यहाँ पे H one and H two है, हमें बताना है कि कौन सा ज़्यादा एक्सोथर्मिक होगा, दिस इज मोर एक्सोथर्मिक। ऐसा भी कह सकते हो कि जो जब स्टेबिलिटी बढ़ती है alkenes की तो ये जो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन है ये वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी। एडिशन ऑफ हैलोजेंस, हैलोजन का एडिशन देख रहे हैं, डबल बॉन्ड के साथ बी आर टू जब हम ऐड करेंगे तो इस पे बी आर एंड बी आर, जहां पे भी डबल बॉन्ड दिख रहा है उस डबल बॉन्ड के साथ हम ब्रोमीन एंड ब्रोमीन ऐड कर सकते हैं। तो ये ब्रोमीन का एडिशन है इसका। जैसे मानो कि किसी भी जगह पे अगर डबल बॉन्ड है, साथ ही यहाँ पे तुम थोड़ा सा <clears throat> बी आर टू के साथ जब हम एडिशन करते हैं तो ये जो एडिशन होती है ये एंटी एडिशन होती है। एंटी एडिशन का मतलब है कि ब्रोमीन जो है वो अगर एक ब्रोमीन को हमने बाहर बनाया तो दूसरे ब्रोमीन को हम अंदर बना देंगे, इस तरह की एडिशन करेंगे। जैसे मानो कि सिस ब्यूटूइन है तो हम एंटी एडिशन कर रहे हैं, एक ब्रोमीन को बाहर बना रहे हैं सेम कार्बन की स्केलेटन पे एंड एक ब्रोमीन को अंदर बना रहे हैं।
ये तो मीजो कंपाउंड बन गया था, ये जो कंपाउंड है ये रेसमिक बन जाएगा। जब भी अकायरल है स्टार्टिंग मटेरियल एंड जो फाइनल प्रोडक्ट है अगर वो कायरल बन रहा है तो वो रेसमिक बन जाएगा। तो ये सिंपल सा हमें ध्यान रखना है। सी सी एल फोर में तो ब्रोमीन जुड़ जाएगा, जैसे मानो कि ये डबल बॉन्ड है, यहाँ पे भी दोनों जगह पे ब्रोमीन जुड़ जाएगा, यहाँ पे भी ब्रोमीन जुड़ जाएगा एंड इधर भी ब्रोमीन जुड़ जाएगा, तो ये कायरल बन रहा है तो ये प्लस माइनस बन जाएगा आगे। लेकिन अगर B R two H two O use करते हैं रिएक्शन में, जैसे मानो कि ये डबल बॉन्ड लिया और अभी हम ब्रोमीन के साथ एच टू ओ यूज़ कर रहे हैं, सी सी एल फोर सॉल्वेंट नहीं है, अगर सॉल्वेंट कुछ और है तो ऐसे केस में, या फिर एच ओ बी आर भी रिएक्शन में लिखा हुआ रह सकता है, तो ऐसे केस में O H minus and B R plus imagine करके आप स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हो। एक तरफ बी आर जुड़ जाएगा एंड एक तरफ ओ एच जुड़ जाएगा। रिएक्शन की मैकेनिज्म क्या है? रिएक्शन में सबसे पहले तो ये ब्रोमोनियम आयन बनाता है, जो ब्रोमीन है इसके साथ रिएक्शन करके, पाई बॉन्ड जो है ये इस ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करता है पहले, एंड यहाँ पे ये ब्रोमोनियम आयन बन जाता है। एंड फिर एच टू ओ जो है वो H two O back side attack करता है इस पर, जहाँ पे स्टेबल कार्बोकैटायन बनना हो, बन, बनने वाला रहेगा उधर ही ज़्यादा चांस है वैसे अटैक करने का। एंड ये ओ एच जुड़ गया इधर, ओ एच टू प्लस बनता है, फिर एक एच प्लस हटा देंगे, इधर ही लिख दे रहा हूँ मैं एक ही स्टेप में, तो ये ओ एच बन जाएगा। है, तुम इसे simply O H minus and B R plus मान के ऐड कर सकते हो। जैसे मानो कि ये है तो B R two H two O add करना है, तो मैं अब यहाँ पे सोचना पड़ेगा कि कहाँ पे ओ एच ऐड करना है, कहाँ पे बी आर ऐड करना है। हमने बताया कि एच ओ बी आर मान लो इसे, एंड जैसे हम पहले एडिशन रिएक्शंस में हम क्या करते हैं, जहाँ पे कि स्टेबल कटायन बन, जैसे यहाँ पे टू डिग्री कटायन बनने वाला है तो यहाँ पे ओ एच माइनस ऐड कर दें, जिधर कटायन स्टेबल बनेगा उधर नेगेटिव चार्ज को ऐड कर दो और इधर बी आर को ऐड कर दो, तो इससे तुम्हें प्रोडक्ट दिख जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है कि जो भी सॉल्वेंट यूज़ कर रहे हैं उसके हिसाब से अगर वो H two O, C S three O H इस तरह का कोई सॉल्वेंट है, यही रिएक्शन अगर B R two and C S three O H के साथ करवाते हैं तो फिर ये ओ सी एस थ्री जुड़ता, C S three O minus के जैसा इसे सोच लो थोड़ा और इसे इस तरफ ऐड कर दो। हालाँकि रिएक्शन मैकेनिज्म थोड़ी डिफरेंट है, ऐसा ब्रोमोनियम आयन फॉर्म हो रहा है, साइक्लिक ब्रोमोनियम आयन रहता है जो कि फिर फर्दर रिएक्शन होती है उसमें। तो बहुत ही सिंपल रिएक्शन है, अगर B R two C C L four दिया हुआ है तो ब्रोमीन एंड ब्रोमीन जोड़ देंगे, and B R two H two O दिया हुआ है तो फिर B R and O H जोड़ देंगे। एंड एडिशन, ये जो हेलोजन के एडिशंस हैं ये क्या होते हैं, ये एंटी एडिशन होते हैं। एंटी वे में एक ब्रोमीन बाहर बन रहा है तो एक ब्रोमीन उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में जुड़ेगा। एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स, अब यहाँ पे एच बी आर का एडिशन कर रहे हैं, मैकेनिज्म समझ सकते हो थोड़ी सी इस रिएक्शन की। अगेन ये डबल बॉन्ड है जैसे, तो एच बी आर में सबसे पहले एच प्लस जुड़ेगा क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे, तो इसे पॉजिटिव चार्ज चाहिए रिएक्शन करने के लिए। हाइड्रोजन जुड़ गया, लेट से इधर हाइड्रोजन जुड़ गया है या किसी भी तरफ, जैसे प्रोडक्ट में हाइड्रोजन इधर जोड़ा है। अभी सिमेट्रिकल एल्कीन हमने लिया है, किसी भी तरफ आप हाइड्रोजन जोड़ सकते हैं, तो इधर कटायन बन जाएगा क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन तो इस हाइड्रोजन के साथ चले गए बॉन्ड बनाने के लिए, तो इस कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी होगी। फिर बी आर माइनस इस पर अटैक करता है तो ये बी आर जुड़ जाएगा। इंटरमीडिएट क्या है इस रिएक्शन की? इंटरमीडिएट है कार्बोकटायन।
इंटरमीडिएट जो है इस रिएक्शन में this is a carbocation. And again careful रहना है हमें, क्योंकि अगर कार्बोकटायन इंटरमीडिएट बन रहा है तो फिर ऐसे स्ट्रक्चर्स में रीअरेंजमेंट्स हो सकते हैं। रेट ऑफ रिएक्शन की बात करें तो एच आई सबसे फास्ट रिएक्शन करेगा, then H B R, then H C L. अब अगर वो तो सिमेट्रिकल alkene था, अगर अनसिमेट्रिकल alkene है, जैसे ये alkene है, अगेन हमें एच बी आर ऐड करना है, एनहाइड्रस रहता है H plus, actually, anhydrous condition में हमें एच प्लस शो नहीं करना चाहिए, कर भी सकते हो H plus B R minus बना के प्रोडक्ट बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो इधर अब देखो अनसिमेट्रिकल है तो हाइड्रोजन को तुम अलग अलग जगह लगाओगे तो अलग अलग कटायन बन जाएंगे। जैसे अगर हाइड्रोजन को यहाँ पे लगाते हैं तो कटायन इधर बनेगा, और अगर हाइड्रोजन को इधर लगाते हो तो कटायन इधर बनेगा। तो तुम स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकटायन से सोच सकते हो कि कौन सा प्रोडक्ट, कौन सा <clears throat> कटायन बनना आसान है। ये टू डिग्री कटायन है और ये वन डिग्री कटायन है, तो टू डिग्री कटायन बनना आसान है। एंड इसके बाद फिर बी आर माइनस अटैक करेगा इस कटायन पे, तो ये प्रोडक्ट बन जाएगा। तो ये मेजर प्रोडक्ट है यहाँ पे, एंड इस तरफ जब बी आर बनाएंगे तो उसे माइनर प्रोडक्ट भी कह सकते हो, थोड़े बहुत प्रोडक्ट्स इधर भी बन जाएंगे। तो यही मार्कोनिकोव वाज रशियन साइंटिस्ट जिसने कि ये सबसे पहले ऐसे डिफरेंट अनसिमेट्रिकल alkenes के ऊपर उसने स्टडी किया था। तो ये देखा कि हाइड्रोजन जो है, जब हम एडिशन कर रहे हैं H C L H B R का, तो हाइड्रोजन वहाँ जाके जुड़ रहा है जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है। उस समय ऑब्वियसली ये मैकेनिज्म वगैरह इतना डेवलप नहीं था। तो सिंपल सा रूल है कि जैसे इस जगह पे अगर सोचें तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन है एंड यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन वहाँ जाके जुड़ेगा जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है उस डबल बॉन्ड वाले कार्बन पे, एंड बी आर वहाँ जुड़ेगा, या एक्स माइनस जो भी है, ओ एच है, O H minus, B R minus वहाँ जुड़ेगा जहाँ पे कम हाइड्रोजन है। तो देख सकते हो यहाँ हाइड्रोजन जुड़ गया एंड यहाँ पे बी आर जुड़ गया, तो इधर से प्रोडक्ट बना सकते हो। तो मार्कोनिकोव रूल सिंपल है, जहाँ पे ज़्यादा हाइड्रोजन है डबल बॉन्ड में उधर हाइड्रोजन ऐड कर देंगे, जिधर कम है वहाँ पे बी आर माइनस या फिर ओ एच ऐड कर देंगे। इसके और भी कुछ सिंपल रिएक्शंस देख सकते हैं, जैसे मानो कि ऐसा डबल बॉन्ड है एच बी आर, तो यहाँ पे भी मार्कोनिकोव रूल से डायरेक्टली सोच सकते हो। यहाँ पे दो हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, तो जहाँ पे दो हाइड्रोजन यहाँ पे ही हाइड्रोजन ऐड कर दिया एंड इधर बी आर ऐड कर दिया। क्योंकि कार्बोकटायन बन रहा है तो रीअरेंज होने के चांसेस हैं। जैसे इस जगह पे अगर सीधा सीधा मार्कोनिकोव से प्रोडक्ट बना दोगे तो वो गलत हो जाएगा। तुम्हें क्या करना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ी सी मैकेनिज्म अपने दिमाग में रहना चाहिए कि क्या कटायन बन रहा है। यहाँ पे टू डिग्री कटायन बन रहा है जो कि हाइड्राइड शिफ्ट से और ज़्यादा स्टेबल हो सकता है। अगर ये एच माइनस इधर शिफ्ट हो जाता है तो ये कार्बोकटायन इधर मूव कर जाएगा। टू डिग्री कटायन से ये थ्री डिग्री कटायन बन जाएगा, क्योंकि हाइड्रोजन तो इधर जुड़ गया, एच माइनस आके बॉन्ड बना लिया यहाँ पे, लेकिन इस कार्बन का लॉस हो गया। बट ओवरऑल फायदा है क्योंकि टू डिग्री से थ्री डिग्री कार्बोकटायन बन रहा है। एंड फिर बी आर माइनस इस पर अटैक करेगा एंड देयरफॉर जो प्रोडक्ट है इसमें बी आर इधर जुड़ रहा है। तो सिंपल सी रिएक्शन है बस। लेकिन तुम्हें यहाँ पे अगर तुमने कार्बोकटायन रीअरेंजमेंट को मिस किया तो फिर प्रोडक्ट गलत बना दोगे। तो हाइड्राइड शिफ्ट हो रही है, मिथाइल शिफ्ट हो सकती है। जैसे मानो कि सेम रिएक्शन अगर यहाँ पे दो मिथाइल रहते तो प्रोडक्ट मिथाइल शिफ्ट हो जाता है एंड प्रोडक्ट ऐसा बनता है एच बी आर के साथ।
तो ये हमें थोड़ा ध्यान रखना है। तो वो तो मार्कोनिकोव एडिशन था। ये दूसरा एंटी मार्कोनिकोव एडिशन है, जिसे हम परऑक्साइड इफेक्ट भी कहते हैं, क्योंकि परऑक्साइड के प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, पराश इफेक्ट कहते हैं। In the presence of peroxide addition of H B R, केवल एच बी आर का ही हम एडिशन एंटी मार्कोनिकोव वे से कर सकते हैं to an unsymmetrical alkene. Obviously symmetrical रहेगा तो फिर तो कुछ हमें पता ही नहीं चलेगा। अनसिमेट्रिकल alkene है जब, जैसे ये इस alkene की बात कर रहे हैं, अनसिमेट्रिकल alkene है अभी ये, तो जब अनसिमेट्रिकल alkene के साथ हम रिएक्शन कर रहे हैं परऑक्साइड के प्रेजेंस में, तो एंटी मार्कोनिकोव एडिशन करना है हमें। मतलब मार्कोनिकोव एडिशन क्या था? मार्कोनिकोव में जहां ज़्यादा हाइड्रोजन था वहां हाइड्रोजन ऐड कर रहे थे, और इसमें जहां कम हाइड्रोजन है वहां हाइड्रोजन ऐड करेंगे। तो यहाँ पे दो हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, तो जहां कम है यहाँ एक हाइड्रोजन है तो यहाँ हाइड्रोजन ऐड कर दिया एंड इधर बी आर ऐड कर दिया। परऑक्साइड, दिस इज, ये परऑक्साइड का ही स्ट्रक्चर है, कंफ्यूज नहीं होना है। This is C six H five, C six H five को फिनाइल लिख सकते हो, सी डबल बॉन्ड ओ है, देन दो ऑक्सीजन है, then again C double bond O है एंड पी एच, इसी को शॉर्ट में लिखा हुआ है। ये यहाँ से ऑक्सीजन ब्रेक हो जाता है, फ्री रेडिकल बना लेता है। तो फ्री रेडिकल के साथ अगर हमें प्रोडक्ट बनाने को बोला है, ट्राई करो एक बार प्रोडक्ट बनाने की खुद से। हमें एंटी मार्कोनिकोव एडिशन करना है, यहाँ पे रीअरेंजमेंट वगैरह नहीं होते, तो मैं ये ध्यान रखना है कि जो मैकेनिज्म है वो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होती है। रिएक्शन में रीअरेंजमेंट्स केवल कार्बोकैटायन के साथ ही अपने सिलेबस में ज़्यादा है। यहाँ पे भी जब हम प्रोडक्ट बनाएंगे तो एंटी मार्कोनिकोव एडिशन कर देते हैं, बी आर को इधर लगा देंगे। ये ध्यान रखना है कि peroxide effect is not observed with H F, H C L और एच आई। अगर एच सी एल के साथ तुमसे दे दिया जाता है, क्वेश्चन जबरदस्ती पूछ रहा है कि एच सी एल है और परऑक्साइड है तो प्रोडक्ट बताओ क्या बनेगा, तो तुम्हें मार्कोनिकोव प्रोडक्ट ही बनाना है। अगर H C L and peroxide दिया हुआ है तो भी हम ये कटायन मैकेनिज्म से ही एक्चुअली रिएक्शन होती है। इसके केस में फ्री रेडिकल्स, जब हम प्रोपोगेशन स्टेप देखते हैं तो फिर स्टेप्स में प्रॉब्लम होती है, तो रिएक्शन फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से होती ही नहीं है एंड कटायन मैकेनिज्म से ही रिएक्शन होगी। तो परऑक्साइड के साथ H C L, H F, H I कोई इफेक्ट शो नहीं करेंगे, केवल एडिशन किसका होगा, एच बी आर का। एंटी मार्कोनिकोव एडिशन केवल एच बी आर का ही यहाँ पे पॉसिबल है। Addition of sulphuric acid, again Markovnikov rule को फॉलो करता है सल्फ्यूरिक एसिड को, लेकिन एडिशन करने के लिए कंडीशन रिक्वायर्ड है कोल्ड, ये ध्यान रखना है। नियरली जीरो डिग्री सेल्सियस के अराउंड टेम्परेचर रहता है। Cold concentrated sulphuric acid adds to alkenes in accordance with Markovnikov rule. Again तुम इसे H plus and O minus में ब्रेक कर दो, H plus को जहां ज़्यादा हाइड्रोजन है यहाँ H plus ऐड कर दिया, इसे हम एक डबल बॉन्ड भी है, यहाँ पे एक, एक एक्स्ट्रा बॉन्ड भी है। तो जहाँ यहाँ पे ज़्यादा हाइड्रोजन था और जहाँ पे कम हाइड्रोजन है यहाँ पे O माइनस ऐड कर दिया, O माइनस के साथ S O two O H भी है, तो ये प्रोडक्ट बन जाएगा, एल्काइल हाइड्रोजन सल्फेट इससे बन जाएगा। तो सिंपल सा अगेन कार्बोकैटायन बन रहा है तो रीअरेंजमेंट्स वगैरह होंगे, सेम कहानी है यहाँ पे भी। एडिशन ऑफ वाटर, जब वाटर को ऐड कर रहे हैं तो फिर से मार्कोनिकोव एडिशन के हिसाब से हम प्रोडक्ट बनाएँगे। जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो <clears throat> इसमें देखो सबसे पहले एच टू ओ में H, H and O H जुड़ रहा है, है ना। हाँ, वाटर का एडिशन है, इसे हम हाइड्रेशन रिएक्शन भी कहते हैं। अब इस हाइड्रेशन रिएक्शन में जैसे ये, ये जो डबल बॉन्ड है, मैकेनिज्म फिर से समझ सकते हो, डबल बॉन्ड पाई इलेक्ट्रॉन जो है वो H प्लस के साथ रिएक्शन कर लेगा, और रिएक्शन कर लेगा तो फिर हाइड्रोजन जुड़ गया कहीं, लेट्स से हाइड्रोजन इधर जुड़ गया तो इधर कार्बोकैटायन बन गया, और फिर जो एच टू ओ है ये एच टू ओ इस पॉजिटिव चार्ज के साथ रिएक्शन कर सकता है, एंड फिर ये ओ एच टू प्लस बनेगा, फिर एक H प्लस लूज कर देंगे माइनस एच प्लस, तो इससे ये ओ एच बन गया। तो ये सिंपल से रिएक्शन है, है ना। सबसे पहले डबल पाई बॉन्ड क्यों, कैसे रिएक्शन कर रहा है, क्योंकि pi bond loose electron cloud है, वहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, H प्लस के साथ रिएक्शन कर सकता है तो H प्लस के साथ। लेकिन अगेन हमें ध्यान रखना है कि इंटरमीडिएट क्या है, इंटरमीडिएट जो बन रहा है वो फिर से कार्बोकैटायन है, एंड अगर कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट है तो फिर से वही चीज़ें हैं, तुम्हें केयरफुल रहना है रीअरेंजमेंट के लिए, क्योंकि रीअरेंजमेंट्स हो सकते हैं। मार्कोनिकोव रूल को फॉलो करना है, जैसे यहाँ पे कटायन इस जगह पे बन जाएगा तो OH वहीं पे बना देंगे, सी एच थ्री है OH। मार्कोनिकोव रूल यहाँ पे सीधा सीधा अप्लाई कर सकते हो, जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है इस कार्बन पे, डबल बॉन्ड वाला कार्बन है, इस पे हाइड्रोजन लगा देंगे एंड इस पे OH लगा देंगे, तो यहाँ सी एच थ्री बन गया, ये सी एच थ्री है। यहाँ पे प्रोडक्ट बनाने की एक बार खुद से ट्राई करो तो ये बन जाएगा मेजर प्रोडक्ट। इसमें रीअरेंजमेंट वगैरह के लिए केयरफुल रहना है। ऑक्सीडेशन रिएक्शन कर रहा है तो alkenes on reaction with cold dilute conditions ध्यान रखना है। Cold dilute aqueous solution of potassium permanganate, Baeyer's reagent जब हम यूज करते हैं तो जनरली एक्वस सॉल्यूशन जो रहता है वो बेसिक मीडियम में ओ एच माइनस मीडियम में लेते हैं, cold dilute and alkaline solution भी कह सकते हो, तो इसे हम बेयर्स रिएजेंट कहते हैं। Produce vicinal glycols, vicinal diols भी कह सकते हो, ग्लाइकॉल हम जनरली विसिनल को ही कहते हैं। तो विसिनल का मतलब है कि एडजेसेंट पोजीशन पे जब ओ एच जुड़े हुए हैं तो ये विसिनल डायोल्स हैं। तो जब हम इस इथीन की रिएक्शन करवा रहे हैं, कोल्ड कंडीशन है क्योंकि देख सकते हो 273 केल्विन रहता है जनरली, तो 0 डिग्री सेल्सियस पे रिएक्शन करवा रहे हैं तो दोनों जगह पे ओ एच डबल बॉन्ड की जगह पे ओ एच एंड ओ एच जुड़ जाएगा, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड के साथ ओ एच एंड ओ एच जुड़ जाएगा। ये जो एडिशन होता है ये जनरली सिन एडिशन होता है, मतलब अगर ये जैसे ट्रांस है और इसके साथ अगर तुम बेयर्स रिएजेंट यूज़ कर रहे हो, कोल्ड के एम एन ओ फोर अगर यूज़ कर रहे हैं तो फिर दोनों ओ एच सेम साइड जुड़ेंगे, सिन एडिशन होता है ये।
ये ध्यान रखना है हमें। तो ये रेसमिक बन जाएगा क्योंकि ये कायरल बन रहा है। ये काम करने के लिए विसिनल डायोल बनाने के लिए एक और रिएजेंट यूज कर सकते हैं हम, जो कि है O S O four, osmium tetroxide, उसके साथ भी ये रिएक्शन हो जाती है। वहीं पे अगर जब हम जो कंडीशंस हमने अभी मेंशन किया बेयर्स रिएजेंट का, जैसे कोल्ड कंडीशन था, अल्कलाइन था, अगर अल्कलाइन नहीं रहता है या कोल्ड नहीं रहता है तो फिर डबल बॉन्ड का क्लीवेज हो जाएगा। के एम एन ओ फोर के साथ अगर एच प्लस दिया हुआ है, एसिडिक कंडीशन है, तो जो डबल बॉन्ड है इस डबल बॉन्ड का क्लीवेज हो जाएगा एंड दोनों तरफ ये एक एसिड बनेगा और कीटोन बनना होगा तो कीटोन बन जाएगा। देखते हैं जैसे ये अगर ब्रेक होता है तब तो दोनों एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे अगर हम ब्रेक करें तो ये सी डबल बॉन्ड ओ बनेगा तो ये कीटोन बन जाएगा एक, ये C S three C double bond O बन गया। कीटोन का फर्दर ऑक्सीडेशन हम नहीं करते ऑर्डिनरी कंडीशंस पे, एंड ये जो कंपाउंड है जो एल्डिहाइड बनने वाला था ये बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। दोनों तरफ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन ऑक्सीजन दोनों तरफ लगा के देख लो, जो एल्डिहाइड बन रहा है उसे फर्दर ऑक्सीडाइज करके कार्बोक्सिलिक एसिड बना दो, कीटोन का फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं करेंगे। जैसे यहाँ पे देखो ये डबल बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, दोनों तरफ एसिड बन जाएगा, तो ये एडिपिक एसिड बन जाएगा। इस एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है इसमें, दोनों तरफ एसिड बना देंगे। यहाँ पे दोनों तरफ ब्रेक हो जाएगा। अब ये दोनों तरफ ऑक्सीजन लगाओगे तो तुम्हें दिखेगा कि ये कीटोन ही बन रहा है। तो अगर एल्डिहाइड बनने वाला है तो एल्डिहाइड फर्दर के एम एन ओ फोर में ऑक्सीडाइज होकर कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। कीटोन अगर बन रहा है तो फिर वो ऑक्सीडाइज नहीं होता है। एक और ये रिएक्शन है ozonolysis. Ozonolysis of alkenes involves the addition of ozone molecule to alkene to form ozonide. पहले रिएक्शन में ओजोनाइड बनता है and then cleavage of the ozonide by zinc H two O to smaller molecules. तो दो ओजोनोलाइसिस बेसिकली दो स्टेप्स का कॉम्बिनेशन है, एडिशन ऑफ ओजोन जिसमें कि ओजोनाइड फॉर्मेशन करते हैं and then hydrolysis in the presence of zinc. तो ये दोनों स्टेप्स अगर लिखते हैं तो ये जो डबल बॉन्ड है अगेन इसका क्लीवेज हो जाएगा। तुम्हें क्या करना है, दोनों तरफ ऑक्सीजन लगा देना है, तो C H three C H double bond O बन जाएगा, एल्डिहाइड बन गया, एंड दूसरी तरफ भी C H three C H double bond O बन गया, तो ये एल्डिहाइड बन जाएगा दोनों तरफ। यहाँ पे अगेन ब्रेक कर देंगे इसको, तो ये एक तरफ तो एल्डिहाइड बन रहा है, इस तरफ तो कीटोन बन जाएगा, बस सी डबल बॉन्ड ओ लगा दो, डबल बॉन्ड को ब्रेक करो, इधर C H three C H O बन जाएगा, एक एल्डिहाइड एंड एक कीटोन बन रहा है। यहाँ पे भी इसको ब्रेक करेंगे तो एक एसिटल्डिहाइड बन रहा है, इधर दो कार्बन का और इधर चार कार्बन है, ब्यूटेनोन बन रहा है। यहाँ पे ब्रेक कर देंगे तो दोनों तरफ एल्डिहाइड बन जाएगा, रिंग ओपन हो जाएगी, ये चेन में कन्वर्ट हो जाएगा, पाँच कार्बन है तो ये एल्डिहाइड बन जाएगा। तो सिंपल सी रिएक्शन है। जिंक यूज करना जरूरी है, अगर जिंक नहीं दिया हुआ है तो अगेन जो एल्डिहाइड है वो ऑक्सीडाइज होकर कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है।
ये कुछ क्वेश्चन हैं, इनको सॉल्व करने की ट्राई करते हैं अब हम। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन में देखो, the major products A and B respectively are, JEE Main 2023 का क्वेश्चन है। सबसे पहले हम यहाँ पे रिएक्शन करवा रहे हैं कोल्ड H2SO4 के साथ। कोल्ड H2SO4 में रिएक्शन करवा रहे हैं। तो अभी हमने देखा था कि जब कोल्ड H2SO4 में रिएक्शन करवाते हैं तो एक H and OSO2H जुड़ जाता है, OSO2H 3H जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे अगर देखो तो अनसिमेट्रिकल alkene दिया हुआ है, मार्कोनिकोव एडिशन करेंगे, जहाँ पे ज़्यादा हाइड्रोजन है वहाँ पे हाइड्रोजन एंड यहाँ पे OSO3H जोड़ेंगे। जैसे इस प्रोडक्ट में देख सकते हो यहाँ hydrogen and OSO3H जुड़ा हुआ है, तो ए तो ये सही है। बी में H2SO4 80 डिग्री सेल्सियस के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, तो alkene के साथ H प्लस की रिएक्शन कर रहे हैं। ये जो alkene है इसके साथ अगर H प्लस को ऐड करते हैं तो ये तो एक कटायन बन जाएगा, H प्लस इसने गेन किया। अगर हम प्रोडक्ट्स को थोड़ा देखें तो ये प्रोडक्ट को डाइमराइज करने की ट्राई कर रहा है, मतलब अब ये जो alkene, ये जो कटायन बना है, ये कटायन दूसरे alkene के साथ डाइमराइज हो जाएगा। ये इलेक्ट्रॉन इस पॉजिटिव चार्ज के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये दो मिथाइल थे, देन ये इस कार्बन के साथ जुड़ गया, तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। 1 2 3 4 5 6 7 8 कार्बन है, सही है। एंड देन फिर ये डबल बॉन्ड बना दो, क्योंकि कोई ग्रुप यहाँ पे सप्लाई करने वाला कुछ और है नहीं, इलेक्ट्रॉन सप्लाई करने के लिए कोई ग्रुप नहीं है। 80 डिग्री सेल्सियस हीटिंग भी कर रहे हैं, तो ये डबल बॉन्ड बन जाएगा ऐसा। तो ये रिएक्शन में यहाँ तो इसने सिंगल बॉन्ड बनाया हुआ है, ऐसा प्रोडक्ट दिख भी नहीं रहा है, इसमें भी नहीं दिख रहा है बी में। सी में तो वो SO3H ही नहीं लगाया है इधर, तो ये तो गलत है, SO3H उधर लिख दिया इसने। डी वाले में देखें तो इसमें H एंड SO3H सही है, एंड ये जो प्रोडक्ट है ये जैसे अभी हमने ड्रॉ किया था इसको ऐसा कुछ बन रहा था ये, तो यही है। इसको उल्टा अगर देखें तो दो मिथाइल लगा हुआ है डबल बॉन्ड पे, एंड फिर नेक्स्ट कार्बन पे अगेन तीन मिथाइल लगे हुए हैं, तो ये डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सिंपल alkene के बारे में जैसे रिएक्शंस हम समझ रहे हैं वैसे ही रिएक्शंस को देखेंगे तो बन जाएंगे products. The one giving maximum number of isomeric alkenes on dehydrohalogenation reaction. Dehydrohalogenation कर रहे हैं, alkenes के प्रिपरेशन का क्वेश्चन है एक्चुअली। ए में जैसे 1 ब्रोमो 2 मिथाइल ब्यूटेन है, ब्यूटेन है, 1 ब्रोमो है, 1 पे बी आर है एंड 2 पे मिथाइल है। डीहाइड्रोहेलोजनेशन कर रहे हैं तो एक डबल बॉन्ड बन जाएगा इसमें, यही बनेगा बस। पूछा है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ alkenes बनाना है, तो यहाँ तो एक ही बन रहा है। बी वाले केस में देखो, बी में अगर देखें तो 2 ब्रोमो पेंटेन है, 2 ब्रोमो पेंटेन में 3 प्रोडक्ट्स बन सकते हैं, इधर भी डबल बॉन्ड बन सकता है, इधर भी डबल बॉन्ड बन सकता है, एंड ये सिस प्लस ट्रांस हो जाएगा, तो टोटल 3 प्रोडक्ट्स बन जाएंगे इसमें। सी में 2 ब्रोमो 3 3 डाईमिथाइल पेंटेन है, सी को सॉल्व करते हैं। तो सी में क्या है, two bromo three three dimethyl pentane, pentane बनाओ, टू पे ब्रोमीन बनाया, थ्री थ्री डाईमिथाइल, तो इधर तो बीटा हाइड्रोजन ही नहीं है, बीटा हाइड्रोजन बस इस तरफ है, तो बस इधर ही डबल बॉन्ड बना सकते हैं, तो एक ही प्रोडक्ट बनेगा इसमें भी। एंड डी में two bromo propane, two bromo propane है तो अगेन एक ही बीटा हाइड्रोजन है, तो आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा इसका answer. A hydrocarbon X with formula C six H eight uses two moles of H two and cat-, on catalytic hydrogenation of its one mole. ठीक है, सी सिक्स एच एट में अगर तुम C six H H eight में डीबी कैलकुलेट करो तो डीबी इसके रेफरेंस एटम से, रेफरेंस कंपाउंड से कैलकुलेट करते हैं। सी सिक्स एच फोर्टीन है इसका रेफरेंस, जो, अ, सैचुरेटेड Hydrocarbon है, तो fourteen minus eight six, six upon two, DB three है इसकी। लेकिन ये बोल रहा है कि दो मोल एच टू के साथ रिएक्शन कर रहा है, इसका मतलब है कि दो तो पाई बॉन्ड है और एक रिंग है, मतलब साइक्लिक कंपाउंड्स। ऐसे भी जो ऑप्शंस हैं सब में साइक्लो साइक्लो दिया हुआ है, इसमें साइक्लो नहीं दिया हुआ है, ये नहीं होगा। तो एक्स जो है on ozonolysis X yields two moles of methane dicarbaldehyde. Methane dicarbaldehyde मतलब एक कार्बन है एंड इस पे दो सी एच ओ ग्रुप्स लगे हुए हैं। This is methane dicarbaldehyde. The hydrocarbon X is, तो ऑप्शन से चेक कर लेते हैं, और नहीं तो इसको कंबाइन कर दो दो कंपाउंड लेकर, जैसे एक ये तीन कार्बन है और तीन कार्बन में डबल बॉन्ड ओ है इधर भी, एंड एक दूसरा सेम कंपाउंड ले लो और इसको भी इसके साथ कंबाइन कर दो, यहाँ से ये ऑक्स-, ये ऑक्सीजन हटा दो एंड सॉरी यहाँ से ये ऑक्सीजन ये पेयर हटा दो और यहाँ पे डबल बॉन्ड बना दो, तो ये डबल बॉन्ड ऐसा बन जाएगा। तो ये है इसका चॉइस, मतलब ये वन टू थ्री फोर, तो cyclohexa one four diene, D answer हो जाएगा इसका। Choose the correct set of reagents for the following conversion. अब इस कन्वर्जन में, अच्छा ये जो कन्वर्जन है अगेन यहाँ पे थोड़ा हमें, अ, alkyne की रिएक्शंस यूज में आ रही हैं, तो हम एक बार alkyne पढ़ लेते हैं फिर इस पे आते हैं हम। एक और रिएक्शन हमने लीव किया था, शायद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन था, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को जो हमने लीव किया था एक बार उसको देख लेते हैं। वो ये क्वेश्चन था, the major product in the following reaction is, eighteen question था। तो यहाँ पे H plus के साथ हीटिंग कर रहे हैं, डबल बॉन्ड जो है वो H plus के साथ रिएक्शन करेगा, ये जो डबल बॉन्ड है यहाँ पे ये H plus के साथ रिएक्शन करेगा, कटायन बन जाएगा।
अब यहाँ पे या तो तुम हाइड्राइड शिफ्ट कर सकते, मिथाइल शिफ्ट कर सकते हो तो थ्री डिग्री कटायन बन जाएगा, लेकिन यहाँ पे रिंग एक्सपेंशन कर सकते हो तो वो मोस्ट स्टेबल रिंग में कन्वर्ट हो जाएगी। तो इस रिंग एक्सपेंशन कर दोगे अगर तो ये जो सिक्स मेंबर्ड रिंग बन जाएगी एंड ये कटायन थ्री डिग्री पे आ रहा है अगेन, और रिंग एक्सपेंशन भी हो रही तो फ़ायदा है। एंड फिर डबल बॉन्ड इधर बना देंगे तो फिर डी आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये टेट्रा सब्सटीट्यूटेड alkene बन रहा है। वैसे कई बार रिंग एक्सपेंशन नहीं भी करते हैं एंड हो सकता है मिथाइल शिफ्ट करके और ये प्रोडक्ट भी बना दे, क्योंकि जो साइक्लोपेंटेन एंड साइक्लोहेक्सेन की जो रिंग है they are most stable, but इन दोनों में से भी क्योंकि साइक्लोहेक्सेन की ज़्यादा स्टेबल रिंग है तो हमने साइक्लोहेक्सेन के साथ प्रोडक्ट बना दिया। ये क्वेश्चन फटाफट ट्राई करो। यहाँ पे H G O A C whole twice B H N A B H four है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन एंड ये एक रिएक्शन है। इन दोनों रिएक्शंस के बारे में हम एक बार थोड़ा सा समझ लेते हैं शॉर्ट में। जैसे ये डबल बॉन्ड है, मानो जब हम बहुत जगह पे क्या था कि <clears throat> जब हम हाइड्रेशन रिएक्शन करते हैं तो हाइड्रेशन रिएक्शन में जैसे हमने देखा था सिंपल जो हाइड्रेशन था वहाँ पे हम H two O H plus के साथ रिएक्शन कर रहे थे या dilute H two S O four के साथ, तो ये मार्कोनिकोव एडिशन था, एच एंड ओ एच जुड़ रहा था, क्योंकि कार्बो जो इंटरमीडिएट था वो कार्बोकटायन बन रहा था। तो हमने डिस्कस किया था कि कार्बोकटायन्स अगर बनते हैं तो फिर रीअरेंजमेंट भी हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे कटायन बनेगा पहले, फिर रीअरेंज होके वो इस जगह पे आ जाएगा एंड फाइनल प्रोडक्ट इधर बन जाएगी। लेकिन अगर हम इस कार्बोकटायन रीअरेंजमेंट को अवॉइड करना चाहते हैं एंड सीधा सीधा मार्कोनिकोव प्रोडक्ट चाहते हैं तो एक और सेट ऑफ रिएजेंट है जिसको यूज़ करके इस प्रोडक्ट को बनाया जा सकता है। इसमें हम ऑक्सी फर्स्ट स्टेप में ऑक्सीमर्क्यूरेशन रिएक्शन यूज़ करते हैं, H G O A C whole twice, मतलब mercuric acetate in H two O and then N A B H four use करते हैं। तो ये मार्कोनिकोव एडिशन ही करता है, बट इसमें कार्बोकटायंस नहीं बनते, दोनों ही मार्कोनिकोव एडिशन है। This is with rearrangement and this is without rearrangement. तो अगर तुम्हें रीअरेंजमेंट नहीं चाहिए या फिर सीधा सीधा मार्कोनिकोव प्रोडक्ट चाहिए तो फिर वहां पे तुम ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन यूज कर सकते हो। एंड अगर तुम्हें दूसरी तरफ OH लगाना है, एंटी मार्कोनिकोव वे में लगाना है, तो फिर अगेन एक रिएजेंट है बी एच थ्री या फिर बी टू एच सिक्स लिखते हैं, number two H two O two H minus, या फिर B H three T H F लिख सकते हो, बेटर ऑप्शन, तो फिर ओ एच इधर लग जाएगा। तो दिस इज एंटी मार्कोनिकोव। तो ये ध्यान रखना है कि अगर तुम्हें सिंपल हाइड्रेशन करना है, अगर रीअरेंजमेंट को अवॉइड करना है तो मार्कोनिकोव यूज कर सकते हो, या सिंपली मार्कोनिकोव एडिशन करना है तो ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन है। अब ये जो रिएक्शन है ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, ये एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है ना, लेकिन JEE Main पूछता है।
एंड ये जो रिएक्शन again this reaction is in class twelfth, class twelfth वाली एनसीईआरटी में बी एस थ्री की रिएक्शन दी हुई है, तो ये एंटी मार्कोनिकोव एडिशन है। अब हम इस क्वेश्चन पे आते हैं वापस। एक तो हमें B S three T H F के साथ या बी टू एच सिक्स के साथ सॉल्व करना है, तो ये एंटी मार्कोनिकोव प्रोडक्ट बनेगा एंड ए जो है वो मार्कोनिकोव प्रोडक्ट बनेगा। बस इतना ही पूछ रहा है, प्रोडक्ट के बारे में पूछ ही नहीं रहा है। तो A is Markovnikov product and B is anti Markovnikov product. Major product of the following reaction is two equivalent H B R, दो दो alkene है यहाँ पे, तो देखो सबसे ट्राई कर लो एक बार पॉज करके। हम कटायन की स्टेबिलिटी पे डिस्कशन करेंगे यहाँ पे अगेन, क्योंकि जो कटायन है जैसे यहाँ पे अगर इस डबल बॉन्ड के साथ H प्लस रिएक्शन करता है तो जो कटायन है वो इस जगह बनेगा। अब ये जो कटायन है ये ज़्यादा स्टेबल नहीं है क्योंकि यहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप है, तो ये कटायन कम स्टेबल है। हमें कटायन इसमें इधर इवन इफ वो टू डिग्री था फिर भी वो कम स्टेबल कटायन है देन दिस वन डिग्री। तो ऐसे केस में पॉजिटिव यहाँ पे आएगा तो बी आर माइनस इधर जुड़ेगा, तो इधर का तो रिएक्शन क्लियर हो गया कि यहाँ पे जुड़ेगा। और यहाँ पे जो पॉजिटिव चार्ज है, क्योंकि ये ऑक्सीजन इंडक्टिव इफेक्ट से थोड़ा दूर है, हालाँकि वो थोड़ा रीअरेंज भी हो सकता था बट रीअरेंज का इसने ऑप्शन दिया नहीं है, तो यहाँ पे हम पॉजिटिव इधर ही बनाएँगे, है ना। अगर हमें पॉजिटिव बनाना होगा इस जगह पे, इस जगह पे अगर शो करना है हमें तो हम इधर ही पॉजिटिव शो करेंगे, तो बी आर जो है वो डी ऑप्शन हो जाएगा, फिर बी आर माइनस उस पॉजिटिव के साथ साथ रिएक्शन कर लेगा। तो थोड़ा हमें ऑप्शन के साथ जाना पड़ेगा यहाँ पे। तो अगेन कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी से ही हमें ये पता चल रहा है कि कौन सा स्टेबल प्रोडक्ट बन रहा है। फटाफट अगेन इस क्वेश्चन को ट्राई कर लो, देखो कि इस तुमसे सॉल्व हो रहा है या नहीं, फिर नहीं हो रहा है। A compound A on reaction with X and Y produces the same major product. Major product same बन रहा है but different by product A and B. एक तो ये प्रोडक्ट है और एक ए और बी बन रहा है जो कि डिफरेंट है। Oxidation of A gives a substance produce, produced by ants. इसका मतलब है कि ए के ऑक्सीडेशन से फॉर्मिक एसिड बनता है, है ना। ए के ऑक्सीडेशन से फॉर्मिक एसिड बन रहा है, तो ए क्या है? ए जो है वो फॉर्मल्डिहाइड है, ए एक एल्डिहाइड है। तो ए में मतलब एक्स जो है O three and Z N H two O के साथ रिएक्शन करेंगे तभी एल्डिहाइड बनेगा। K M N O four H plus के साथ तो ये सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाता, तो वो तो बी के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है नहीं, तो ये डी आंसर हो जाएगा इसका, बस इसी से ही पता चल जा रहा है। When ethanol is heated with concentrated H two S O four, a gas is produced. अगर concentrated H two S O four के साथ हीटिंग करते हैं, मोस्टली 170 डिग्री सेल्सियस रहती है, तो ये alkene बन जाएगा, इथीन गैस बन गया। The compound formed when this gas is treated with cold dilute aqueous solution of Baeyer's reagent. अभी हमने देखा कि कोल्ड के एम एन ओ फोर के साथ क्या होगा, विसिनल ग्लाइकॉल बन जाएगा, C H two C H two and addition, मतलब विसिनल पोजीशन पे ओ एच ग्रुप्स जुड़ जाते हैं, तो ये बन जाएगा एक ग्लाइकॉल।
ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन में अगेन ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन रिएक्शन है, तो यहाँ पे तुम देख सकते हो कि कटायन नहीं बनता इस रिएक्शन में, तो मैं सिंपली मार्कोनिकोव रूल से हाइड्रेशन करना, एच एंड ओ एच लगा दो, एच और ओ एच, यहाँ पे ज़्यादा हाइड्रोजन है एंड इधर कम हाइड्रोजन है, तो जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है वहाँ हाइड्रोजन लगा देंगे, इधर ओ एच लगा देंगे, तो सीधा सीधा तुम्हें प्रोडक्ट दिख जाएगा। Amongst the following the major product of the given chemical reaction is, JEE Main 2022 का क्वेश्चन है, Br2 and H2O नहीं, Br2 methanol के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, तो जैसे बताया था कि Br plus and C S three O minus के जैसा सोच सकते हो, तो कटायन कहाँ पे स्टेबल बनेगा, इस जगह पे कटायन स्टेबल बनेगा क्योंकि ऑक्सीजन का लोन पेयर उसे स्टेबलाइज कर देगा। तो कटायन अगर यहाँ पे स्टेबल है तो जो नेगेटिव चार्ज है C S three O minus या C S three O H जो भी इस पे अटैक करेगा वो इस जगह पे जुड़ेगा। तो देखो ओ सी एस थ्री यहाँ पे जुड़ेगा, तो ये दो ऑप्शन है एंड बी आर यहाँ पे जुड़ेगा। अब एडिशन के बारे में सोचो कि जो एडिशन है वो कैसा होता है, वो होता है एंटी एडिशन, और अगर एंटी एडिशन है तो फिर एक अगर ओ सी एस थ्री बाहर है तो बी आर अंदर जुड़ेगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, JEE Main अगेन 2022 का क्वेश्चन है, एक बार पढ़ो, रीड करो, सॉल्व करने की ट्राई करो, पॉज कर लो चाहो तो, और नहीं तो फिर डायरेक्टली देखते हैं। दो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। स्टेटमेंट वन है the presence of weaker pi bonds make alkenes less stable than alkanes. सही बात है, जो पाई बॉन्ड्स है उसकी वजह से जो alkenes है वो बहुत अनस्टेबल, रिएक्टिव बहुत ज्यादा हो रहे हैं। The strength of a double bond is greater than that of carbon carbon single bond. बिल्कुल सही बात है, जो सिंगल बॉन्ड है और जो डबल बॉन्ड है, जब बॉन्ड ऑर्डर बढ़ता है, अगर हम बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की बात करें तो जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है ये सबसे ज़्यादा इसकी होगी, क्योंकि यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड, तीन बॉन्ड्स तोड़ने हैं, यहाँ दो बॉन्ड तोड़ना है या सिंगल बॉन्ड तोड़ना है। तो ये सेकंड स्टेटमेंट सही है, the strength of double bond is greater than that of carbon carbon single bond. Both statement one and statement two are correct. Again एक ओजोनोलाइसिस का क्वेश्चन है, फटाफट इसके इस पे भी आते हैं हम। दो कंपाउंड गिवन है ए एंड बी, एक की ओजोनोलाइसिस कर रहे हैं तो इथेन वन कॉमा टू डाई कार्बल्डिहाइड बन रहा है। क्या बन रहा है ए के ozonolysis, ethane one comma two di carbaldehyde. इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, दो कार्बन है एंड फिर दोनों कार्बन के साथ C H O and C H O लगा हुआ है, मतलब एक्चुअली ब्यूटेन डाइअल की बात कर रहा है एंड ग्लाइऑक्सिल। जैसे अभी हमने देखा ग्लाइकॉल का ही ऑक्सीडेशन कर दें तो ये बन जाएगा ग्लाइऑक्सिल, या फिर उसे ऑक्सल्डिहाइड भी कहते हैं। तो ए क्या होगा, इन दोनों ग्रुप्स को ऐड कर दो, मतलब एक में ये चार कार्बन है एंड एक में दो कार्बन है। अभी बताया था कि जहाँ पे ऑक्सीजन है यहाँ alkene बना देंगे, यहाँ alkene बना देंगे, तो ये चार कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन टोटल आ जाएंगे यहाँ पे।
यहाँ पे डबल बॉन्ड, एक डबल बॉन्ड इधर आ जाएगा एंड एक डबल बॉन्ड इधर आ जाएगा। देख सकते हो ये चार कार्बन है, एक दो तीन चार, वैसे ये एक दो तीन चार, एंड इन दोनों कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बन गया। तो ये एक स्ट्रक्चर है। एंड बी को अगर हम देखें तो बी में फाइव ऑक्सो हेक्सेनल बन रहा है, फाइव ऑक्सो हेक्सेनल, छः कार्बन है, हेक्सेनल, एक दो तीन चार पाँच छः, एंड फाइव पे ऑक्सो है, डबल बॉन्ड ओ है। तो इन दोनों ऑक्सीजन को मिला दो, है ना, इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड बना दो, तो पाँच, ये एक फर्स्ट कार्बन है, second third fourth fifth six, one और फाइव के बीच में डबल बॉन्ड बन जाएगा। लेट्स से ये वन है तो ये वन टू थ्री फोर फाइव और फाइव पे एक मिथाइल भी जुड़ा हुआ है। तो ये है, ये है ए और ये है बी। या तो तुम ऑप्शन से चले जाओ, ऑप्शन में सारे कार्बन को ब्रेक कर दो और फिर ब्रेक करके देख लो डबल बॉन्ड कहाँ पे ब्रेक हो रहा है, क्या बन रहा है, और नहीं तो फिर ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इसमें क्या बन रहा है, ये तो one two three four cyclo hex hexa one comma three diene है, B and D option. And ये क्या है, वन मिथाइल पेंटीन है, वन मिथाइल साइक्लोपेंट वन ईन, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। सिंपली साइक्लोपेंटीन नहीं होगा क्योंकि साइक्लोपेंटीन रहता तो फिर पेंटेन डाइअल बन जाता। एच बी आर की एडिशन करनी है, एच प्लस को सबसे पहले ऐड करेंगे तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ आ जाएगा, यहाँ, क्योंकि बेंजीन है, बेंजाइल कटायन बन जाएगा, स्टेबल बनेगा, तो बी आर इसी जगह पे जोड़ देंगे, तो बी आर यहीं पे जोड़ देते हैं, तो सी ऑप्शन हो गया। Very simple question. The stereoisomers that are formed by electrophilic addition of bromine to trans but two ene, trans but two ene बनाया एंड बी आर टू ऐड करना है तो बी आर टू ऐड करेंगे तो एंटी एडिशन है, एंटी एडिशन कर दो, ये मीजो बन रहा है तो प्लस माइनस कुछ नहीं बनेगा, टू आइडेंटिकल कंपाउंड्स बन जाएँगे अगर दोनों तरफ से ऐड करोगे तो। टू इनैंशियोमर्स गलत है, टू इनैंशियोमर्स गलत है, एक रेसिमिक एंड टू इनैंशियोमर्स गलत है, कोई सिस एडिशन सिन एडिशन नहीं होगी, only trans addition, anti addition. Again assertion and reason का क्वेश्चन है JEE Main 2021 का। Given below are two statements, one is labelled as assertion and reason, the other is labelled as reason. <clears throat> Assertion क्या है, treatment of bromine water with propene yields one bromo propane two ol. <clears throat> Propene लिया हमने, B R two H two O है इस बार, तो एच टू ओ है तो ओ एच एंड बी आर जुड़ेगा, <clears throat> तो ओ एच को यहाँ जोड़ देते हैं क्योंकि पॉजिटिव यहाँ आएगा तो O H minus and B R. अब ये देखो one bromo bromo propane two ol, one two three, one bromo propane two ol आ रहा है, सही है बिल्कुल।
एंड एज रीजन क्या दिया है, attack of water on bromonium ion. Bromonium ion बनेगा पहले, जो इंटरमीडिएट है वो ऐसा है ब्रोमोनियम आयन, फिर एच टू ओ जो है वो इस यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज एक्चुअली थोड़ा शेयर करता है ये, तो इस पॉजिटिव चार्ज के साथ ये रिएक्शन करता है। Attack of water on bromonium ion follows Markovnikov rule. तो मार्कोनिकोव रूल कह सकते हो क्योंकि, अ, अगर हम ऐसे समझें कि B R minus, B R plus and O H minus, जैसे यहाँ पे क्या है ये B R plus O H minus के जैसा हम सोच रहे हैं, तुम इसे H plus O H minus के जैसा अगर सोचो तो जैसे मार्कोनिकोव में एच प्लस को जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन था वहाँ ऐड कर रहे थे, यहाँ पे बी आर प्लस को जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है वहाँ ऐड कर रहे हैं। तो इस जगह पे ज़्यादा हाइड्रोजन है तो इधर बी आर ऐड कर दिया एंड इधर ओ एच ऐड कर दिया। तो मेरे ख्याल से ये both assertion and reason, uh, true है, but reason is not the correct explanation, reason is the correct explanation पे हम जा रहे हैं। के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन है तो K M N O four heating कर रहे हैं, यहाँ से बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा एंड ये एडिपिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड यहाँ पे 273 0 डिग्री सेल्सियस पे, तो फिर ये बेयर्स रिएजेंट है एंड बेयर्स रिएजेंट है तो यहाँ पे ओ एच एंड ओ एच बनेगा और यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये एडिपिक एसिड बन जाएगा। ये ओ एच बन गया 1 2 3 4 5 6 एंड फिर इधर ये बन जाएगा एडिपिक एसिड। तो compound A is diol, first statement तो गलत है, मतलब first option, both compound A, तो compound A is dicarboxylic acid and compound B is diol, तो सी ऑप्शन सही है। JEE Main 2021 के क्वेश्चन है। सी एल, अब देखो ये सिंपल इस डबल बॉन्ड पे एडिशन नहीं है, इस तरह के एडिशन को कहते हैं अलाइलिक एडिशन या अलाइलिक सब्सटीट्यूशन, है ना। ये जो अलाइलिक सब्सटीट्यूशन है ये दो तीन मेथड से हो सकता है। एक तो एन बी एस से हम ब्रोमीन ऐड करते हैं या फिर बी आर टू सनलाइट या एच न्यू के प्रेजेंस में ऐड करते हैं। जैसे हमें सी एल ऐड करना है तो C L two H new के साथ हम रिएक्शन करेंगे, C L two U V light में रिएक्शन करेंगे, तब ये अलाइलिक सब्सटीट्यूशन हो जाएगा। Again H B R C C L four की रिएक्शन, एच प्लस पहले ऐड होगा, कटायन बनेगा इस जगह पे एंड ये मिथाइल शिफ्ट हो जाएगा क्योंकि 2 डिग्री से 3 डिग्री कटायन पे आ जाएगा वो। सबसे पहले हमने कटायन बनाया, एच प्लस या एच बी आर को हम पहले ऐड कर देते हैं इस पे, तो ये कटायन बन गया। अब ये मिथाइल शिफ्ट हो जाएगी, तो मिथाइल इधर आ गया, पॉजिटिव इधर आ गया एंड फिर बी आर माइनस इस पे जुड़ जाएगा। तो ये ए ऑप्शन है जहाँ पे कि वो दो सी एस थ्री जुड़े हुए हैं और उस जगह पे बी आर जुड़ जाएगा। अगेन ये क्वेश्चन है, फटाफट ट्राई करते हैं इसको। बी टू एच सिक्स दिया हुआ है, anti Markovnikov addition of water करना चाहता है, तो एंटी मार्कोनिकोव एडिशन मतलब कि ओ एच इधर जोड़ेंगे, है ना, जहाँ जा-, जैसे डबल बॉन्ड है तो एंटी मार्कोनिकोव मतलब उसका उल्टा, जैसे वैसे तो हाइड्रोजन को जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन यहाँ पे जोड़ते, लेकिन अभी हाइड्रोजन इधर एंड ओ एच इधर जोड़ेंगे, ये सी एच थ्री होगा।
तो ये है C H three then C, यहाँ पे ओ एच बन गया, ये बेसिकली सी एच टू बन जाएगा, ये ओ एच है, ये है सी एच और इधर दो सी एच थ्री जुड़े हुए हैं, फिर ये C H two and then C H three. तो ये तो बना अभी फर्स्ट ए, ए बन गया ये, है ना। तो ए में अगर देखें तो यहाँ तो डबल बॉन्ड दिया हुआ है, तो ये तो गलत है, हमसे ए और बी दोनों पूछा है ना, नहीं दोनों नहीं, हमें सीधा सीधा द मेजर प्रोडक्ट बी पूछा है, तो ये तो ए, ए बना है अभी ये। अब dilute H two S O four के साथ हीटिंग करेंगे तो हीटिंग करने से alkene बनेगा, बट कटायन बनेगा पहले। तो ये ओ एच यहाँ से डिपार्ट करेगा और ओ एच टू प्लस बनेगा पहले, ओ एच टू प्लस बनने के बाद डिपार्ट करेगा, कटायन बन जाएगा। यहाँ पे ये सी एच टू लिख दिया मैंने, इसको सी एच कर लेना पड़ेगा। तो ओ एच टू प्लस बना के डिपार्ट किया, कटायन बन गया। अब ये जो कटायन है ये रीअरेंज होगा यहाँ पे, क्योंकि टू डिग्री से थ्री डिग्री पे आएगा, तो थ्री डिग्री पे आएगा तो कटायन यहाँ बन गया। तो मैं <clears throat> जैसे सी एच थ्री, इसके बाद क्या होगा, ये पहले तो ये प्रोटोनेट हुआ, O H two plus depart कर जाएगा, और ये कटायन कैसा बन गया देखो, सी एच थ्री है, सी एच है, देन सी पॉजिटिव है इधर, C H two, C H three and इधर C H and then C H three and C H three. ये मिथाइल हाइड्राइड शिफ्ट होगी, हाइड्राइड हाइड्रोजन इधर आ गया तो हाइड्राइड इधर आ जाएगा, तो पॉजिटिव यहाँ पे आ गया, एंड देन डबल बॉन्ड जो है वो इधर बन जाएगा ताकि वो ज़्यादा स्टेबल alkene बन जाए। तो डबल बॉन्ड इस तरफ बन रहा है, यहाँ पे एक्चुअली डबल बॉन्ड मिसिंग है क्योंकि सी एच लिखा हुआ है बाकियों में, तो ये डबल बॉन्ड आएगा एंड देयरफॉर सी ऑप्शन हो जाएगा। तो ये सिंपल सा काम हमें यहाँ पे करना है। तो मैं अगेन देख सकते हो कि कार्बोकैटायन रीअरेंजमेंट्स के कितने सारे क्वेश्चंस आते रहते हैं, सिंपल रीअरेंजमेंट्स रहते हैं, कोई ज़्यादा दिमाग में नहीं लगाना रहता। The correct order of heat of combustion अभी हम डिस्कस कर रहे थे, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन पूछना चाहिए वैसे, बट ठीक है, हमें देखना पड़ेगा जो ज़्यादा स्टेबल रहता है, alkene जितना स्टेबल रहेगा उससे हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन उतनी ही कम रिलीज होगी। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल अगर देखें तो ये ट्रांस और ट्रांस है, तो इससे सबसे कम हीट रिलीज होगी, मतलब ए सबसे पीछे होगा। ये सिस और सिस है, सॉरी ये ट्रांस है एंड ये सिस है, क्योंकि ये ऑपोजिट साइड है, देख सकते हो डबल बॉन्ड के एक नीचे और एक ऊपर जा रहा है, एंड ये सिस एंड सिस है, तो सबसे ज़्यादा सी से रिलीज होगी, then B then A, C then B then A, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद हम आते हैं alkynes पे। तो alkynes में सबसे पहले अगेन हम नोमेनक्लेचर, alkynes अगेन एक फंक्शनल ग्रुप है, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है, तो फिर सबसे पहले हमें जिधर से alkyne पास आएगा उधर से नंबरिंग करेंगे। सबसे सिंपलेस्ट alkyne इथाइन, एंड इसका जो कॉमन नेम है ये भी याद रखेंगे हम, इथाइन का कॉमन नेम एसिटाइलिन है या एसिटिलीन है, तो एसिटिलीन है इसका कॉमन नेम।
ये प्रोपाइन हो जाएगा, तीन कार्बन है, अभी वन लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि इधर भी ट्रिपल बॉन्ड लगा वो एक ही बात है, लेकिन अब तुम्हें नंबरिंग करनी पड़ेगी, जिधर से alkyne पास आ रहा है उस तरफ से नंबरिंग कर रहे हैं, तो ये पेंट टू आइन होगा। इसे इधर से नंबरिंग इधर से, क्योंकि ये पास आ रहा है डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड, तो ये फोर मिथाइल पेंट टू आइन हो जाएगा। तो सिंपल नेमिंग है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है इसमें। Write structures of different isomers corresponding to the fifth member of alkyne series. Fifth member of alkyne series. First member क्या है? फर्स्ट मेंबर है, ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन लिया हुआ है। फर्स्ट मेंबर है C two H two, ethyne अभी हमने देखा। तो फर्स्ट मेंबर में दो कार्बन होंगे, सेकंड मेंबर में तीन कार्बन होंगे, थर्ड मेंबर में चार कार्बन होंगे, फिफ्थ मेंबर में छह कार्बन होंगे। तो छह कार्बन मतलब सी सिक्स एच टेन होगा जो सिक्स्थ, जो फिफ्थ मेंबर है। इस सी सिक्स एच टेन के लिए हमें डिफरेंट आइसोमर्स बनाना है। तो सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, छः कार्बन के लिए जो भी तुम्हें स्केलेटन बना सकते हो वो सारे स्केलेटन बना लो। जैसे अभी हमने छः कार्बन से शुरू किया, पाँच कार्बन की चेन पे आए, जैसे हमने सीखा था अभी alkane के केस में स्टार्टिंग के लेक्चर में। अगर स्किप किए हो तो फिर दोबारा जाके देख लो, पीछे हमने आइसोमर्स alkane में बनाना सीखा हुआ है। अभी चार कार्बन है तो दो कार्बन बचा हुआ है, दो कार्बन को यहाँ पे लगा सकते हैं या फिर दोनों कार्बन को अलग अलग जगह पे लगा सकते हैं। ये तो alkane C six H fourteen का है, हमें ट्रिपल बॉन्ड alkyne बनाना है। कौन कौन सा पोजीशन है? ट्रिपल बॉन्ड वैसे स्ट्रेट लीनियर बनता है, लेकिन अभी हम बस समझने के लिए ये एक जगह हो सकती है यहाँ पे बनाने के लिए, दूसरे कलर से बता देता हूँ मैं। एक यहाँ पे बन सकता है alkyne, एक यहाँ पे, फिर ये दोनों पोजीशन आइडेंटिकल हो गए, तो दो जगह है यहाँ पे, यहाँ पे एक इस जगह पे बन सकता है एंड इस एक इस जगह पे बन सकता है। यहाँ पे तो ट्रिपल बॉन्ड नहीं बना सकते क्योंकि फिर पांच बॉन्ड बन जाएंगे, तो दो जगह यहाँ, दो जगह यहाँ, चार जगह हो गया। यहाँ पे एक जगह है बस ट्रिपल बॉन्ड बनाने के लिए, यहाँ पे बस एक जगह है ट्रिपल बॉन्ड बनाने के लिए, वो इस जगह, यहाँ पे कोई जगह नहीं है। तो दो दो चार एक पाँच और एक छः, तो टोटल सिक्स आइसोमर्स बन जाएंगे या सिक्स स्ट्रक्चरल आइसोमर्स बन जाएंगे। इसके बाद हम आते हैं प्रिपरेशंस पे। alkynes के प्रिपरेशन में अब ज़्यादा मेथड्स इसमें है नहीं, दो मेथड हैं। सबसे पहला फ्रॉम कैल्शियम कार्बाइड है, this is the industrial preparation, industrial preparation of ethyne है, या एसिटिलीन का है, इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन है। इथाइन हम बना लेते हैं तो फिर बाकी के जो हाइड्रोकार्ब, बाकी के जो हायर मेंबर है वो इथाइन से भी हम सिंथेसाइज कर सकते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करते हैं, C A O and C O two बनाते हैं क्विक लाइम के साथ, फिर हम कार्बन की रिएक्शन करके कैल्शियम कार्बाइड बनाते हैं एंड कैल्शियम कार्बाइड को एच टू ओ के साथ रिएक्शन करके C A O H whole twice and C two H two ethyne बनाते हैं इस रिएक्शन से। याद रख सकते हो रिएक्शन, एक दो बार लिखोगे तो फिर ध्यान रहेगा। And then from vicinal dihalides, vicinal dihalides actually कहीं जेमिनल डाईहेलाइड्स के कई बुक्स में गिवन रहता है कि जेमिनल डाईहेलाइड्स के साथ भी बना सकते हैं।
तो सबसे पहले हम अगेन अल्कोहलिक KOH, ये रिएक्शन वैसा ही है जैसे कि हमने alkene बनाने के लिए देखा था बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन, वही बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन के जैसा ही है। सबसे पहले अल्कोहलिक KOH के साथ रिएक्शन कराया, तो ये जो हाइड्रोजन था बीटा हाइड्रोजन, लेट से ये अल्फा है ये बीटा है, तो इस बीटा हाइड्रोजन के साथ हटाया हमने, ये डबल बॉन्ड बना दिया। या फिर इधर वाले हाइड्रोजन को भी हमने हटाया पहले, ETO माइनस के साथ इस हाइड्रोजन को हटाया, ये डबल बॉन्ड बनेगा, Br यहाँ से निकल गया बाहर। अब ये बन गया है। अगेन यहाँ पे जो हाइड्रोजन है, अब इस हाइड्रोजन के साथ ये जो हाइड्रोजन है <clears throat> इसका निकलना और भी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि ये जो Br है इस डबल बॉन्ड के साथ रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। जो विनाइलिक ब्रोमाइड्स रहते हैं तुम समझ सकते हो कि ये रेजोनेंस कर सकता है, और अगर रेजोनेंस करेगा तो फिर स्टेबल हो जाएगा। तो ऐसे में इस Br को निकालने के लिए हमें एक और स्ट्रॉन्ग बेस की जरूरत पड़ती है। अब अल्कोहलिक KOH से सेकेंड रिएक्शन नहीं करवाते हम, सेकेंड रिएक्शन के लिए Na plus N H two minus use कर रहे हैं। तो इस ये जो NH2 माइनस है ये इस हाइड्रोजन पे अब अटैक करेगा और इसे ट्रिपल बॉन्ड में कन्वर्ट कर देगा। तो दो स्टेप की रिएक्शन हो गई, या तो तुम डायरेक्टली NaNH2 use करके सीधा सीधा ये रिएक्शन कर सकते हो, नहीं तो सबसे पहले अल्कोहलिक KOH यूज कर रहे हैं and then NaNH2 use कर रहे हैं, सोडामाइड कहते हैं उसे। यहाँ पे प्रोडक्ट बनाने की एक बार ट्राई करो, सबसे पहले अल्कोहलिक KOH के साथ रिएक्शन कर रहे हैं एंड then NaNH2 या NH2 माइनस सिंपली लिख सकते हो। तो सबसे पहले तो ये डबल बॉन्ड बन जाएगा, है ना, एक Br हटाया हमने, फिर दूसरा Br हटाएंगे तो फिर ये alkyne बन जाएगा इससे। तो दो स्टेप है, alkyne बना सकते हैं हम। ये दो रिएक्शंस थे। Physical properties, again boiling point and solubility की बात की जाती है। बॉइलिंग पॉइंट फिर से पोलर रहता नहीं है ज़्यादा, तो बॉइलिंग पॉइंट डिस्पर्जन फोर्सेस पे डिपेंड करेगा जो कि साइज पे डिपेंड कर रहा है। तो जैसे जैसे साइज इंक्रीज होगा हायर मेंबर्स पे जाएंगे, इथाइन से प्रोपाइन बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा, प्रोपाइन से ब्यूटाइन बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा। तो ये है बॉइलिंग पॉइंट। एंड जब पोलैरिटी नॉन पोलर है एसेंशियली, तो फिर H2O में इनसॉल्युबल हो जाएगा एंड ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में, नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में ये सॉल्युबल हो जाएंगे। Same trends as alkenes and alkynes. First three members are gases, जैसे कि alkenes में था। The next eight are liquids and the higher ones are solids. All alkynes are colorless. Ethyne has characteristic odor. Other members are odorless. Alkynes are weakly polar in nature. They are lighter than water and immiscible with water, but soluble in organic solvents like ethers, carbon tetrachloride and benzene. <clears throat> इसके बाद हम आते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज पे। तो सबसे पहला जो केमिकल नेचर है alkyne का, स्पेशली ये टर्मिनल alkynes का है। टर्मिनल alkyne मतलब जैसे जो alkyne है वो एंड पोजीशन पे है, ये टर्मिनल alkyne है। ये टर्मिनल alkyne है क्या? नहीं है, क्योंकि इधर एंड पोजीशन पे नहीं है, लास्ट वाले पोजीशन पे टर्मिनल, मतलब टर्मिनल पोजीशन पे alkyne रहना चाहिए। Acidic character of terminal alkynes, जब हम acidic character of terminal alkyne की बात कर रहे हैं तो हम उसकी कंपैरिजन कर रहे हैं alkenes एंड alkanes के साथ। alkene और alkene, alkane और alkene के कंपैरिजन में जो alkynes होते हैं दे आर फेयरली मतलब acidic, much acidic than these two, है ना। alkanes और alkenes से ये जो टर्मिनल alkyne है, ये टर्मिनल alkyne इस alkene एंड इस alkane के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा एसिडिक है। इसका जो एसिडिक स्ट्रेंथ है ये अराउंड के की वैल्यू अगर मैं बात करूँ तो ये लगभग ten to the power minus fifty के ऑर्डर में होता है। इसका जो के है ये लगभग ten to the power minus forty four के ऑर्डर में होता है और इसका जो के है ये ten to the power minus twenty five के ऑर्डर में होता है। हालांकि एसिडिक बहुत ही कम है, माइनस ट्वेंटी फाइव कह रहे हैं हम, लेकिन किससे कंपेयर कर रहे हैं? alkene से, alkyne से, alkene से, alkane से। तो इनके कंपैरिजन में देख सकते हो कि alkane से तो ten to the power twenty five है ना, जिसे हम एक्सप्रेस भी नहीं कर सकते, मिलियन बिलियन ट्रिलियन इससे भी ऊपर, उससे भी कहीं ज़्यादा एसिडिक है alkyne इसके कंपैरिजन में। और ये एसिडिक नेचर आता क्यों है? ये एसिडिक नेचर आता है बिकॉज ऑफ इट्स हाइब्रिडाइजेशन। ये जो कार्बन है इसकी हाइब्रिडाइजेशन sp है, और ये जो कार्बन है इसकी हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, और ये जो कार्बन है इसकी हाइब्रिडाइजेशन sp3 है। Sp hybridised carbon की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है because of greater S character, और इस एस कैरेक्टर ज़्यादा होने के कारण sp की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड ज़्यादा पुल करके रखता है, एंड देयरफॉर टर्मिनल alkynes जो हैं ये थोड़े एसिडिक होते हैं, बहुत ही कम। मतलब अगर तुम OH माइनस के साथ रिएक्शन कराओगे इसकी तो रिएक्शन नहीं होगा। OH माइनस को हम क्या कहते हैं? एक अच्छा बेस कहते हैं, लेकिन OH माइनस, ETO minus इनके साथ रिएक्शन नहीं होगा। हमें बहुत स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए, like NH2 minus. NH2 minus is a very strong base. इसके साथ अगर हम रिएक्शन करवाते हैं तो ये यहाँ से हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, और ये आर सी, यहाँ पे एच नहीं आएगा, ये ये R C triple bond C minus बन जाएगा। ये similarly N H two minus terminal alkyne के साथ रिएक्शन कर सकता है, या फिर सोडियम, है ना। सोडियम जो है, अभी जैसे मैंने उस समय डिस्कस किया था कि टर्मिनल alkyne के साथ बर्च रिडक्शन नहीं करवाते हैं, क्योंकि टर्मिनल alkynes जो थे वो सोडियम के साथ रिएक्शन करके एंड रेडॉक्स रिएक्शन कर लेते हैं, Na प्लस बन गया एंड H माइनस से H2 बन गया। तो अगेन इसका, इसका जो एसिडिक हाइड्रोजन है वो रिड्यूस हो जाता है सोडियम के साथ। तो ये दो रिएक्शंस हैं जो कि टर्मिनल alkynes में हम एसिडिक नेचर को देख सकते हैं। या तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट्स के साथ भी रिएक्शन कर सकते हो। अगर सी एच थ्री माइनस है, C H three M G B R है, तो C H three M G B R में जो सी एच थ्री माइनस है ये भी इस हाइड्रोजन को यहाँ से एब्स्ट्रैक्ट कर सकता है। तो ये R C triple bond C minus बन जाएगा एंड साथ में सी एच फोर गैस यहाँ से रिलीज हो जाएगी। एसिडिक स्ट्रेंथ हमेशा ध्यान रखना है कि जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स होते हैं, electron withdrawing groups acidic strength बढ़ाते हैं, एंड जो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप्स हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो ये एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगा एंड इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप्स हैं अगर, तो ये एसिडिक स्ट्रेंथ डिक्रीज करेंगे। जैसे यहाँ पे देखो, ये तो खैर टर्मिनल alkyne ही नहीं है तो इसको तो सबसे कम कर दिया एसिडिक स्ट्रेंथ, लेकिन यहाँ पे ये क्या है, ये एक इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है। सी एच थ्री इंडक्शन से इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है और इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है तो फिर ये एसिडिक स्ट्रेंथ कम कर देगा। ये जनरल थ्योरी है, सभी जगह पे इसको यूज कर सकते हो। फिर हम आते हैं एडिशन रिएक्शंस पे। तो एडिशन रिएक्शंस अगेन जैसे alkenes के केस में हमने देखा था, वैसे ही alkenes के जैसे ही यहाँ पे alkynes के साथ भी एडिशन रिएक्शंस हैं। तो सबसे पहला जैसे कि हाइड्रोजनेशन है, तो हाइड्रोजनेशन के केस में टू एच टू हमने ऐड किया है, तो दो हाइड्रोजन ऐड कर देंगे, तो अगेन एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, जैसे हमने इस तो पहले ही डिस्कस कर लिया था, तो ये हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ जाएगा। कैटलिस्ट जरूरी है, पैलेडियम या फिर प्लैटिनम या निकल, इन कैटलिस्ट के प्रेजेंस में ये रिएक्शन हो जाएगी। कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन भी कह सकते हो इसका, सिंपल सी रिएक्शन है। वन इक्विवेलेंट यूज़ नहीं करेंगे, अगर वन इक्विवेलेंट एच टू यूज़ किया है तो फिर मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स बन जाएंगे, फिर alkene भी बनेगा, कुछ alkyne बच जाएगा और कुछ alkane बन जाएगा। तो ऐसे केस में हम एक्सेस ही एच टू यूज़ करते हैं, नहीं भी लिखा हुआ है तो भी हम एक्सेस मानते हैं। एडिशन ऑफ हैलोजेंस, हैलोजन के साथ जब रिएक्शन कर रहे हैं बी आर टू, जैसे हमने alkene में देखा था, पहले ब्रोमीन जुड़ जाएगा, एक ब्रोमीन, ये वन इक्विवेलेंट ब्रोमीन जुड़ा है, फिर दूसरा इक्विवेलेंट एक और इक्विवेलेंट ऐड करोगे तो फिर से ब्रोमीन जुड़ जाएगा, तो टोटल चार ब्रोमीन जुड़ गए। पहले ट्रिपल बॉन्ड से डबल बॉन्ड बना, फिर डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। Addition of hydrogen halide H X, तो एच बी आर का जब वन इक्विवेलेंट ऐड करेंगे, इधर वन इक्विवेलेंट ऐड कर सकते हो, अनलाइक अभी जैसे मैंने डिस्कस किया था, क्योंकि जब एक ब्रोमीन लग जाता है डबल बॉन्ड के साथ तो वो उसकी स्टेबिलिटी कम कर देता है, मतलब सॉरी इसकी रिएक्टिविटी कम कर देता है, तो ये लेस रिएक्टिव है, तो यहाँ पे ये जुड़ सकता है ऐसे। तो एच बी आर वन इक्विवेलेंट के साथ ऐड हम कर सकते हैं इधर, तो यहाँ पे ऐड कर दिया। अब सेकंड एडिशन अगर हम देखें तो मार्कोनिकोव एडिशन यूज करना पड़ेगा तुम्हें, जहां ज़्यादा हाइड्रोजन था इस डबल बॉन्ड को देखो, जहां ज़्यादा हाइड्रोजन है यहाँ पे उस पर हाइड्रोजन ऐड किया है एंड यहाँ पे बी आर ऐड किया। ये तुम्हें खुद से भरना है। Addition of H X follows Markovnikov's rule, तो यहाँ पे देखो ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं है, जिधर ज़्यादा हाइड्रोजन है उधर हाइड्रोजन लगा देते हैं एंड इधर बी आर लगा देते हैं। अभी डबल बॉन्ड बना, फिर एक और एच बी आर ऐड कर रहे हैं तो फिर से C H three S C B R two बन जाएगा एंड सी एच थ्री बन गया। इसे जेमिनल डाईहेलाइड कहते हैं। विसिनल का मतलब था कि एडजेसेंट पोजीशन पे ग्रुप्स रहते हैं, एंड जेमिनल का मतलब होता है कि सेम ही कार्बन पे दो ग्रुप्स अटैच्ड हैं।
Addition of water, addition of water में जैसे कि हमने alkenes के केस में देखा था, like alkanes and alkenes, alkynes are also immiscible, ये तो ठीक है क्योंकि नॉन पोलर है तो वाटर में सोल्यूबल तो नहीं है, and do not react with water. Simply water use करोगे तो कोई रिएक्शन नहीं होगी, अलग अलग लेयर बन जाएगा, सोल्यूबल भी नहीं होगा। लेकिन हमें साथ में क्या यूज करना पड़ रहा है, however one molecule of water adds to alkynes on warming with mercuric sulphate H G S O four and dilute sulphuric acid. अगर H two S O four and H G S O four हमने ऐड करके रखा है, मतलब एच प्लस हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए H plus and H, H G two plus mercuric ion चाहिए। इसके साथ अगर रिएक्शन कराएँ तो फिर वाटर ऐड हो जाएगा, H and O H add हो जाएगा। अगेन मार्कोनिकोव एडिशन है, मार्कोनिकोव्स एडिशन है, तो जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है इधर हाइड्रोजन ऐड कर दिया, ये सी एच टू होगा। अभी एक एक्स्ट्रा कार्बन आ गया, ये एक्चुअली जस्ट अ सेकेंड, तो यहाँ पे हमने हाइड्रोजन ऐड कर दिया है, उल्टा ऐड किया हुआ है, एक्चुअली गलत ऐड किया हुआ है। जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है इस तरफ हाइड्रोजन ऐड कर देंगे एंड इस तरफ ओ एच ऐड कर देंगे। इसे मैं करेक्ट कर देता हूँ अभी। तो देखो जहाँ पे ज़्यादा हाइड्रोजन था वहाँ पे हमें क्या ऐड करना है, वहाँ पे हमें हाइड्रोजन ऐड करना है एंड इधर हमें ओ एच ऐड कर देना है। तो ये बन गया। अभी ये जो कंपाउंड बना है इसमें अगर तुम ऑब्जर्व करो तो सेम कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड एंड ओ एच है, इसे हम इनोल कहते हैं, ठीक है, यह है इनोल। एंड फिर, फिर ये जो इनोल होता है ये ज़्यादा स्टेबल नहीं रहता। एक मिनट बस, कार्बन के नंबर इसमें एक्स्ट्रा आए हुए हैं तो इसको चेंज कर देते हैं, सी एच थ्री है ये, ठीक है। अब तो अब देखो, तो सबसे पहले इनोल बन गया ये, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन था तो इसमें हमने हाइड्रोजन ऐड कर दिया और इधर ओ एच ऐड कर दिया। इस कार्बन पे डबल बॉन्ड एंड ये ओ एच दोनों लगा हुआ है तो ये इनोल है। इनोल्स जो होते हैं दे आर जनरली अनस्टेबल, और ये अनस्टेबल है तो ये खुद ही कन्वर्ट हो जाता है, ये टॉटोमराइज हो जाता है। टॉटोमराइज किसमें हो जाएगा, यहाँ का जो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन, ये जो ओ एच के साथ जो हाइड्रोजन है ये हाइड्रोजन इधर शिफ्ट हो जाएगा एंड ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा। टॉटोमराइजेशन में एक हाइड्रोजन एंड एक डबल बॉन्ड का माइग्रेशन है, तो डबल बॉन्ड को हमने इधर शिफ्ट कर दिया एंड इसका जो हाइड्रोजन था उसको इसकी तरफ शिफ्ट कर दिया, तो इससे ये बन गया कीटोन।
तो एल्डिहाइड एंड कीटो, मतलब जब हम alkynes की हाइड्रोलाइसिस कर रहे हैं, हाइड्रेशन कर रहे हैं, H and O H add कर रहे हैं, तो ऐसे केस में जो प्रोडक्ट है वो एल्डिहाइड या फिर कीटोन बनता है। एल्डिहाइड बस एक ही बनता है। जैसे जब हम इसकी रिएक्शन <clears throat> जब हम इसकी रिएक्शन अगर हम इसके साथ करते हैं, जैसे C H triple bond C H, ये जो है इसके साथ अगर तुम रिएक्शन करो, जैसे किसी, अभी तो सिमेट्रिकल है, किसी भी तरफ hydrogen and O H add कर सकते हो। लेट से हमने इधर ओ एच ऐड कर दिया एंड इधर हाइड्रोजन ऐड कर दिया, तो ये बन गया इनोल। और ये जो इनोल है ये खुद ही कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, ये हाइड्रोजन इधर आ गया और ये डबल बॉन्ड ओ बन गया, तो ये एक एल्डिहाइड बन जाएगा। तो ये अकेला एल्डिहाइड है इस रिएक्शन में, केवल एसिटल्डिहाइड ही है जो कि फॉर्म होता है। बाकी फिर अगर तुम एंटी मार्कोनिकोव एडिशन करोगे तब बनेगा, नहीं तो फिर बाकी सारे के सारे जो होंगे वो कीटोन बन जाएँगे। इस रिएक्शन को अगर हम देखें तो यहाँ पे इसे थोड़ा सा चेंज कर देते हैं अभी। मानो कि यहाँ पे सी एच थ्री लगा देता हूँ मैं, तो सी एच थ्री लगाने के बाद एक बार तुम ट्राई करो कि प्रोडक्ट बना पा रहे हो कि नहीं। यहाँ पे सी एच थ्री है एंड अगेन हाइड्रेशन कर रहे हैं। सबसे पहले H two O H plus and H G two plus है, इनोल बनाने की ट्राई करो। अभी तो मार्कोनिकोव रूल की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों पे ही सेम ग्रुप्स लगे हुए हैं, दोनों पे ही हाइड्रोजन नहीं है, तो फिर किसी जगह पे H ऐड कर दिया एंड दूसरे पे OH ऐड कर दिया एंड फिर इस डबल बॉन्ड को इधर शिफ्ट कर देते हैं एंड इस हाइड्रोजन को इधर शिफ्ट कर देते हैं, तो ये सी एच टू हो जाएगा और ये double bond and then C H three बन जाएगा। तो इस डबल बॉन्ड को हमने इधर शिफ्ट कर दिया, हाइड्रोजन को इधर शिफ्ट कर दिया, तो इससे हम प्रोडक्ट बना सकते हैं। अगर ये ऐसा रहता, लेट्स से एग्जांपल, इसमें अगर तुम्हें हाइड्रेशन करना है, H two O H plus H G two plus given है। अब अगर हम हाइड्रेशन करें तो H एंड ओ एच को कहाँ ऐड करेंगे? अब तो यहाँ पे मार्कोनिकोव रूल भी लगाना डिफिकल्ट है, तो ऐसे केस में तुम्हें सोचना है कि कटायन कहाँ पे ज़्यादा स्टेबल रहेगा, वहाँ पे हम O H minus O H add कर देंगे जिधर पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो फिनाइल के बगल में कटायन, बेंजाइलिक कटायन ज़्यादा स्टेबल रहेगा, तो इस तरफ हम ओ एच ऐड करेंगे एंड इधर हम हाइड्रोजन ऐड कर देते हैं, तो ये बन जाएगा। ये इनोल बन गया जो कि ज़्यादा स्टेबल नहीं है, ये खुद ही कन्वर्ट हो जाएगा, डबल बॉन्ड इधर कर देते हैं तो ये डबल बॉन्ड ओ बन गया, C H two then C H three, propiophenone बन जाएगा इस। तो ये सिंपल सा रिएक्शन। फिफ्थ रिएक्शन जो यहाँ पे है वो है साइक्लिक पॉलीमराइजेशन। साइक्लिक पॉलीमराइजेशन में हम क्या कर रहे हैं, ये जो साइक्लिक इथाइन है, है ना, या एसिटिलीन है, three molecules of ethyne C two H six C two H two, ये रिएक्ट करते हैं in red hot iron tube to form benzene. ये साइक्लिक मैकेनिज्म देख सकते हो, ट्राइमर कह सकते हो या तो। तो ये साइक्लिक पॉलीमराइजेशन से ये जो प्रोडक्ट है बेंजीन फॉर्म हो जाता है यहाँ पे।
तो ये तो रिएक्शंस खत्म हो गए अब हमारे। अब इसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस पे आते हैं। जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन है, metallic sodium does not react normally with. हमें सबसे पहले ये देखना है मेटालिक सोडियम जो होता है कहीं पे भी अगर एसिडिक हाइड्रोजन आ रहा है तो वो उन एसिडिक हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन कर सकता है। जैसे ब्यूट टू आइन है तो ब्यूट टू आइन में कोई एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है। टर्ड ब्यूटाइल अल्कोहल है तो ओ एच ग्रुप है, ये एसिडिक हाइड्रोजन है। गैसियस अमोनिया है तो गैसियस अमोनिया जो है इसके पास भी जो हाइड्रोजन है वो नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, ये भी सोडियम के साथ रिएक्शन कर सकता है। एंड इथाइन जो है ये टर्मिनल alkyne है, तो टर्मिनल alkyne भी रिएक्शन कर सकते हैं। तो सबसे कम एसिडिक यहाँ पे जो है ये alkyne है, क्योंकि इसके पास जो हाइड्रोजन है that is a, that is present on carbon which is S P three hybridised, मतलब ये alkane के जैसा है। तो alkane के साथ सोडियम रिएक्शन नहीं करता है। सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं। Which one of the following carbonyl compounds cannot be prepared by addition of water on an alkyne in the presence of H G S O four, H two S O four? कौन सा इसमें से कार्बोनिल कंपाउंड नहीं प्रोड्यूस हो पाएगा? तो नहीं में अभी हमने देखा था कि जनरली केवल एक ही एल्डिहाइड बनता है और वो है एसिटल्डिहाइड, बस यही एल्डिहाइड बनेगा, ये एल्डिहाइड जो है ये नहीं बन सकता इस रिएक्शन से। एंड अगर नहीं बन सकता है, हमें यही तो पूछा गया है, तो ये हमारे लिए करेक्ट ऑप्शन है, मतलब कि इसे मैं टिक कर देता हूँ क्योंकि ये नहीं फॉर्म हो सकता है। कैसे फॉर्म होगा? अगर तुम ऐसा एल्कीन alkyne लेते हो सी एच, तो इसके साथ अभी हमने देखा कि जब रिएक्शन होती है, तुम पहले के स्लाइड में जाकर एक बार चेक करो, जब ये alkyne ले रहे थे तो इस alkyne के साथ जो प्रोडक्ट था वो कीटोन बन रहा था, ना कि एल्डिहाइड बन रहा था। तो इसके साथ रिएक्शन से मतलब ये वाला एल्डिहाइड तो बन ही नहीं सकता फिर तीन कार्बन का प्रोपेनल। इनफैक्ट इस एल्डिहाइड को छोड़कर दूसरे एल्डिहाइड्स फॉर्मेशन डिफिकल्ट है यहाँ पे। 43 नंबर क्वेश्चन पे आता है। NaNH2 के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, Na plus and NH2 minus. NH2 minus के साथ जब रिएक्शन करेंगे तो ये देख सकते हो विसिनल ब्रोमाइड दिया हुआ है, तो यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड बन जाएगा। ये बीटा एलिमिनेशन है सबसे पहले, सी एच है, बी आर है, इधर भी हाइड्रोजन एंड सी एच थ्री है, तो ये जो एन एच टू माइनस है, ये एन एच टू माइनस इस हाइड्रोजन पे अटैक कर रहा है, ये ट्रिपल बॉन्ड बनेगा, बी आर डिपार्ट हो जाएगा यहाँ से, तो ये बन गया C triple bond C H और एक सी एच थ्री जुड़ा हुआ है इसमें। एंड फिर red hot iron tube cyclic polymerization जो अभी हमने जस्ट देखा, साइक्लिक पॉलीमराइजेशन में क्या हो रहा था, साइक्लिक पॉलीमराइजेशन में देख सकते हो ये बेंजीन बन रहा है। भाई अभी हमारे पास एसिटाइलिन नहीं है, अभी हमारे पास प्रोपाइन है, तो प्रोपाइन के साथ यही साइक्लिक पॉलीमराइजेशन कर देते हैं, तो ये प्रोपाइन बना है। अब प्रोपाइन के साथ जैसे तीन कार्बन, इधर भी तीन कार्बन है एंड इधर भी तीन कार्बन है और एक मिथाइल है इस पर, इस पे भी मिथाइल है एंड इस पे भी मिथाइल है एंड ये साइक्लिक वे में इसको ऐड कर दो, इस बॉन्ड को इधर शिफ्ट कर देते हैं, इसे इधर एंड इसे इधर, तो ये कैसा बन जाएगा, इधर डबल बॉन्ड आ गया है, इन दोनों के बीच में ये फिर सिंग, ये डबल बॉन्ड है एंड फिर ये डबल बॉन्ड है और ये बन गया। यहाँ पे एक मिथाइल है के साथ, एक इसके साथ है और एक इसके साथ, तो ये फॉर्म हो गया, यहाँ पे देख सकते हो इससे और इससे, तो ये सी बन जाएगा। One three five tri methyl benzene बन गया इससे। The major product obtained from the following reaction. H two O add कर रहे हैं in the presence of H plus and H G two plus. अभी मैंने तुम्हें सिखाया था कि जिधर कटायन बनना स्टेबल है, फेवरेबल है, क्योंकि ये O C S three group, N O two group, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, ये इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग है, तो कटायन बनना इधर फेवरेबल होगा, और अगर इधर कटायन बनेगा तो ओ एच इस पे ऐड करेंगे, और अगर ओ एच यहाँ बनेगा तो फिर कार्बोनिल टॉटोमराइज होकर यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ आएगा। ये देख सकते हो, ये सी डबल बॉन्ड ओ इधर आएगा दो कार्बन में। बाकी ऑप्शंस में ओ एच बना हुआ है, तो अगर, अगर हम देखें तो ये ओ सी एस थ्री की भी हाइड्रोलाइसिस, ऐसे ईथर की हाइड्रोलाइसिस हम H two O H plus के साथ नहीं करते हैं। ईथर की जो हाइड्रोलाइसिस है, ईथर की हाइड्रोलाइसिस हम H B R strong acids के साथ करते हैं, तो फिर आंसर में ए हो जाना चाहिए। अगर एच बी आर गिवन रहता है एच प्लस का सोर्स, फिर हम यूज़ कर सकते थे। एच टू एस ओ फोर के साथ जनरली रिएक्शन नहीं करवाते। यहाँ पे अगेन एक ट्रिपल बॉन्ड है जो कि मिसिंग है, तो देखो एक बार ट्राई करो फटाफट सॉल्व करने की। क्या करना है हमें, सी एस थ्री है, C triple bond C H है, अब हमें डी सी एल ऐड करना है, तो D plus and C L minus, तो डी प्लस को मार्कोनिकोव रूल से ऐड करेंगे, जिधर ज़्यादा हाइड्रोजन है वहाँ पे पॉजिटिव चार्ज को ऐड कर रहे हैं, तो ये सी एच डी हो गया और ये सी एल जुड़ गया इधर। Again Markovnikov rule D I add कर रहे हैं, तो फिर से जहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन है वहाँ पे हाइड्रोजन ऐड करेंगे एंड दूसरी जगह पे आई ऐड कर रहे हैं, तो ये सी एच डी टू हो गया, तो C H D two I C L, तो ये डी ऑप्शन करेक्ट है। The correct order for acidic strengths of compound these. तो यहाँ पे एसिडिक स्ट्रेंथ्स हमें कंपेयर करना है, ट्रिपल बॉन्ड दिया हुआ है, तो सबसे ज़्यादा तो ये टर्मिनल alkynes एसिडिक होते हैं, सबसे कम यहाँ पे ये alkene हो जाएगा, तो alkene सबसे कम दो ऑप्शन में है ए एंड सी। अब मैंने बताया था कि जब इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लग जाता है तो वो एसिडिक स्ट्रेंथ कम कर देता है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगा हुआ है, ये एसिडिक स्ट्रेंथ कम कर देगा, तो सब करेक्ट आंसर जो है वो सी हो जाएगा। यहाँ पे।
इस क्वेश्चन पे आते हैं अब। The major product of the following reaction, alcoholic KOH के साथ रिएक्शन करेंगे, पहले डबल बॉन्ड बनेगा, NaNH2 के साथ फिर ये ट्रिपल बॉन्ड बन जाएगा, तो ये बन जाएगा triple bond C S three C H two C triple bond C H. Simple सा क्वेश्चन है, बिल्कुल ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। The trans alkenes are formed on reduction by alkynes. तो हमने ट्रांस alkenes देखा था, बर्च रिडक्शन से बनता है, NaNH3 के साथ, H two P D B S O four के साथ क्या बनता है, सिस alkene बनता है, N A B H four S N C H C L, ये सब तो हम यहाँ पे यूज़ नहीं करते हैं। <clears throat> एक कोई रिएक्शन बच गया था, आप उस रिएक्शन को सॉल्व करो और कमेंट्स में ऐड करके आंसर बता दो कि हाँ उस क्वेश्चन नंबर एंड उसका आंसर क्या है। मैं चेक करके देख लूँगा कि तुमने सही किया है या नहीं। बाकी इससे ज़्यादा तो और अभी रिसेंट ईयर्स में होपफुली सारे के सारे टॉपिक्स तो कवर कर लिए हैं हमने। एक बार अच्छे से क्वेश्चंस को सॉल्व कर लो और, अ, प्रॉपरली प्रैक्टिस कर लो, and all the best for your exams. Thank you.